हेलो डियर लर्नर्स, आ जाइए। आज हम लोग पढ़ते हैं टेंस चैप्टर। जैसे कि आपको सबको पता होगा कि टाइम और टेंस जो है हमारा कंपटीशन के सिलेबस का one of the most important chapters है। ठीक, टाइम और टेंस पर बेस्ड क्वेश्चंस आप कोई भी एग्जाम दीजिए, CGL, CPO, CHSL, MTS भी दीजिए, उसमें भी आपको टाइम और टेंस पर बेस्ड क्वेश्चंस हमेशा मिलते हैं। इस चैप्टर को लेकर एक अच्छी बात यह है, हालाँकि शायद अच्छी बात नहीं है, कि बच्चे इसको बहुत कम टाइम से ही पढ़ना शुरू कर देते हैं। टाइम एंड टेंस जब वो सिक्स क्लास में होते हैं, मुझे लगता है तब से उनको पढ़ाया जाना शुरू हो जाता है। ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं पर गलत अप्रोच की वजह से या आधी अधूरी जानकारी की वजह से जब वो कंपटीशन के लिए तैयारी करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी ऐसे क्वेश्चंस उन्हें देखने को मिलते हैं जो उनको कंफ्यूज कर देते हैं या जिनसे रिलेटेड उन्हें डाउट्स हो जाते हैं। हम आज इस सेशन में क्या करने जा रहे हैं, हमारी कोशिश है कि कोई भी ऐसा क्वेश्चन जो कि कंफ्यूजन क्रिएट करता है, जिससे रिलेटेड बच्चों को डाउट्स होते हैं, अब ना बचे, और इस सेशन में हम सबको कवर करेंगे बड़े सिस्टमेटिक तरीके में एक एक करके। शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले बेसिक्स समझ लेते हैं एक बार टेंस के। अब देखिए, ये तो आपको भी पता है कि एक ही सिंगल क्लास में टेंस के कॉन्सेप्ट्स वगैरह तो हम कवर नहीं कर पाने जा रहे हैं, क्योंकि जब हम बहुत सिस्टमेटिक वे में टेंस पढ़ते हैं, ठीक है, बच्चे भी फोकस्ड होते हैं, टीचर भी फोकस्ड होता है, पढ़ने पढ़ाने की बातें करते हैं, तब it takes me about at least two weeks, कम से कम दो हफ्ते लगते हैं, तब हम टेंस के सारे कॉन्सेप्ट और सारे क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस करके चैप्टर कवर कर पाते हैं। बट अभी क्या है कि हमें CGL, अ, 2022 के लिए जो बच्चे अपीयर कर रहे हैं दिसंबर में होने वाले एग्जाम्स में, उनकी मदद करनी है, लेकिन आप सारी चीज़ें अवॉइड भी नहीं कर सकते। तो हम कुछ ऐसे जो बेसिक्स ऑफ द बेसिक्स हैं, तो आप ये मान लीजिए कि जो टेंस को सीखने के लिए जो बेसिक्स होते हैं, उनके भी जो बेसिक्स हैं वो हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं, जिससे कि जब आपको क्वेश्चन समझाए जाएँगे, कॉन्सेप्ट समझाया जाएगा, तो एटलीस्ट समझ में आ जाए। और फिर उसके बाद में हम लोग सीधे क्वेश्चन स्टार्ट कर देंगे। आज की क्लास में हमने ज़्यादातर जो क्वेश्चंस लिए हैं ना, वो प्रीवियस ईयर के पेपर से लिए हैं। कुछ SSC के पेपर्स हैं, ज़्यादातर जो है वो SSC के पेपर्स हैं, और कुछ जो है वो CDS के एग्जाम्स हैं, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर के पेपर के हैं, जिससे कि बच्चों को सही अप्रोच में तैयारी हो पाए। तो मैं आपको ना ज़्यादा नहीं, लेकिन मैं चाहूँगा कि दो तीन बेसिक्स हैं टेंस के, वो एक बार आप समझ लो, क्योंकि मेरा जो समझाने का तरीका है वो आपके लिए ज़्यादा फ्रूटफुल तभी होगा जब वो अप्रोच आप ले पाओगे, जिस अप्रोच के साथ मैं डील करता हूँ क्वेश्चंस को। अगर वो अप्रोच आपको चाहिए तो ये दो तीन बेसिक्स जो मैं आपको बता रहा हूँ इन पे अभी ध्यान दीजिए। बाकी हम क्वेश्चन वाइज, जैसे कोई क्वेश्चन आएगा तो उसको लेकर क्या हमें बातें पता होनी चाहिए, वो मैं आपको ऑन द स्पॉट समझा दूँगा। देखिए, सबसे पहला पॉइंट जो आपको सबको क्लियर होना चाहिए वो ये, टाइम डिसाइड्स द टेंस।
अब इसका मतलब क्या है? टाइम डिसाइड्स द टेंस का मतलब क्या हुआ? मैंने एक सेंटेंस लिखा, we will go there yesterday. हमने कहा we will go there yesterday. अभी आप क्वेश्चन देखेंगे तो सबको पता है कि भाई ये गलत है, ठीक है, सारे बच्चों को ये पता है कि ये क्वेश्चन जो हमने लिखा है ये गलत है, ठीक। गलत क्यों है? क्योंकि जो इसमें हमने टेंस लिखा है विल गो, वो फ्यूचर इवेंट को रेफर कर रहा है, टाइम जो हमने लिखा है वो पास्ट को रेफर कर रहा है। अब ये तो सबको पता है ना कि टुमारो का मतलब फ्यूचर होता है, यस्टरडे का मतलब पास्ट होता है। तो जो हमने टाइम एक्सप्रेशन लिखा है वो पास्ट है, टेंस जो हमने लिखा वो फ्यूचर है। तो जो वर्ब की फॉर्म होती है जो कि टेंस को एक्सप्रेस करती है वो फ्यूचर की लिखी हुई है, तो ये गलत हो गया कुल मिला के। अगर टेंस पास्ट का है या सॉरी अगर टेंस फ्यूचर का है तो आपका टाइम का भी फ्यूचर का होना चाहिए था, या टाइम पास्ट का है तो टेंस भी पास्ट का होना चाहिए, तो ये अभी गलत है। अब आप इसे सही करो। हमारे पास सही करने के दो तरीके हैं। एक तरीका ये कि हम विल गो हटा दें, वेंट लिख दें, वी वेंट देयर यस्टरडे, सही हो जाएगा। दूसरा तरीका यह है कि हम यस्टरडे हटा दें, टुमारो लिख दें, we will go there tomorrow. क्या करें, कैसे हम इसको सही करें? टुमारो की जगह, यस्टरडे की जगह टुमारो लिख कर सही करें या विल गो की जगह वेंट लिख के सही करें? तो यहां पर आपको ध्यान ये रखना है कि जो टाइम होता है उसके अकॉर्डिंग टेंस यूज होता है, टेंस के अकॉर्डिंग टाइम नहीं यूज होता। तो ये जो पहला बेसिक है, जो फंडामेंटल है, ये आपको ध्यान रखना है, टाइम डिसाइड्स द टेंस। अब जैसे इस तरीके के क्वेश्चन में आप टेंस को चेंज कर दो, टाइम को वही मान लो सही, या टाइम को सही मान लो, टेंस को चेंज कर दो, सही हो जाएगा। लेकिन ऐसे केस में आपको हमेशा ध्यान रखना है कि टाइम नहीं चेंज करना है, क्योंकि टाइम के अकॉर्डिंग टेंस यूज होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे टुमारो ना लिख के वेंट लिखेंगे, ठीक है। ये ज़्यादातर बच्चों को पहले से पता होगा, जिन्हें ना पता हो आगे हमेशा ध्यान रखें, टाइम डिसाइड द टेंस। एक और पॉइंट है आपका, मतलब दो और पॉइंट है जो मैं चाहता हूँ आप यहाँ पे क्लियर कर लें। एक पॉइंट आप ये क्लियर कर लें, टाइम आप यहाँ पे ये लिखें, present, past and future are relative, not absolute. अब हो सकता है कुछ बच्चों को ये बात समझ में ना आई हो, हमारे बच्चे होते हैं गांव देहात के, कई बार नहीं पकड़ पाते बातों को। हालांकि इसका मतलब ये मैं नहीं कहना चाह रहा हूँ कि गांव देहात के बच्चे कमज़ोर होते हैं पढ़ाई लिखाई में, मैं भी गांव देहात से रहा हूँ, ठीक है। लेकिन कई बार जिस तरीके से उनको इंग्लिश पढ़ाई जा रही होती है उस तरीके से वो इन चीज़ों को इस एंगल से सीखने के लिए तैयार नहीं होते। मतलब मेरा कहने का मतलब ये था, हम ये नहीं कह रहे कि हमारे बच्चे कमज़ोर होते हैं, बट ये है कि कई बार वो जिस तरीके से इंग्लिश पढ़ रहे होते हैं वो ये सुनने समझने के लिए तैयार नहीं होते। उन्होंने मतलब सोचा भी नहीं होता कि कोई ये बात कहेगा टेंस पढ़ाते समय।
Present, past and future are relative, not absolute. जैसे कोई टाइम प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है, ठीक है, तो ये रिलेटिव होता है, ये एब्सोल्यूट नहीं होता। मतलब ऐसा नहीं कोई एक टाइम जो है वो पास्ट है तो हमेशा पास्ट ही रहेगा, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ, इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। हमने एक सेंटेंस लिखा यहाँ पर, we dash, we dash, we dash there in 2020, ठीक है। और ये आपको ना ब्लैंक फिल करना है, इसके लिए मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूँ वेंट और will go. बताओ भाई कौन सा ऑप्शन टिक करोगे? मैंने यहाँ पे लिखा we dash there in 2020, तो 2020 जो टाइम एक्सप्रेशन हमने लिखा है इसके साथ आप क्या लिखोगे, वेंट लिखोगे या will go लिखोगे? दोनों। <laughs> इनके एक बार कमेंट देखता हूँ। 2023 में एग्जाम देना है, स्टार्टिंग कहाँ से करूँ? 2023 में स्टार्टिंग, 2023 में एग्जाम देना है तो बेटा तुम एक काम करो, जल्दी से abhinaymaths ऐप डाउनलोड कर लो, फाउंडेशन बैच इंग्लिश का एडमिशन ओपन है, इन लोगों ने फीस भी बड़ी कम कर दी है, ठीक है, तो उसको ज्वाइन कर लो। ऑल, ऑल नहीं बोथ कहा करो, जब दो ऑप्शन दे रखे हो तो उनके लिए बोथ कहा करो, ऑल मत कहा करो, ठीक है। चलो अब यहाँ पर हम टेंस क्या यूज करेंगे वो डिपेंड करेगा इस टाइम पर। जैसा कि आप लोग यहाँ देख रहे होंगे कि हमने टाइम लिख रखा है इन 2022, ये टाइम है, और ये जो ऑप्शंस है हमारे ये टेंस हैं। ये वाला टेंस पास्ट है, ये वाला टेंस फ्यूचर है। अब बहुत सा बच्चा हमारा ये रहेगा, वो सोचेगा ये क्वेश्चन क्यों पूछा जा रहा है, इसमें क्या तुक है, मतलब it doesn't make any sense, इसमें तो कोई सेंस ही नहीं है। भाई 2022 लिखा है तो वेंट ही आएगा, will go थोड़ी आ सकता है, है ना। तो बच्चा ये सोचेगा कि भाई will go क्यों आएगा, वेंट आएगा इसमें, तो ये क्यों पूछा जा रहा है हमसे क्वेश्चन। ये इसलिए पूछा जा रहा है कि अभी तुमने ना कॉन्टेक्स्ट नहीं तुम्हें दिया गया, अभी तुमने अपने हिसाब से कॉन्टेक्स्ट सपोज कर लिया। अभी तुमने ये मान लिया बच्चे कि हम ये बात 2022 में कर रहे हैं, एक्चुअली कर भी रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा इमेजिन करो मेरे साथ और मान लो ये बात किसी ने आज से 3 साल पहले कही हो, किसी ने ये बात 2019 में कही हो, तो भी उसने क्या वेंट यूज किया होगा। ये जो हमने टाइम लिखा है 2020, ये जो टाइम है आज जब हम इसके बारे में बात कर रहे हैं 2022 में, तो ये पास्ट हुआ ना। लेकिन अगर किसी ने यही बात कही हो 2019 में, 2019 में, तो उसने क्या यूज किया होगा, ठीक है, तो उसने will go use किया होगा। तो कहने का मतलब हमने 2020 लिखा है ना, ये टाइम प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है, ये डिपेंड करता है, ये रिलेटिव है, एब्सोल्यूट नहीं है। ऐसा नहीं कि 2020 जो है वो पास्ट है तो वो हमेशा पास्ट ही रहेगा, ऐसा नहीं है। मैं आपको समझा देता हूँ। देखो जैसे ये जो ईयर है अपना 2022, इसको हमें बताना हो कि ये ईयर जो 2022 है ये प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है। चलो बताओ क्या है ये। 2022 जो हमारा ईयर है, ये ईयर प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है? हाँ, इनको भी तो सोचना है, तो ये भी तो सोच के बताएं। आजकल बच्चे डिजिटल पैर भी छू लेते हैं, हैं? यूट्यूब कमेंट पे पैर छू लेते हो, बढ़िया भैया, मतलब आपकी भावनाओं का बड़ा कदर, उसके लिए धन्यवाद, ठीक है। बहुत प्यारे बच्चे हैं, ऐसे बच्चों से मन लगा रहता है शायद, है ना। सारी चीज़ें डिजिटल हो गई, एक दिन राशिद भी डिजिटल हो जाएगा, देखना है। मैं उड़ीसा से बिलोंग करती हूँ, मैं इंडिया से बिलोंग करता हूँ। <laughs> चलो, चलो, चलो। अब यहाँ पे देखो, पता क्या बच्चों, 2022 प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है, वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि इसके बारे में बात कहाँ से की जा रही है। अगर मान लीजिए आज हम 2022 में ही बात करें 2022 की, ठीक है, तो ये प्रेजेंट है। अगर हमने 2021 में बात की हो 2022 की, तो ये पास्ट है। अगर हम अगले साल 2023 में, सॉरी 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 उल्टा हो गया, अगर हम 2000, हम्म, ये ही नहीं मिटेगा, अगर हमने 2023 में बात करनी हो 2022 की, तो ये पास्ट हो जाएगा। अगर हमने 2021 में बात की हो 2022 की, तो ये फ्यूचर हो जाएगा। कहने का मतलब ये कि 2022 प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है, ये डिपेंड करेगा किस पर, टाइम ऑफ रिपोर्टिंग पर, कि जो उसके बारे में बता रहा है वो किस समय से बता रहा है, उस पॉइंट से पहले बात कर रहा है, बाद में जाके बात कर रहा है, या उसी पॉइंट पे बात कर रहा है। अगर हम 2022 जो कि एक ईयर है इसकी बात करें 2022 में, तो ये प्रेजेंट है। अगर हम इसकी बात करें नेक्स्ट ईयर में 2023 में जाके, तो ये पास्ट हो जाएगा। अगर हमने इसकी बात की होगी लास्ट ईयर में 2021 में, तो ये तब फ्यूचर रहा होगा। तो ये प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है, इट डिपेंड्स, ये डिपेंड करता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा, इसमें आंसर दोनों नहीं है, आंसर तो एक ही है, ठीक है, लेकिन ये मैंने कुछ आपको समझाना था इसलिए इतने एग्जाम्पल्स लिख दिया।
<coughs> एक छोटा सा पॉइंट देखिए, तब थोड़ा सा आप क्लियर हो जाओगे। हमने एक सेंटेंस लिखा, Kamal dash the letter at 5 PM. ये बस दो तीन बेसिक्स हैं, एक बार आप क्लियर कर लो, फिर उसके बाद टेंस के सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ जाएंगे, ठीक है, कोई समस्या नहीं होगी। टेंस आसान होता है अगर सही तरीके से पढ़ा और पढ़ाया जाए तो, और नहीं मुश्किल तो सबको ही पता कि है ये। अगर हम टेंस को सही अप्रोच के साथ में पढ़ें तो थोड़ा टाइम तो लग जाता है, लेकिन फिर ये क्लियर भी हो जाता है, ऐसा भी नहीं कि हमेशा कंफ्यूजिंग ही रहेगा। अब यहाँ देखो आप, ये तीन ऑप्शन है और ये एक ब्लैंक है। हमें ये डिसाइड करना है, हम्म, हमें ये डिसाइड करना है कि इसमें हम कौन सा ऑप्शन यूज करें, पोस्ट, पोस्टेड या will post. अब ध्यान से देखो, वर्ब हमारे पास एक ही है, बस इसके टेंस अलग अलग हैं। पोस्ट है प्रेजेंट टेंस, ठीक, पोस्टेड है पास्ट टेंस, will post है फ्यूचर में, मतलब ये सब इंडेफिनिट टेंसेस हैं प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर के। हमें डिसाइड करना है कि भाई इन तीनों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन हमारा आंसर होगा। उसके लिए ये टाइम लिखा है, क्योंकि हमें पता है कि हम टेंस को यूज करते हैं टाइम के अकॉर्डिंग। तो हमें ये डिसाइड करना है कि जो एट 5 पी एम हमने लिखा है, ये 5 पी एम कौन सा टाइम है, प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। अगर ये 5 पी एम प्रेजेंट है तो हम इसे सही मान लेंगे, पास्ट है तो इसे सही मानेंगे, फ्यूचर है तो इसे सही मानेंगे। तो अब हम ये डिसाइड कैसे करेंगे 5 पी एम है क्या, कैसे आप डिसाइड करोगे 5 पी एम को प्रेजेंट माने या फ्यूचर माने या पास्ट माने। कुछ टाइम एक्सप्रेशंस जो होते हैं वो एक डेडिकेटेड टाइम को रेफर करते हैं। जैसे हमने यस्टरडे लिखा था तो यस्टरडे का मतलब पास्ट ही होना है, ठीक है। उसके बाद आप कभी भी करो, 2021 में करो, 2022 में करो, यस्टरडे का मतलब पास्ट, द प्रीवियस डे, ठीक। टुमारो का मतलब फ्यूचर ही होना है, नेक्स्ट ईयर का मतलब फ्यूचर ही होना है, लास्ट ईयर का मतलब पास्ट ही होना है। लेकिन अगर मैं कह दूं वेंसडे, तो वेंसडे का क्या है, प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है, डिपेंड्स। वेंसडे प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है, ये डिपेंड करेगा कि आप वेंसडे की बात वेंसडे को कर रहे हो या उससे पहले वाले दिन कर रहे हो या उसके बाद वाले दिन कर रहे हो। बात समझ में आ रहा है? अगर मैं कह दूं मार्च, कि भाई मार्च में कुछ हुआ, तो आपको पता कैसे चलेगा मार्च प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। उसके लिए आपको ये जानना पड़ेगा कि जब इसके बारे में बात की जा रही है तो मार्च से पहले बात की जा रही है या मार्च के बाद बात की जा रही है, मार्च में बात की जा रही है। तो ज्यादातर जो टाइम एक्सप्रेशंस होते हैं ना, वो इसी तरीके के टाइम एक्सप्रेशन होते हैं कि आप उनको रिलेट करना पड़ता है। रिलेट करने के बाद में तब पता चलता है कि हाँ भैया लिखा गया टाइम प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। अब जैसे हमने यहाँ पे एट 5 पी एम लिख दिया, तो 5 P M present past future नहीं होता है। ये अब आपको डिसाइड करना है कि ये प्रेजेंट माना जाए, पास्ट माना जाए, फ्यूचर माना जाए। तो डिसाइड कैसे होता है, पता कैसे चलता है? वो पता चलता है टाइम ऑफ रिपोर्टिंग से, कि जब आप उस इवेंट के बारे में बात कर रहे हो तो वो टाइम कौन सा है। देखिए हमेशा दो टाइम होते हैं, ठीक है, एक वो टाइम होता है जब कोई एक्शन हुआ, ठीक है, एक वो टाइम होता है जब उस एक्शन को रिपोर्ट किया गया, रिपोर्ट किया गया मतलब उसके बारे में बात की गई। सारे बच्चे बात ध्यान रखेंगे, एक ही तो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, बस ये क्लियर कर लो, बस बात खत्म हो जाएगी सारी। टाइम एक्सप्रेशंस जो होते हैं सेंटेंसेस में, पता नहीं तुम लोगों ने कभी इस तरीके से टेंस पढ़ा या नहीं पढ़ा, इस तरीके से तुम्हें पढ़ाया गया नहीं पढ़ाया गया, लेकिन अब अगर टेंस सीखना चाहते हो और ये चाहते हो कि ज़िंदगी भर के लिए टेंस का कलेश खत्म हो जाए, तो ये चीज़ें सीखने ना यहाँ पे मस्ट है, इनके बगैर कोई टेंस सीख समझ नहीं पाता, लोग याद करे घूमते हैं, ठीक है। टाइम एक्सप्रेशंस ना दो होते हैं, एक होता है टाइम ऑफ एक्शन, जब कोई घटना हुई वो टाइम, और एक होता है टाइम ऑफ रिपोर्टिंग, जब उस घटना के बारे में डिस्कशन हो रहा है या बताया जा रहा है या बोला जा रहा है, ठीक है। तो टाइम ऑफ रिपोर्टिंग से रिलेट करके हम ये पता लगाते हैं कि टाइम ऑफ एक्शन जो है वो प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है। अब जैसे यहाँ पे जो हमने एट फाइव पी एम लिखा ना, ये टाइम ऑफ एक्शन है, ये वो टाइम है जिस समय पे ये काम होगा या हुआ था या होता है, ठीक। लेकिन अब हमें ये डिसाइड करना है ये टाइम ऑफ एक्शन जो है इसको अगर हम प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में कैटेगराइज करें तो कैसे करें, तो उसके लिए हमें जानना पड़ेगा ये बात हम कब कह रहे हैं। ये बात हम पांच बजे कह रहे हैं, ठीक है, या हम पांच बजे से पहले कह रहे हैं। पांच बजे से पहले का मतलब हो सकता है आप चार बजे ही बात कह रहे हो, या हो सकता है आप पांच बजे के बाद कह रहे हो, छह बजे कह रहे हो। तो हमें यहां पर यह जानना पड़ेगा कि ये बात हम कह कब रहे हैं। ये बात अगर हम चार बजे कह रहे हैं तो फाइव पी एम हमारे लिए फ्यूचर हो जाएगा। अगर ये बात हम पाँच बजे ही कह रहे हैं तो ये हमारे लिए प्रेजेंट हो जाएगा। अगर हम ये बात छः बजे कह रहे हैं तो ये हमारे लिए पास्ट हो जाएगा। यही है कॉन्सेप्ट। अब मैं आपको समझाता हूं कि यूजुअली क्या होता है कि टाइम ऑफ रिपोर्टिंग और टाइम ऑफ एक्शन सेम नहीं होते हैं यूजुअली, ठीक है। और अगर सेम होते भी हैं किसी कारण से तो फिर उसको टाइम ऑफ एक्शन को मेंशन नहीं करना पड़ता। अगर टाइम ऑफ एक्शन जो है और टाइम ऑफ रिपोर्टिंग जो है वो सेम हो जाए तो फिर हमें मेंशन नहीं करना पड़ता है। जैसे मैं आपको एक ऐसे एग्जांपल से समझा देता हूँ। मान लो कोई पर्सन है, बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत इंटेलिजेंट है, ठीक। तो हम उससे क्या कहें, यू आर वेरी इंटेलिजेंट या you are very intelligent now, क्या कहें प्लस? अगर कोई पर्सन इंटेलिजेंट है और हमें उससे बात कहनी है कि हम मानते हैं वो इंटेलिजेंट है, तो हम उससे क्या कहें, यू आर इंटेलिजेंट या you are intelligent now? You are intelligent now is understood. तो जब टाइम ऑफ रिपोर्टिंग और टाइम ऑफ एक्शन सेम होते हैं ना, तो उस समय टाइम ऑफ एक्शन को अंडरस्टूड मान लिया जाता है, वो लिखा बोला नहीं जाता, ठीक है। तो कहने का मतलब ये बात जो है ना वो पांच बजे नहीं बताई जा रही होगी, ये बात या तो चार बजे बताई जा रही है या फिर छह बजे बताई जा रही है। अब अगर ये बात चार बजे की जा रही है, ठीक है, तो ये फाइव पी एम आपका फ्यूचर हो गया। अगर ये बात छह बजे कही जा रही है तो टाइम ऑफ एक्शन जो है वो आपका पास्ट हो गया। तो कहने का मतलब ये जो पोस्ट्स है ये गलत हो जाएगा, पोस्टेड और will post में से आप कोई भी लिखो सही हो जाएगा। अब यहां पर क्या होगा, कुछ बच्चे हमारे ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि जो पोस्ट है ये भी सही हो सकता है, हालाँकि उनकी सोच सही होती है बट सोच में कुछ फ्लॉ होता है, मतलब कुछ कमी होती है जिस पे वो ध्यान नहीं ले जाते हैं, बिकॉज उन्होंने इंग्लिश को इस तरीके से लॉजिकली नहीं पढ़ा होता है। कुल मिला के बात यह है, जैसे कि अगर हम यहाँ पर देखें, अगर हम पोस्ट लिखते हैं, कुछ बच्चों का ये कहना रहता है, मतलब ये जब हम ऑफलाइन क्लास में इस तरीके की चीज़ें पढ़ाते हैं ना तो वहाँ पे बच्चे पूछ लेते हैं, अभी तुम लोग क्या है ऑनलाइन पढ़ रहे हो तो तुम पूछ पाओगे या नहीं पूछ पाओगे, और इतने कमेंट्स में से मैं कमेंट्स को रिस्पॉन्ड करना भी मुश्किल होता है, ठीक है। तो मैं आपको अपनी तरफ से बता देता हूँ, कई बार बच्चों के दिमाग में डाउट आता है कि हम पोस्ट क्यों ना लिख दें। मान लो कोई कमल नाम का पर्सन है, ठीक है, और उसका काम है कि पाँच बजे जाके उसको लेटर पोस्ट करने हैं, उसकी मतलब ड्यूटी यही है ऑफिस में, उसका काम यह है कि भाई जो भी दिन भर में लेटर भेजने हैं बाहर हमें अपने क्लाइंट्स को या लोगों को, पाँच बजे सारे लो जाके पोस्ट कराओ। तो ये उसका रेगुलर एक्शन हो गया, ये उसकी जॉब हो गई कि उसको पाँच बजे जाके लेटर पोस्ट करने होते हैं, उसका जॉब है। तो अब ऐसे केस में तो हम प्रेजेंट इंडेफिनिट ही लिखेंगे। तो बच्चा ये सोचता है, ठीक है, दिमाग लगाता है बच्चा, लेकिन वो ये नहीं देखता कि यहाँ पे द लेटर लिखा हुआ है। द लेटर का मतलब क्या होता है? Particular letter. The letter का मतलब क्या? आर्टिकल्स हम डिस्कस कर चुके हैं ना पिछली क्लास में, तो हम लोगों ने आर्टिकल ही डिस्कस किए थे। तो आर्टिकल्स हमने पढ़ा था कि भाई ए एंड द जो होते हैं ये कहने को तीन वर्ड होते हैं, बच्चा इनको हल्के में ले जाता है, उसको ये नहीं पता होता है आर्टिकल्स यहाँ टेंस में भी हेल्प कर जाएँगे, ठीक है। अगर वो शऊर से सीखे, ढंग से सीखे, तो प्रेपोजिशन वर्ब को समझने में हेल्प करती हैं, ठीक है, नाउन को समझने में, प्रोनाउन को समझने में हेल्प करती हैं। वर्ब जो होती है वो कंजंक्शन समझने में हेल्प करती है, वॉइस नरेशन में तो सारे सारा हेल्प करती है। लेकिन बच्चे ना रूल्स की मदद से इंग्लिश पढ़ते हैं, क्वेश्चन आंसर रट के इंग्लिश पढ़ते हैं। अगर समझते हुए वो इंग्लिश पढ़ें तो वो देखेंगे कि आर्टिकल तो टेंस को समझने में हेल्प कर रहा है। अगर आपको आर्टिकल समझ में आया तो इसका मतलब आपको बहुत सी चीजें बाकी भी समझ में आएँगी। अब अगर आपको आर्टिकल समझ में आया और आर्टिकल वाली अप्रोच आपकी क्लियर हो गई, तो जब द लेटर देखोगे ना तो ये बदतमीजी नहीं दोगे। जिन, लेकिन जिन बच्चों ने आर्टिकल जब मैं समझा रहा होता हूँ वो समझते नहीं, वो रट्टा मार लेते हैं, ठीक है, वो आके यहाँ पे गलती करेंगे। तो यहाँ पे द लेटर लिखा हुआ, द लेटर का मतलब है सम डेफिनिट लेटर, कोई एक स्पेसिफिक और डेफिनिट लेटर है। अब सबको ये पता है कि कोई अगर एक डेफिनिट या स्पेसिफिक लेटर है तो उसको एक बार ही पोस्ट किया जा सकता है, उसको मल्टीपल टाइम्स पोस्ट नहीं किया जा सकता। और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस किन एक्शंस को रेफर करता है? जो फ्रिक्वेंट एक्शंस हैं, रेगुलर एक्शन है, बार बार होने वाले एक्शन है। तो ये जो द लेटर की वजह से ना आपका जो ए ऑप्शन है ये खत्म है, फर्स्ट वाला नहीं आएगा, इन दोनों में से कोई एक लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो बेसिकली बात ये मैं आपको बता दूँ, मैं जो आपको समझाना चाह रहा था वो सेकंड पॉइंट ये लिखा है यहाँ पे, present past future are relative not absolute. किसी भी टाइम एक्सप्रेशन को हम प्रेजेंट कहेंगे, पास्ट कहेंगे, फ्यूचर कहेंगे, वो रिलेटिव होता है, एब्सोल्यूट नहीं होता है, ठीक है। जैसे हमने ये समझा कि 2022 जो है ना ये प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है, वो डिपेंड करता है। डिपेंड किससे करता है? टाइम ऑफ रिपोर्टिंग पे। जब भी हम किसी एक्शन के बारे में बात करते हैं तो सेंटेंसेस में हमेशा ही दो टाइम के एक्सप्रेशंस या दो रेफरेंसेस होते हैं। एक वो टाइम जब कोई काम हुआ, वो हमेशा सेंटेंस में लिखा होता है, ठीक है। एक वो टाइम जब उसके बारे में बताया जा रहा है, रिपोर्टिंग उसकी की जा रही है, वो सेंटेंस में कहीं लिखा नहीं होता है, ठीक है, वो अंडरस्टूड होता है, वो आपको सपोज करके मान के चलना पड़ता है। डिफॉल्ट रिपोर्टिंग टाइम हमेशा प्रेजेंट होता है, बस ये ध्यान रखना। डिफॉल्ट जो रिपोर्टिंग टाइम होता है ना, डिफॉल्ट रिपोर्टिंग टाइम हमेशा प्रेजेंट होता है, unless until it is mentioned in the sentence. जो परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंसेस होते हैं कई बार उनमें मेंशन होता है, लेकिन अगर सेंटेंस में मेंशन ना हो, जो कि नहीं होता है, तो आपको ये मान के चलना है कि डिफॉल्ट रिपोर्टिंग टाइम प्रेजेंट होता है। जब हम उस बात को पढ़ सुन रहे हैं ना, वो बात उसी समय कही जा रही है, बस ये मान लेना है, ठीक। अब इस क्वेश्चन पे हम वापस आ जाते हैं। हमने लिखा we dash there in 2020। अब मैंने आपसे क्या कहा कि अगर ये बात 2019 में कही जा रही है तो ये फ्यूचर हो जाएगा 2020। अगर ये बात 2022 में या 2021 में कही गई तो फिर ये पास्ट हो जाएगा, है ना। तो ऐसे तो हम कुछ भी मान सकते हैं, इसे प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर मान सकते हैं, लेकिन मैंने आपसे क्या कहा कि अगर टाइम मेंशन ना हो, हाँ अगर टाइम मेंशन ना हो, टाइम ऑफ रिपोर्टिंग सेंटेंस में मेंशन ना हो, जो ज़्यादा टाइम नहीं होता है, ठीक है, वो अंडरस्टूड ही होता है। अब जैसे यहाँ पे टाइम ऑफ एक्शन मेंशन है 2020, लेकिन टाइम ऑफ रिपोर्टिंग मेंशन नहीं है, तो आपको टाइम ऑफ रिपोर्टिंग इसका प्रेजेंट ही मान लेना है। डिफॉल्ट रिपोर्टिंग टाइम प्रेजेंट ही होता है। अब प्रेजेंट क्या है, प्रेजेंट क्या है, 2019 है, 2022 है, प्रेजेंट तो 2022 है, तो हम इसका रिपोर्टिंग टाइम मान लेंगे 2022। 2022 रिपोर्टिंग टाइम मान लोगे तो 2020 में हुआ एक्शन पास्ट हो गया, ठीक है। कोई बताएगा इनके नोट्स कैसे बनाए? अच्छा दूसरा बताएगा तुम्हें नोट्स, अगले मैं बताऊंगा नोट्स कैसे बनाए। ये जो क्वेश्चंस होते हैं इंपॉर्टेंट, पेन रजिस्टर लेके बैठो, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उसको लिख लो। अच्छा मैं क्या होता है, जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ तो मैं जितनी बातें बोर्ड पर लिखता हूँ, पीडीएफ में लिखी होती हैं, उससे ज़्यादा बातें मैं बोल रहा होता हूँ, ठीक है, क्योंकि जितना मैं बोल रहा हूँ अगर मैं उतना ही लिख दूंगा तो फिर पेजेस बहुत कम पड़ जाएंगे ये सारे, ठीक है। तो जो बातें बोली गई होती हैं उसमें जो काम की बातें होती हैं उनको अपना नोट्स में लिखो। ऐसे ही नोट्स बनाए जाते हैं, नोट्स बनाने के लिए कोई खास तकनीक नहीं होती, ठीक है बच्चे। बाकी फिर कभी एक सेपरेट वीडियो में नोट्स बनाना बता देंगे। तो यहाँ पर मैंने आपके दो पॉइंट्स क्लियर करवाए, एक तीसरा पॉइंट और क्लियर करवा देता हूँ, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। पहला पॉइंट हमने ये क्लियर किया कि टाइम डिसाइड्स द टेंस। अगर कभी टाइम और टेंस में से एक को दूसरे के अकॉर्डिंग चेंज करना पड़े तो हमेशा ही टाइम के अकॉर्डिंग टेंस को चेंज करना है, टेंस के अकॉर्डिंग टाइम नहीं बदल देना है। एक चीज ये ध्यान रखनी है। दूसरी ये बात ध्यान रखनी है कि जो प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर होते हैं वो रिलेटिव टर्म्स होते हैं, relative to the time of reporting.
ये ध्यान रखना है। एक इसी में मैंने छोटा सा पॉइंट आपको और बता दिया था, ये वाला, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। हालाँकि मैं इस पर ध्यान नहीं ले जाना चाहता था, लेकिन ये इसके बताए बगैर काम बात पूरी होती नहीं। किसी भी सेंटेंस में टाइम के दो रेफरेंसेस होते हैं हमेशा, एक जिस समय वो घटना हुई, एक जब उस घटना के बारे में बात की जा रही है, ठीक है। जिस समय घटना हुई वो हमेशा सेंटेंस में लिखा होता है टाइम, ये लिखा, तो ये लिखा गया टाइम जो होता है ना, टाइम ऑफ एक्शन होता है। लेकिन जब इसके बारे में बताया जा रहा है वो टाइम टाइम ऑफ रिपोर्टिंग होता है जो अंडरस्टूड होता है, और उसी से रिलेट करके हमें डिसाइड करते हैं प्रेजेंट है पास्ट है, ठीक है। टाइम ऑफ रिपोर्टिंग जो होता है वो अगर सेंटेंस में मेंशन ना किया गया हो, जो कि नहीं किया गया होता है, तो उसको आपको हमेशा प्रेजेंट मानना है, ठीक है। डिफॉल्ट रिपोर्टिंग टाइम हमेशा प्रेजेंट होता है, ये मानना है। एक तीसरा पॉइंट मैं और चाहता हूँ तुम लोग क्लियर कर लो, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। एक मिनट बच्चों, एक थर्ड पॉइंट और है, इसको और क्लियर कर लो। Time and tense are not always consistent. Time और टेंस जो होते हैं ना वो हमेशा कंसिस्टेंट नहीं होते। कई बार हमारे बेचारे देहाती बच्चे, मतलब मैं बार बार देहाती वर्ड पता नहीं क्यों यूज कर जा रहा हूँ आज, मतलब भोले वाले बच्चे होते हैं, ठीक है। बहुत से हमारे सीधे साधे भोले वाले बच्चे होते हैं, वो इन चीज़ों को मतलब कभी टीचर ने बातें उनसे डिस्कस नहीं की होती हैं, या इस तरीके से उनको पढ़ाई नहीं की होती है, वो इन चीज़ों को समझते नहीं है, जानते नहीं है। अब बे मतलब जो चीज़ें वो खुद समझ सकते हैं वो भी नहीं समझ पाते, उनमें उनको डाउट्स और कन्फ्यूजन्स क्रिएट होते रहते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन मैं तुम लोगों से पूछना चाहता हूँ, मतलब एक सर्वे टाइप ऑफ क्वेश्चन है, कमेंट जरूर करना। अभी तक तुम देख रहे थे वीडियो, कमेंट कर रहे थे नहीं कर रहे थे उससे फर्क नहीं है, लेकिन अभी जो मैं पूछ रहा हूँ इसका आंसर जरूर बताना कमेंट करके। कई बार मतलब बच्चों की ये बताई गई बातें हैं जो बच्चों ने अपना एक्सपीरियंस मुझे बताया कि कई बार बच्चे कहते हैं कि सर इंग्लिश के साथ हमारे साथ क्या होता था, जब तक हम आपके पास पढ़ने नहीं आए तब तक ये होता था कि जब हम इंग्लिश नहीं जानते थे, जब हमने इंग्लिश की कोचिंग नहीं ली थी, इंग्लिश की क्लासेस नहीं की थी, तो हमें कोई कन्फ्यूजन डाउट्स नहीं थे। लेकिन फिर हमने कहीं से इंग्लिश पढ़ ली, ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे भी, ठीक है, मैडम से सर से किसी से भी, कि हमने इंग्लिश पढ़ ली, अब हमारे पास कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन हो गए। पहले जब हमने इंग्लिश नहीं पढ़ी थी तो हमें लगा हमें कोई डाउट ही नहीं था, अब जब पढ़ ली तो हम बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज हो गए। तो मतलब एक ऐसा टाइम आता है बच्चे का कि वो जितना पढ़ता है फिर उतना ही कन्फ्यूज होता है, ठीक है। कम पढ़ा है तो कम कन्फ्यूजन है, और जैसे वो ज़्यादा पढ़ता है तो ज़्यादा कन्फ्यूजन होते हैं। ये तुम में से कितनों का एक्सपीरियंस है? एक बार कमेंट करके बस ये बता दो कि ये तुम लोगों में से कितने बच्चों का ये एक्सपीरियंस है कि अब एक हालत ऐसी हो गई कि जितनी ज़्यादा इंग्लिश पढ़ो उतनी ज़्यादा कन्फ्यूजन, जितनी ज़्यादा पढ़ो उतनी ज़्यादा कन्फ्यूजन। कायदे से तो ये होता है कि शुरुआत में कन्फ्यूजन होते हैं, ठीक है, लेकिन जब आप किसी एक सब्जेक्ट को टाइम देते हो, चार छः महीने साल भर टाइम देते हो, तो धीरे धीरे कन्फ्यूजन डाउट्स खत्म हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे बच्चे अपना एक्सपीरियंस बताते हैं नहीं उल्टा हो गया, अब तो जितना पढ़ते हैं उतने ही कन्फ्यूज होते हैं। हाँ?
होता है ना ऐसा? तो ये समस्या है। अब ये एक बार सोचना कभी ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हम पढ़ते बहुत हैं, समझते ना के बराबर हैं, ठीक है, याद करते हैं बहुत ज़्यादा, समझ पाते हैं बहुत कम। तो जो मैं हमेशा कहता रहता हूँ कि पढ़ो कम लेकिन समझो ज़्यादा। अभी देखो हम लोगों ने कोई क्वेश्चन डिस्कस नहीं किया, ठीक है। मुझे ये बात बच्चों की बड़ी अच्छी लगती है कि बच्चों में मुझे भरोसा होता है, नहीं तो हमने देखा कि कई बार बच्चों का क्या होता है, बच्चे बड़े इम्पेशेंट होते हैं, बहुत उनमें धीरज नहीं होता, समझने का उनमें धीरज नहीं है, वो तुरंत पहली क्लास से ही, पहले मिनट से ही क्वेश्चन चाहते हैं, ठीक है, question answer question answer question answer, इसमें खो जाना चाहते हैं। वो नहीं चाहते हैं कि चीज़ों को थोड़ा रुक जाओ, थोड़ा थम जाओ, समझ लो, फिर आगे बढ़ो, क्वेश्चन तो अपने आप होंगे। जो बच्चे तैयारी करते समय टाइम लगाते हैं, पेपर वाले दिन वो टाइम बचा लेते हैं, पेपर भी सॉल्व कर लेते हैं, टाइम भी बच जाता है। और जो तैयारी करते समय हड़बड़ी करते हैं, जल्दबाजी करते हैं, वो पेपर वाले दिन क्वेश्चन छोड़ के आते हैं, उनको टाइम ही कम पड़ जाता है वहाँ पे। तो ये तुम्हें समझना है कि अगर तैयारी करते समय ज़्यादा टाइम लगा दोगे तैयारी करने में तो पेपर वाले दिन टाइम बच जाएगा, और तैयारी करते समय शॉर्टकट्स मारोगे, रूल्स रट्टा मारोगे, तो फिर पेपर वाले दिन क्वेश्चन ही छूट जाएंगे तुम्हारे, और नहीं छोड़ोगे तो गलत करके आ जाओगे। <clears throat> चलो, तो इसके पीछे वजह यही होती है कि बच्चे हमारे जितना ज़्यादा पढ़ते हैं फिर उतने ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि उनको गलत ट्रैक पे डाल दिया गया। जिस तरीके से सीखना था वो उस तरीके से ना सीख के गलत तरीके से सीख रहे हैं, तो आगे फिर उनको ना कंफ्यूजन और डाउट्स ही मिलने, सोल्यूशन नहीं मिलने। तो ये जो एक पॉइंट है बच्चों जो मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ, इस पर ध्यान देना, ठीक है। तीन ही पॉइंट मैं बस चाहता हूँ कि तुम समझ लो, फिर हम क्वेश्चंस पे आ जाएंगे सीधे। ये तीसरा पॉइंट है, ठीक है, दो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तीसरा पॉइंट ये है कि time and tense are not always consistent, कि टाइम और टेंस ना हमेशा कंसिस्टेंट नहीं होते हैं। अब इसका मतलब क्या है, ये तो थ्योरेटिकल बात मैंने लिख दी है, बहुत से बच्चों को ये बात पकड़ में नहीं आई होगी क्योंकि उन्होंने पहली बार सुनी होगी टेंस में, ठीक है। आप लोग कब से भी टेंस पढ़ रहे हो, किसी से भी टेंस पढ़ रहे हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये बात जो मैं आपको बताने या कहने जा रहा हूँ ये आपने पहली बार ही सुनी है, ठीक। तो ये मैं आपको समझा देता हूँ इसका मतलब क्या है। देखो, He will go there tomorrow. दूसरा, I shall help him, I shall help him if he meets me tomorrow. Gandhi ji launches, Gandhi ji launches the civil disobedience movement, the civil disobedience movement इन कौन से ईयर में किया था तुम में से किसी को पता भैया? क्वेश्चन तो लिख दिया लेकिन मैं हिस्ट्री विस्ट्री तो पढ़ता पढ़ाता नहीं। 1921 में किया था क्या? पता है राशिद? सविनय अवज्ञा आंदोलन। सब गूगल पे डिपेंडेंट है आजकल, जितने भी बच्चे देख लो सब गूगल पे। 1930 में, चलो भाई, तो यहाँ पे आएगा इन 1930। अब ऐसे तो हम चाहें तो सैकड़ों क्वेश्चन लिख सकते हैं, लेकिन अभी मैं बस पॉइंट आपको इंट्रोड्यूस करना चाहता हूँ, उसको एक्सप्लेन इतना खींच के नहीं करना है, बस मैं चाहता हूँ ये बात जान लो अगर तुम्हें पहले से ना पता हो। अब यहाँ देखो, वर्ब की फॉर्म टेंस होती है, वर्ब की फॉर्म जो है वो टेंस होती है, सबको पता है ना वर्ब की फॉर्म टेंस होती है। चलो, तो अगर हम देखें जो will go हमने लिखा है टेंस, ये है फ्यूचर, will shall models के साथ लिखे गए इवेंट्स फ्यूचर के होते हैं, तो मतलब ये टेंस फ्यूचर है। मीट्स जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो फर्स्ट फॉर्म जो होती है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस बनाती है, तो ये टेंस प्रेजेंट है। लॉन्चेस जो है ये भी प्रेजेंट है। तो इन तीनों सेंटेंसेस में ये जो हमने अंडरलाइन टेंस कर दिए हैं वो ये हैं, ये फ्यूचर है, ये प्रेजेंट है और ये प्रेजेंट है। तो टेंस तो ऐसे हो गए। अब जरा इनका टाइम देखो, इसके होने का टाइम जो है वो टुमारो है, टुमारो का मतलब फ्यूचर। ये जो हमने टाइम लिखा है ये फ्यूचर है। तो यहाँ पे जिस टेंस के लिए हमने टाइम यूज किया ना, वो टेंस भी फ्यूचर में है और टाइम तो फ्यूचर में है ही, खैर ठीक है। यहाँ जब यहाँ ये जो हमने टुमारो लिखा है ये टाइम भी फ्यूचर है, लेकिन जिस टेंस का ये टाइम है वो टेंस देखो प्रेजेंट में है, और सही है, वो गलत नहीं है। गलत है क्या ये? ये, ये मीट्स जो मैंने यहाँ पे लिखा है, ही मीट्स मी टुमारो, ये सही है गलत है? सही है। तो टेंस जो हमने लिखा वो प्रेजेंट है, टेंस वर्ब की फॉर्म होती है, ये तुम्हें समझना है। मतलब ये सारी मेहनत कर रहे हैं, मैं तुम्हें ये समझाने के लिए मेहनत कर रहा हूँ कि टेंस होता क्या है। टेंस वर्ब की फॉर्म होती है, ठीक है। तो मीट्स जो वर्ब की फॉर्म है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में होने वाली वर्ब की फॉर्म है, तो ये टेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट, लेकिन टाइम देखो क्या है, फ्यूचर, ठीक है। तो यहाँ पे टेंस भी फ्यूचर, टाइम भी फ्यूचर। यहाँ पर टेंस प्रेजेंट लेकिन टाइम फ्यूचर, ठीक। यहाँ जो जरा यहाँ पर हमने लिखा Gandhi ji launches the civil disobedience movement in 1930, तो टेंस है प्रेजेंट, लेकिन जो 1930 हमने टाइम लिखा है ये टाइम ना तो प्रेजेंट है ना ये फ्यूचर है, ठीक है, ये तो पास्ट है। तो यहाँ पे जो टाइम है ठीक है, और जो टेंस है, टाइम पास्ट का है, टेंस प्रेजेंट का है। तो कुछ बच्चे होते हैं ना, वो भोले वाले बेचारे, सीधे साधे, उनको गुरुजी ने एक बात बताई, उन्होंने गुरुजी की एक बात वो रट ली, ठीक है। तो रट्टा वट्टा मारोगे तो पीछे छूट जाओगे, और खास करके हमारे जैसा टीचर अगर पढ़ा रहा है तो आप रट कुछ नहीं सकते, कोई भी बात रटनी है ही नहीं, बस जो समझा रहा हूँ समझते जाओ, सब चीज़ें लॉजिकल हैं, कनेक्ट रहेंगी, मतलब कंफ्यूजन डाउट्स नहीं होंगे, लेकिन रट्टा नहीं मारना है। जो बच्चे रट्टा मार लेते हैं, जो मैं पढ़ाता नहीं हूँ लेकिन वो रूल तरीके से पढ़ लेते हैं, वो फिर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि टाइम और टेंस हमेशा कंसिस्टेंट नहीं होते हैं। अब यहाँ पे टाइम और टेंस दोनों कंसिस्टेंट हैं भाई, टाइम भी फ्यूचर में है, टेंस भी फ्यूचर में है, ओके रिपोर्ट। यहाँ पर टाइम फ्यूचर में है, टेंस प्रेजेंट में, लेकिन सही है, गलत नहीं है। यहाँ पर टाइम पास्ट में और टेंस प्रेजेंट में, और ये भी सही है। तो ऐसा कोई जरूरी नहीं कि टाइम और टेंस हमेशा कंसिस्टेंट ही होंगे, कि टाइम पास्ट का है तो टेंस पास्ट का ही होगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं होता, ठीक है। टाइम और टेंस जो है वो डिफरेंट भी हो सकते हैं देखने में, और उसके बावजूद सेंटेंस सही हो सकता है। खैर, इस कॉन्सेप्ट पे जिसमें मैंने बात की है, ये कॉन्सेप्ट तो बड़ा है, इस पे हम पूरा लेक्चर ही प्लान कर सकते हैं दो ढाई घंटे का, लेकिन मैं आपको बस इन दो एक तीन एग्जाम्पल्स की मदद से समझाता हूँ यहाँ पर हमने ऐसा क्यों किया। जो हमारी सबॉर्डिनेट क्लॉजेज होती हैं, अगर मेन क्लॉज में लिखा गया एक्शन फ्यूचर का हो, जैसे यहाँ पे ये मेन क्लॉज का एक्शन फ्यूचर में है और सबॉर्डिनेट क्लॉज का भी फ्यूचर में, तो हम सबॉर्डिनेट क्लॉज को प्रेजेंट टेंस में लिखते हैं। तो ये एक्शन फ्यूचर का है लेकिन टेंस प्रेजेंट का है। अब बच्चा सोचेगा एक्शन और टेंस में क्या डिफरेंस होता है। एक्शन है काम, खाना खाया, पढ़ाई की, कहीं आया कहीं गया, ये एक्टिविटी है, ये एक्शन है। लेकिन उसको जो वर्ब की फॉर्म रिप्रेजेंट करेगी वो टेंस है, ठीक है। यहाँ जाओ, यहाँ अब हमने पास्ट के लिए प्रेजेंट टेंस क्यों यूज कर लिया? तो आपने पढ़ा होगा कि जो हिस्टोरिकल घटनाएँ होती हैं या जब हम मतलब किसी चीज़ का नरेशन दे रहे होते हैं, मान लो पास्ट में कोई घटना हुई, पास्ट में कुछ हो चुका है, तो जब हम उसको नरेट करते हैं, उसकी कहानी किसी को सुनाते हैं, बताते हैं, तो उसका इंटरेस्ट बना रहे और वो अपने को कनेक्टेड फील करे उस इवेंट के साथ में, तो प्रेजेंट टेंस में रिपोर्टिंग हो जाती है। क्रिकेट मैच वगैरह में ऐसे आपने देखा होगा, न्यूज़पेपर्स वगैरह में भी ऐसा होता है, ठीक है। तो कई बार जब हम नरेशन कर रहे होते हैं तो हम वहाँ पे प्रेजेंट की घटना को, सॉरी पास्ट की घटना को प्रेजेंट में लिखे बैठे हैं। तो ये तीन पॉइंट अगर क्लियर हो गए तो हम क्वेश्चंस पे मूव करें। मैं एक बार तीनों पॉइंट्स आपको बता देता हूँ क्या क्या है, समझाऊंगा नहीं बस बताऊंगा, समझना जैसे वो वीडियो को दोबारा से देखें। टाइम डिसाइड्स द टेंस, एक ये पॉइंट ध्यान रखना कि टाइम हमेशा डिसाइड करता है टेंस को, टेंस नहीं डिसाइड करता है टाइम को। दूसरा पॉइंट, प्रेजेंट पास्ट और फ्यूचर रिलेटिव होते हैं, एब्सोल्यूट नहीं होते हैं, वो डिपेंड करते हैं टाइम ऑफ रिपोर्टिंग पर, ठीक है। और डिफॉल्ट टाइम ऑफ रिपोर्टिंग जो होता है वो प्रेजेंट होता है, unless until it is mentioned in the sentence. अगर सेंटेंस में मेंशन ना हो तो वो प्रेजेंट होता है। तीसरा पॉइंट हमने डिस्कस किया, time and tense are not always consistent. ऐसा कोई जरूरी नहीं कि टाइम और टेंस हमेशा कंसिस्टेंट ही होंगे, वो ऐसा भी हो सकता है कि टाइम कुछ दिखा रहा हो, टेंस कुछ दिखा रहा हो, और फिर भी वो सही हो सकते हैं, ठीक। अब अगर ये तीनों पॉइंट्स तुम्हें क्लियर हो गए, then just comment clear, all clear. बातें समझ में आ गई तो जल्दी से ऑल क्लियर करो कमेंट में, और फिर हम लोग, अ, मूव करते हैं क्वेश्चंस पर। फिर अब हम क्वेश्चन डिस्कस करना शुरू करते हैं जल्दी से।
कमेंट फास्ट है, तुम लोग बहुत स्लो धीमे हो। इंग्लिश में बच्चे हमारे ट्यूबलाइट हो जाते हैं, देर में लाइट करते हैं ना, ट्यूबलाइट होती है ना। मैथ्स में तो ये गोली से होते हैं हमें लगता है, पहले पढ़ा हुआ होता है। हाँ, मैथ्स रीजनेबल होता है, पहले मेहनत की होती है और सबूर से पढ़ा होता है। मैथ्स जनरली टीचर ढंग से ही पढ़ाते हैं। इंग्लिश वाले टीचर मौज ले जाते हैं कई बार। इंग्लिश के टीचर असल में होते बहुत मौजी हैं। इंग्लिश के मैथ्स का टीचर बदतमीजी देगा पकड़ में आ जाएगा, है ना। मैथ्स का कोई फॉर्मूला अगर मैं इंग्लिश मैथ्स का टीचर गलत बताएगा, मान लो वो सेवन का क्यूब गलत बता दे, तो बच्चा खुद ही पकड़ लेगा सर जी गलत कह रहे हैं। इंग्लिश में सर जी के ऊपर होता है जो चाहे बताएं, ठीक है। तो मैथ्स में बच्चे हमारे होते हैं एकदम से स्विच दबा नहीं, उससे पहले ही उनकी लाइट आ जाती है। सर जी ने क्वेश्चन नहीं लिख पाया, बच्चे ने आंसर पहले ही बता दिया। होता है ऐसा मैथ्स में। इंग्लिश में क्या होता है, सर जी के समझा देने के बाद भी उसे समझ में नहीं आया कि क्या बता दिया। चलो आज क्वेश्चन पे आ जाओ। अब हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अब देखो टेंस में तो हंड्रेड्स ऑफ कॉन्सेप्ट्स हैं, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बता दिया कि जब हम टेंस को, मतलब मैं, हम का मतलब मैं अपनी बात कर रहा हूँ, ठीक है, कि जब मैं टेंस को आ, बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है, अच्छे बच्चों को अच्छी अप्रोच के साथ पढ़ाता हूँ, कोई इधर उधर की बातें नहीं, कोई दर्शन शास्त्र और मोटिवेशन और इधर उधर की कोई बातें इसमें टाइम नहीं खराब करते, टू द पॉइंट पढ़ाई पढ़ाई की बातें करते हैं, तब मुझे कम से कम दो हफ्ते, मतलब मिनिमम दो हफ्ते टेंस को बच्चों को सिखाने में लग जाते हैं, और दो से ज़्यादा ही हो जाते हैं, कम नहीं हो सकते, ठीक है। तीन मान लेते हैं हम एक तरफ साइड में रहते हुए, तो मान लो दो से तीन हफ्ते मुझे टेंस सिखाने में आपको लग जाते हैं। तो टेंस में बहुत कॉन्सेप्ट होते हैं, तो सारे कॉन्सेप्ट तो नहीं, लेकिन अब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनसे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको हम डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे आज की क्लास में, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखो, the students have a good time in the class today. अच्छा, यहाँ पर थोड़ा सा तुम लोगों को एक्टिव रहना पड़ेगा क्योंकि सीखना तुम लोगों को है, ठीक है। तो मैं चाहूँगा पहले रिस्पॉन्स तुम्हारी तरफ से आए, जिससे कि मैं सही करके तुम्हें तुम्हारी गलतियां भी मुझे पता चलें कि बच्चे ये गलतियां करते हैं और उनको भी दूर कर दूं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखो तुम्हारे सामने स्क्रीन पे आ चुका है, the students have a good time in the class today. अब ये ये प्रीवियस ईयर के पेपर के क्वेश्चन है। अच्छा एक चीज़ है, कोई बच्चा ऐसा तो नहीं सोचता कि मैंने कह दिया प्रीवियस ईयर के पेपर का क्वेश्चन हो और हो सकता है ना हो, केवल भौकाल बनाने के लिए कह दिया, ऐसा होता है क्या?
होता है। मैं नहीं करता कभी, मैं I never do so, मैं ऐसा कभी नहीं करता, ठीक है। होगा तो ही मैं कहूँगा, नहीं होगा तो मैं नहीं करता, ठीक है। तो और फिलहाल में ये है कि आज के टाइम में तो बच्चा अगर समझदार हो तो कोई उसको झूठ बना के मतलब बोल के बेवकूफ़ नहीं बना सकता। अगर मैंने आपसे कहा प्रीवियस ईयर के पेपर का क्वेश्चन है और ये नहीं है, ठीक है, ये आपको डाउट है, जाओ सीधा नेट पे जाके सर्च कर लो, type this question and you will find it, ठीक है। प्रीवियस ईयर का होगा तो मिल ही जाएगा, मिल जाता ना नेट पे तो। तो ये हो गया। तो ये जो मैं आपके डिस्कस कर रहा हूँ ये लगभग इसमें 90% से ज़्यादा क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पेपर के हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखो, the students have a good time in the class today. अब यहाँ पर हम देखें ये रहा हमारा टेंस प्रेजेंट, ठीक है, ये रहा हमारा टुडे टाइम। अब जो सीधा बच्चा है, ठीक है, हालाँकि मैं सीधा वर्ड ऑफलाइन क्लास में नहीं यूज करता हूँ, लेकिन ऑनलाइन में मैं रिस्क नहीं लेना चाह रहा, इसलिए मैं सीधा शब्द कह रहा हूँ। ऑफलाइन में तो मैं कुछ और कहता हूँ। ऑफलाइन में क्या कहता हूँ पलास? लल्लू, जो लल्लू बच्चा है, ठीक है, लेकिन मैं तुमसे नहीं कह रहा हूँ अभी, मतलब बाद में कहूँगा जब थोड़ा सा ठीक सीन बन जाएगा। अभी तो मैं तुमसे कह रहा हूँ सीधा बच्चा। तो जो सीधा बच्चा होता है ना, उसको लगता है ये तो सही है, टेंस प्रेजेंट का है, टाइम भी प्रेजेंट का है, सही हो गया। तो मैं आपको टुडे के बारे में बता देता हूँ। <clears throat> Today जो टाइम है ना, it could be anything, it could be present, it could be past, it could be future. Today present, past, future कुछ भी हो सकता है। ऐसे समझिए, ये सारी जो हमने मेहनत की थी ना, वो तीन बेसिक कॉन्सेप्ट समझने में, अब आपको उसका फायदा समझ में आएगा कि उस बात को जान लेने से क्वेश्चंस कितनी जल्दी समझ में आते हैं और कितने बेहतर समझ में आते हैं। देखिए, जैसा कि हमें पता है कि कोई भी जो दिन होता है वो 12 midnight to next day 12 midnight तक होता है, ठीक है। <coughs> ये जो 24 घंटे हैं ये होते हैं एक दिन। तो टुडे क्या होता है? टुडे डे होता है। डे का मतलब होता है 24 आवर्स, ठीक। अब इसमें मान लेते हैं हम यहाँ पर मॉर्निंग है, यहाँ पर आफ्टरनून है, अच्छा इवनिंग रह जाएगी, चलो इवनिंग नाइट एक साथ ही मान लेते हैं, और यहाँ पर इवनिंग है, ठीक। अब किसी पर्सन ने ये कहा कि आज <coughs> मैं अपने दोस्त से मिला, तो इसका मतलब वो किसे रेफर कर रहा होगा? <coughs> मॉर्निंग को, इवनिंग को या आफ्टरनून को? ध्यान से सुनना। मान लेते हैं आज की तारीख है, ये है ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बाईस, ठीक है, ग्यारह नवंबर दो हज़ार बाईस को हम बात कर रहे हैं। किसी ने आज ये कहा कि आज मैं अपने दोस्त से मिला, ठीक है, तो वो दोस्त से कब मिला होगा? मॉर्निंग में, इवनिंग में या आफ्टरनून में? पास्ट टेंस यूज किया तो कब मिला होगा? कब मिला होगा पलास?
डिपेंड करता है रिपोर्टिंग टाइम पर। रिपोर्टिंग टाइम आप साइड नहीं कर सकते, उस पर आपको ध्यान रखने की बात कही कब जा रही है। अब जैसे हमने यहाँ पे टुडे लिखा है, ठीक, और यहाँ पे प्रेजेंट टेंस लिखा है। मैंने आपको बताया कि डिफॉल्ट रिपोर्टिंग टाइम प्रेजेंट होता है, कोई भी बात कही जाती है तो वो प्रेजेंट में ही कही जाती है, ठीक है। तो ये बात आज ही कही जा रही है। अब एक बात और भी बता दी कि अगर रिपोर्टिंग टाइम और रिपोर्टिंग का टाइम और एक्शन का टाइम सेम हो तो हम जनरली एक्शन के टाइम को अवॉइड करते हैं, मेंशन नहीं करते, ठीक है। लेकिन यहाँ पे टुडे मेंशन है, तो अगर ये बात मैं कह रहा हूं तो मैं किसी टाइम इसे कह भी तो रहूंगा। अब अगर मान लो मैं इसको मॉर्निंग में कह रहा हूं, मॉर्निंग में अगर ये बात मैं कह रहा हूं, ठीक है, तो ये जो आफ्टरनून और इवनिंग है ये हमारे फ्यूचर हो गए। अगर ये बात मैं इवनिंग में कह रहा हूं तो ये जो आफ्टरनून और मॉर्निंग है ये पास्ट हो गए, मतलब टुडे। और अगर ये बात मैं आफ्टरनून में कह रहा हूं और मैंने कोई काम किया मॉर्निंग में तो टुडे पास्ट हो जाएगा, और अगर मैं कोई काम करूंगा शाम को तो फ्यूचर हो जाएगा। तो ये आपको ऐसे समझने की जरूरत है कि टुडे का मतलब क्या है। टुडे का मतलब जिसमें मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग, नाइट सब कुछ है। तो अगर कोई पर्सन ये बात कह रहा है तो वो किस समय कह रहा होगा? अभी जब हम बात कर रहे हैं तब कह रहा होगा, ठीक है, मॉर्निंग में या आफ्टरनून में, इवनिंग में। अगर वो बात ये आफ्टरनून में कह रहा है, ठीक है, और कोई काम उसने प्रेजेंट मॉर्निंग में किया तो मॉर्निंग पास्ट है। मॉर्निंग टुडे है, टुडे तो यहां से लेकर यहां तक है, ये सारे बच्चों को ध्यान रखना है, टुडे वहां से लेकर यहां तक है, ठीक है, क्योंकि टुडे तो पूरा एक दिन है, तो उसमें मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग सब है। अब टुडे को हम प्रेजेंट माने या मतलब पास्ट माने या फ्यूचर माने, तो उसके लिए ना हमें टुडे को इस तरीके से देखना पड़ेगा, मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून में उसको कैटेगराइज करना पड़ेगा। यहाँ पे टुडे का मतलब मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून है। अब अगर आप बात आफ्टरनून में कर रहे हो आज, ठीक है, और काम हुआ मॉर्निंग में तो ये पास्ट हो गया। अगर आप बात कर रहे हो आफ्टरनून में काम हुआ इवनिंग में तो ये फ्यूचर हो गया। अगर आप बात कर रहे हो इवनिंग में, ठीक है, और मॉर्निंग आया आफ्टरनून में काम हुआ तो टुडे पास्ट हो गया। अगर आप बात कर रहे हो मॉर्निंग में और काम हुआ आफ्टरनून में या इवनिंग में तो टुडे फ्यूचर हो गया। तो टुडे, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर कुछ भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है, ठीक। तो हमें ये डिसाइड करना है कि बात कब कही जा रही होगी। अगर ये बात कही जा रही है मॉर्निंग में, ठीक है, तो जो भी टुडे है वो अब पास्ट हो जाएगा। मतलब मॉर्निंग में अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो मॉर्निंग हमारा रिपोर्टिंग टाइम हो गया, तो ये जो एक्शन का टाइम है वो या तो आफ्टरनून या इवनिंग हो जाएगा, तो फ्यूचर माना जाएगा। तो the students have a good time in the class today को हम लिखेंगे फ्यूचर में कि आज बच्चे क्लास में मौज करेंगे, मतलब अच्छा लगेगा उन्हें। मान लो कोई टीचर आया है, उसने कोई ऐसी एक्टिविटी आज प्लान कर रखी है कि आज जो मैं एक्टिविटी बच्चों को करवाऊंगा बच्चों को बड़ी अच्छी लगेगी, तो हम फ्यूचर लिख देंगे, the students will have a good time in the class today. या मान लो किसी ने कोई एक्टिविटी बच्चों को करवा दी मॉर्निंग में, आफ्टरनून में और इवनिंग में वो ये बात कर रहा है कि आज बच्चों को क्लास में बड़ा अच्छा लगा, ठीक है, तो हम पास्ट लिख देंगे, the students had a good time in the class today. या मान लो कोई वो एक्टिविटी क्लास में बच्चों को करवा ही रहा है और उसी समय ये बात कह रहा है कि बच्चे एक्टिविटी को खूब एंजॉय कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है, और साथ ही साथ में वो बात उसी समय बता रहा है, तो हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस लिख देंगे, the students are having a good time.
कुल मिला के जो लिखा है ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है जो रेगुलर इवेंट्स के लिए, फ्रीक्वेंट इवेंट्स के लिए यूज किया जाता है। यहाँ पे आपने टुडे एक स्पेसिफिक टाइम लिख दिया, टाइम अगर स्पेसिफिक हो गया ना तो आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस नहीं लिख पाओगे। सारे बच्चों के पास पता होनी चाहिए कि जो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है उसको इंडेफिनिट इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो किसी डेफिनिट एक्शन को रेफर नहीं करता, ठीक है, वो रेगुलर फ्रीक्वेंट रिपीटेड एक्शंस को रेफर करता है। बात समझ में आई? तो ये जो हैव हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की वर्ब लिखी ना, ये तो गलत होनी होनी है। अब आप इसको सही कैसे करोगे ये आपको देखना है। आप आर हैविंग लिख दोगे तो सही हो जाएगा, तो हम ये मान लेंगे कि जो पर्सन ये काम कर रहा है वो उसी समय बता भी रहा है, ठीक। या आप इसको पास्ट लिख दो, या आप इसको फ्यूचर लिख दो, ये जो लिखा है गलत है। खैर अब जैसे भी सही कर लो, लेकिन ये पार्ट आपका गलत है, जैसे भी चाहे सही कर लो, ठीक है। नहीं परफेक्ट नहीं लिख सकते, ये तो मजे की बात है। टुडे को या तो प्रेजेंट मानोगे, पास्ट मानोगे, फ्यूचर मानोगे। पास्ट प्लस फ्यूचर नहीं मान पाओगे, प्रेजेंट पास्ट प्लस प्रेजेंट नहीं मान पाओगे। टुडे इज अ पॉइंट, या तो आप इसको पास्ट मानोगे या प्रेजेंट मानोगे। प्रेजेंट परफेक्ट लिखने के लिए उसको क्या मानना पड़ेगा? पास्ट प्लस प्रेजेंट, जो कि लॉजिकल होगा नहीं, ठीक है। तो या तो हम लिखेंगे पास्ट इंडेफिनिट, या हम लिखेंगे फ्यूचर इंडेफिनिट, या हम लिखेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। मैं सारे ऑप्शन लिख देता हूँ, लो तुम अपने हिसाब से देख लेना, मैं लिख सारे देता हूँ। अब जब मैं ऐसे टेंस पढ़ाता हूँ ना तो बच्चा हमारा कंफ्यूज हो जाता है कि सीधा साधा, मैं फिर से बता देता हूँ कि मैं सीधा साधा कहना नहीं चाह रहा हूँ, मैं कहना कुछ और चाह रहा हूँ, लेकिन कह रहा हूँ सीधा साधा। तो जो सीधा साधा बच्चा होता है ना वो सोचता है ये क्या पढ़ा दिया, एक आंसर बता देते हैं हम रट लेते, ये समझा क्यों दिया, अब तो हमारा दिमाग खराब हो गया, अब तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे। तो वो देखो तुम अपना देखो जाके कंफ्यूज हो गए कि नहीं हो गए, ठीक है। तो इन तीनों में से कोई भी आंसर हो जाएगा। The students are having a good time, the students had a good time, the students will have a good time, इन तीनों में से कोई भी सही है। तो जो लिखा था वो गलत था। एक बच्चा कह रहा है हैव टू प्रेजेंट परफेक्ट में आता है, तुम्हारे जैसे बच्चों के लिए तो मैं कह रहा हूँ सीधा साधा, तुम ही हो वो। अबे बेवकूफ इंसान, हैव प्लस थर्ड फॉर्म होता है तब प्रेजेंट परफेक्ट बनता है ना। कहीं पे हैव को अगर एज अ वर्ब यूज कर लोगे तो प्रेजेंट परफेक्ट नहीं बनेगा ना बेटा। हैव की फॉर्म वर्ब और हेल्पिंग और दोनों होती हैं। ये, ये गांव देहात के बच्चे होते हैं सीधे साधे, इनको किसी टीचर ने लाइन पकड़ा दी, समझाया नहीं, बस बता दिया। बताने से काम नहीं चलता बेटा। ऐसे तो मैं चाहता तो मैं इसका आंसर बता देता, आगे चला जाता, नहीं बताया ना, समझाया, ठीक है। टाइम ऑफ रिपोर्टिंग क्या है, टाइम ऑफ एक्शन क्या है, टाइम और टेंस कंसिस्टेंट हमेशा नहीं होता, सारी चीजें बताई ना, पहले समझाई तब यहाँ है। आंसर बता दूंगा और ऐसे चला जाऊंगा तो तुम कंफ्यूज हो गए हमेशा। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वी हैव, ऐसे तो अच्छा किसी बच्चे ने ये नहीं कहा ऐसे कि हैविंग नहीं आता है, किसी बच्चे का कमेंट आया था क्या? किसी ने ये नहीं कहा कि यहाँ पे आर हैविंग भी तो गलत हो जाएगा। ऐसे भी तो हमारे बच्चे होते हैं जो ये कह देते हैं हैविंग तो होता ही नहीं है, नोइंग तो होता ही नहीं है, रिमेम्बरिंग तो होता ही नहीं है, टेस्टिंग तो होता ही नहीं है। ऐसे भी तो होते हैं, रट्टा मारे बैठे होते हैं। तो अगर कोई बच्चा ऐसा कंफ्यूज है और वो मुझे जज कर रहा हो, क्योंकि जब किसी को पता नहीं होता ना तो दूसरे को जज करता है, उसको खुद में कमियां होती हैं तो जज दूसरे को करता है। अगर किसी बच्चे को ये लगा हो कि ये तो सर जी गलत लिख रहे हैं यहाँ पे आर हैविंग, तो मैं आपको बता दूं बेटा ये सही है, ठीक है। हैव वर्ब का यूज हम तब नहीं करते कॉन्टिन्यूअस टेंस में जब वो वर्ब ऑफ पोजेशन हो। होता पलास ऐसा? क्लियर है? अगर हम हैव को as a verb of possession use करें तो इसका कॉन्टिन्यूअस टेंस नहीं बनता। जैसे अगर मैं कहूँ I am having this tracker, तो ये गलत है, ठीक है। I am having a car, तो ये गलत है, क्योंकि कार और ट्रैकर जो है वो मेरे पोजेशन हैं एंड I own them, ठीक है। लेकिन अगर हम हैव वर्ब का यूज किसी एक्टिविटी, किसी इवेंट के सेंस में करें which can continue for a dedicated time, तो ये सही भी हो जाता है। ये ध्यान से देखो, अ गुड टाइम जो है ना, ये पोजेशन नहीं है। हैविंग अ गुड टाइम का मतलब अच्छा समय बिताना, मतलब अच्छे तरीके से समय को एंजॉय करना। तो ये जो कॉन्टिन्यूअस टेंस लिखा है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, we have discussing all the known mechanisms of physical growth, all previous year question, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये भी चल रहे हैं शुरुआत में। आंसर बताओ। <coughs> सर वोकैबुलरी का क्लास कब होगा? जब मेरा मन होगा तभी हो जाएगी क्लास, उसमें क्या है। इनका कुछ करवा दो, वोकैब का क्या हुआ? सर हैव का मतलब अलग, हाँ बेटा मतलब अलग है। We have discussing all the known mechanism of physical growth. अब देखो एक चीज तो पता होगी बच्चों को, ये बात ये जो लिखा है ना गलत है, सारे बच्चे बात जानते होंगे कि ये गलत है, ठीक है। गलत होने की वजह क्या है, ये जो हैव डिस्कसिंग लिखा है ना, ये वर्ब फॉर्म कोई टेंस नहीं होती है, ठीक। अगर आप हैव को as a helping verb use करोगे ना, तो इसके साथ आपको मेन वर्ब लिखनी पड़ेगी थर्ड फॉर्म में, सबको पता है। अच्छा, जो वर्ब की आईएनजी फॉर्म्स होती हैं, जो वर्ब की आईएनजी फॉर्म होती है वो हैव के साथ में नहीं यूज हो सकती, उसकी हेल्पिंग वर्ब होती है बी की forms, is am are was were, ठीक। तो जो हमने हैव प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिख रखा है ना, ये गलत है। ये मतलब जो हमने टेंस लिख रखा है ये कोई टेंस होता नहीं है, ये वर्ब की फॉर्म कोई टेंस नहीं बनाती, ये गलत वर्ब की फॉर्म लिखी है, अनग्रामेटिकल स्ट्रक्चर है। अब हमें इसको सही करना है। सही करने के लिए ना मैं आपको दो ऑप्शन बताता हूँ, वैसे तो जैसे चाहे सही कर लो, ठीक है, लेकिन मैं आपको दो ऑप्शन देता हूँ, दोनों में से बताना कौन सा तरीका हमें यूज करना चाहिए। एक ऑप्शन ये है कि हम डिस्कसिंग को डिस्कस्ड कर दें तो प्रेजेंट परफेक्ट बन जाएगा। एक ऑप्शन है कि हम डिस्कसिंग से पहले बीन लिख दें तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस बन जाएगा, ठीक है। ध्यान से सुनना सारे बच्चे। एक ऑप्शन मैं आपको ये दे रहा हूं कि हम यहां पर इसको सही करके लिख दें have discussed, present perfect tense बना दें। दूसरा ऑप्शन है कि हम हैव लिखा रहने दें, डिस्कसिंग भी लिखा रहने दें, बीच में बीन लिख दें, हैव बीन डिस्कसिंग लिख के इसे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बना दें।
अब तुम क्या करोगे? अभी तो ये क्वेश्चन कॉमन एरर वाले पार्ट में आ गया, तब तो ए ऑप्शन टिक कर दोगे, जो भी करना रहा होगा वो तुम्हें नंबर मिल जाएगा। लेकिन अगर मान लो यही क्वेश्चन सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आ जाए, ठीक है, यही क्वेश्चन सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले सेक्शन में आ जाए और आपको ये दोनों ऑप्शन दे रखे हो, तो आप किस ऑप्शन को टिक करके आओगे, हैव डिस्कस्ड को या हैव बीन डिस्कसिंग को? इसको कैसे गलत करोगे, मतलब सॉरी <laughs> गलत तो है ही, इसको कैसे सही करोगे? हैव डिस्कसिंग को सही कैसे करोगे? हैव डिस्कस्ड लिख के सही करोगे या हैव बीन डिस्कसिंग लिख के सही करोगे? जल्दी कमेंट करो। अबे एक ऑप्शन पिक करना है बेटा, एक ऑप्शन कौन सा पिक करोगे ये बताओ, ए या बी बस बोल दो, या तो ए या फिर बी।
A A have discussed have discussed.
इन दोनों ऑप्शन, मैंने कहा आप इसमें बहुत कुछ कर सकते हो, लेकिन मैं सारे ऑप्शन नहीं दे रहा ना इसमें, तो जो आप इसको हटा के फ्यूचर बना दो, पास्ट बना दो, प्रेजेंट बना दो, जो चाहे बना दो, वो तो बहुत तरीके से सही किया जा सकता है, लेकिन मैं आपको बस दो ऑप्शन दे रहा हूँ, हैव डिस्कस्ड और हैव बीन डिस्कसिंग में से क्या यूज करोगे? We have discussed all the known mechanisms of physical growth. Physical growth के जितने भी ज्ञात मैकेनिज्म्स हैं वो सारे हमने डिस्कस कर लिए। हम प्रेजेंट परफेक्ट लिखेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस नहीं लिखेंगे। अब कोई बच्चा सोचे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस क्यों नहीं लिखा, वो भी तो सही टेंस होता है। प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस तभी यूज किया करो जब पॉइंट या ड्यूरेशन ऑफ टाइम मेंशन हो, उसके बगैर मत किया करो। सारे बच्चों को ध्यान रखना है कि जो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंसेज होते हैं ना, उनको बिना पॉइंट ऑफ टाइम या बिना ड्यूरेशन ऑफ टाइम जो लिखा होता है ना for three days since Monday, उसके बगैर नहीं यूज करना है। क्यों नहीं यूज करना वो खैर कभी कॉन्सेप्ट क्लासेस में डिस्कस करेंगे, अभी ये ध्यान रखना है, ठीक है। छोटा पॉइंट, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के बजाय आप कॉन्टिन्यूअस बना सकते थे, ये लिख सकते थे वी आर डिस्कसिंग, ठीक है, लेकिन हैव बीन डिस्कसिंग नहीं लिख सकते, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, the sea looks as if it has been agitated by a storm. The sea looks as if it has been agitated by a storm. अब हमने कहा कि ऐसा दिखाई पड़ता है कि समुद्र में कोई तूफान आ गया, मतलब तूफान ने इसको एजिटेट कर दिया। He looks as if he is sad. He looks as if he were sad. दोनों में से कौन सा सही है जल्दी बताना। सारे बच्चे जल्दी से कमेंट करके मुझे बताएँ कि ए और बी में से कौन सा वाला सेंटेंस सही लिखा हुआ है, कौन सा गलत है। He looks as if he sad, he looks as if he were sad. जल्दी से बताओ।
जो बच्चे is looking लिख रहे हैं उनको मैं बता दूं, लुक वर्ब इंट्रांसिटिव होती है, सॉरी लिंकिंग वर्ब होती है, कॉन्टिन्यूअस टेंस में मत लिखो। लुक वर्ब अगर किसी पर्सन की या किसी थिंग की स्टेट को रेफर करने के लिए लिखी जाए, किसी कॉम्प्लीमेंट को कनेक्ट करने के लिए सब्जेक्ट से लिखी जाए, तो ये लिंकिंग वर्ब होती है, इसको कॉन्टिन्यूअस टेंस में मत लिखा करो। तो जो बच्चे ये लिख रहे हैं ना, तो शी इज लुकिंग, वो बदतमीजी दे रहे हैं, ठीक है। वो अभी एक गलती है सेंटेंस में, तुम दो कर रहे हो, ठीक है, ऐसा मत करो। अब देखो ये दोनों सही है। होता क्या है कि हमारे कुछ बच्चे जो होते हैं, सीधे वाले बच्चे, ठीक है, कुछ बच्चे जो हमारे सीधे साधे होते हैं, वो ये रट मार, मतलब रट लेते हैं कि एज if के साथ में वर्ब की सेकेंड फॉर्म आएगी, वर आएगा, ठीक है, वो रट लेते हैं बिना समझे कि ऐसा क्यों। होता क्या है कि एज if जो कंजंक्शन है, as if is a phrase which act as a conjunction, जो कंजंक्शन का काम करती है, और इसका यूज हम करते हैं सपोजिशन के लिए। जैसे कोई चीज़ ऐसी है जिसको लेकर हम क्लियर नहीं है। अब मान लो अगर हम क्लियर होंगे ना कि वो सैड है, तब तो हम सीधे because लिख देंगे, हम एज if नहीं लिखेंगे, तब हम लिखेंगे because, because he is sad, ठीक है। लेकिन अगर हम क्लियर नहीं है, कुछ, कुछ हम अज्यूम कर रहे हैं, ठीक है, कुछ हम मतलब सपोज कर रहे हैं कि ऐसा हो सकता है, मतलब but we are not sure of it, तो हम एज if लिख देते हैं। अब होता क्या है, जैसे कोई पर्सन है कहीं पे बैठा हुआ है, ठीक है, अब मुंह लटकाए बैठा हुआ है, तो हमने उसको देखकर कहा he looks as if is sad, ऐसे लगता है जैसे उदास हो। कोई जरूरी नहीं वो उदास हो सकता है, उसकी शक्ल ही वैसी हो, ठीक है, कोई जरूरी तो नहीं कि उदास हो, तो आपने अज्यूम कर लिया, हो सकता वो रहा ही हो, ठीक है। तो अगर हमारा अंडरस्टैंड मीनिंग ये हो ही मे बी, तो ये इस सही है। अब मान लो कोई पर्सन है, वो दिखने में इस तरीके का इंप्रेशन दे रहा है कि जैसे दुखी हो बड़ा, लेकिन है नहीं, जैसे आप फिल्म वगैरह में नहीं देखा था, ठीक है, कोई पर्सन है, कोई पड़ोसी है मान लो हमारा, ठीक है, अब पड़ोसी का भयंकर नुकसान हो गया, अब हमने मुंह लटका लिया, लेकिन मन में खुश बहुत, सही रहा ससुर का, ठीक है। तो अब होता क्या है कि हालांकि हमें दुख नहीं है, तो ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन इंसानों के साथ अक्सर ऐसा होता है, होता है पलास, है, पड़ोसी का दुख मतलब नुकसान हो जाए ना तो पड़ोसी बड़ा खुश होता है, आज सही इसकी कार ठुक गई है, ठीक है। तो अब क्या है कि लेकिन वो पड़ोसी को जताएगा नहीं कि मैं खुश हूँ तुम्हारे नुकसान में या तुम्हारी परेशानी में मुझे खुशी हो रहा है, वो शो नहीं करेगा, ठीक है, नाटक पूरा करेगा, ठीक है, शेडिंग अ क्रोकोडाइल टीयर, झूठ मूठ के आंसू बहाना। तो वो शो ऐसे करेगा जैसे कि दुखी हो, लेकिन एक्चुअली में वो दुखी नहीं है, हमें पता है उसकी हरकत, हमें उसका कैरेक्टर, उसका नेचर पता है कि ऐसे में मनी मन में बड़े इसके लड्डू फूट रहे हैं, ठीक। तो उस सिचुएशन में आप क्या करोगे, he looks as if he were sad but he is not, लेकिन ये है नहीं, मतलब as if he were sad, ऐसा लग रहा है कि जैसे दुखी हो, बट ये दुखी उखी कुछ नहीं है, बट he is not.
तो ये तुम्हें बात समझनी है अगर पहले से ना पता हो कि एज if के साथ जो हम वर्ब की सेकेंड फॉर्म्स लिखते हैं वो हम तभी लिखते हैं जब हमें ये बताना हो कि ये जो बात हम कह और बोल रहे हैं, ठीक है, ये इमेजिनरी है, ये सच नहीं है। लेकिन अगर हमें पता ही ना हो कि इमेजिनरी है या सच है तो हम सेकेंड फॉर्म्स नहीं लिखते, ठीक है। ये जो वर्ब की सेकेंड फॉर्म्स होती हैं इन्हें हम पास्ट सब्जंक्टिव मोड कहते हैं। वो हम कभी फिर टेंस जब पढ़ेंगे तब डिस्कस करेंगे फाउंडेशन बैच में, ठीक है। अभी क्या है, अभी ध्यान ये रखना है कि ये दोनों ही सही है। कोई भी बच्चा अगर ये याद करे बैठा था ना कि एज if के साथ में वर्ब की सेकंड फॉर्म आती वर आती, तो उसके लिए मैंने बात बता दी, अपने को सही कर ले। अगर हमारा अंडरस्टूड मीनिंग ये हो, अगर हमारा अंडरस्टूड मीनिंग ये हो तो हम इज लिखेंगे, अगर ये हो तो वर लिखेंगे। और अगर हमें क्लियर हो कि ये सैड है या नहीं है तो फिर हम because लिखेंगे, because is sad, because is not sad, ठीक है। चलो अब ये बात तुम्हें समझ में आई या तुम वैसे ही मतलब सर हिलाते रह गए, तो उसके लिए मैं दो क्वेश्चन और तुमसे पूछ लेता हूं। He looks as if he is dead. He looks, या लुक्स की जगह चेंज कर देता हूं थोड़ा सा, लुक्स के साथ में शायद जस्टिफिकेशन हो जाएगा। He acts as if, he acts as if he were dead. चलो जल्दी से बताओ कौन सा सही। देखो एज if यहां भी लिखा है, बस हमने ना एडजेक्टिव चेंज कर दिया, वर्ब भी हालांकि चेंज कर दी मेन क्लॉज की, लेकिन मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये एडजेक्टिव था, वहां सैड लिखा था, यहाँ डेड लिखा है। अब बताओ कौन सा सही, जल्दी से। He acts as if he is dead, he acts as if he, as if he were dead. क्या होगा इस देश का। He acts as if he is dead, he acts as if he were dead, कौन सा सही है? अब हमने कहा कि उसने ऐसे एक्ट किया जैसे कि, या ऐसे एक्ट करता है मानो कि डेड हो। मान लो कोई पर्सन है, कलाकार है, थिएटर आर्टिस्ट है, एक्टर है, मूवी सीरियल्स में काम करता है, तो कोई सीन है उसने इस तरीके से एक्ट किया जैसे कि डेड हो, एकदम अपने सांस रोक ली, ठीक है, हाथ पैर मूव करने बंद कर लिया। तो अब, अब वो डेड होगा, जो एक्ट कर रहा है वो डेड होगा। अगर वो डेड है तो एक्ट कैसे कर पा रहा है, और अगर एक्ट कर पा रहा है तो इसका मतलब कम से कम डेड तो नहीं होगा। तो अब यही वाला सही है, यही वाला गलत हो गया, ठीक। क्यों गलत हो गया समझना। अगर हम यहां पर लिख देंगे as if he is dead तो अंडरस्टैंड में हो जाएगा ही मे बी, कि हो सकता है वो डेड हो। वो कैसे डेड होगा जब तुम ये कह रहे हो कि वो एक्ट कर रहा है? अगर वो एक्ट कर रहा है तो इसका मतलब वो केवल एक्टिंग कर रहा है, डेड होने के बाद होगा नहीं, ठीक।
तो अगर वो डेड नहीं होगा, आपको ये क्लियर है कि जो आप लिख रहे हो वो इमेजिनरी है, वो अनरियल है, वो ट्रू नहीं है, तो फिर पास्ट सब्जंक्टिव मोड वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखो। अंडरस्टूड मीनिंग क्या हो जाएगा? But he is not, he acts as if he were dead but he is not dead, लेकिन वो डेड नहीं है। हमें कैसे पता है डेड नहीं है? क्योंकि वो एक्ट कर रहा है, इसलिए पता है डेड नहीं है। डेड हो जाता तो एक्ट नहीं कर पाता। ठीक है, चलो अब यहाँ आ जाओ। अब इस क्वेश्चन का आंसर तुम देखोगे ना तो मुझे लगता है सही बता दोगे। हमने एज if लिखा है और हैज बीन लिखा है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, तो ये तो गलत है, ये इसको तो हटा ही दो। ठीक, अब या तो आप इज लिखो या वर लिखो, हालाँकि एक तरीके से हैज बीन भी जस्टिफाई किया जा सकता था, लेकिन हटा देते हैं। इज और वर में से एक को चूज करो। मैं यहाँ पे ऑप्शन दे रहा हूँ आपको, या तो इज लिख दो या वर लिख दो। क्या लिखना लॉजिकल रहेगा बस ये बता दो। दोनों आंसर नहीं है, ध्यान देना, मैंने ये नहीं लिखा कि ये दोनों सही है कोई भी लिख दो इज वर, ऐसा नहीं कहा। इनमें से एक ही आंसर होगा बस। अब तुम अपना दिमाग यूज करके एक बार देखो, अगर थोड़ा बहुत मतलब चलता हो दिमाग अभी से, तो एक बार बताओ मुझे कि इज और वर में से कौन सा लॉजिकल होगा। दोनों आंसर नहीं है, मैं फिर से बता दे रहा हूँ। वर, केवल वर। वजह क्या है, आपको कॉन्टेक्स्ट समझना चाहिए। इसमें लिखा द सी लुक्स, समुद्र ऐसे दिख रहा है जैसे कि किसी तूफान ने इसको एजिटेट कर दिया हो। समुद्र में तूफान आएगा और समुद्र आपको दिख भी रहा है, तो ऐसा तो है नहीं कि तुम्हारे देखने से पहले एकदम मिनट्स में या सेकंड्स में तूफान आया और चला गया, तब तक तुम देख ही नहीं पाए और जब तक तुमने सर घुमा के देखा तब तक हो गया काम वहां पे। ऐसा तो होता नहीं है। तूफान आएगा तो आपको पता भी चल जाएगा हमें तूफान आया नहीं आया। तो इसका मतलब सी एजिटेटेड तो है, लेकिन it is not agitated by a storm, क्योंकि अगर स्टॉर्म ने एजिटेट किया होता तो तुम्हें पता होता, और अगर तुम्हें नहीं पता है तो इसका मतलब ये तुम सिचुएशन इमेजिन कर रहे हो, वो तुम्हारा अपना इमेजिनेशन है, वो रियलिटी नहीं है, गेस नहीं है। ठीक है, the sea looks as if it were agitated by a storm but it is not. How do we know? हमें कैसे पता कि एजिटेट स्टॉर्म नहीं किया? स्टॉर्म एजिटेट करता तो जब हमें समुद्र दिख रहा तो तूफान भी दिख गया होता। ठीक है, तो हमें इमेजिन क्यों करना पड़ता, फिर तो हम because लिख देते सीधे, the sea look, the sea was so agitated because of a storm. ठीक है, तो अगर हम because नहीं लिख रहे हैं तो इसका मतलब सिचुएशन इमेजिनरी है, हमने इमेजिन कर लिया बट ऐसा है नहीं। तो अगर ऐसा नहीं है, ये सिचुएशन अनट्रू है, अनरियल है, तो पास्ट सब्जंक्टिव मोड वर्ब की second form. Next question, he has read four plays written by Shakespeare by the end of his vacation. ये देखो कोई और भी लगा पड़ा है, वो पिन कर रहा है कि फाउंडेशन बैच Ankul Sir का चौदह नवंबर से, ये अपने है ना, बढ़िया।
इसका आंसर नहीं समझ में आ रहा बेटा क्या? चलो देखो मैं बताता हूं। अगर ये स्टेटमेंट केवल इतना हो तो बताओ सही होगा या गलत होगा? अगर ये स्टेटमेंट केवल इतना हो तो ये सही है गलत? He has read four plays written by Shakespeare. He has read four plays written by Shakespeare, मतलब उसने शेक्सपियर के द्वारा लिखे गए चार प्लेज पढ़े, सही हो जाएगा। मान लो कोई किसी काम को कर चुका है तो हम इसको सही मान लेंगे, तो ये जो हमने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस लिखा है ये हमारा सही हो जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पे ध्यान से देखो, टेंस के साथ हमने टाइम लिख रखा है, by the end of his vacation, अपने वेकेशन के एंड होने तक। तो ये जो टाइम है ना, हमें इस टाइम से भी टेंस को रिलेट करना है, छुट्टियों के अंत तक, ठीक है। तो छुट्टियों का अंत होना क्या है? जब वो काम हुआ होगा, ये टाइम ऑफ एक्शन है। लेकिन ये बात कब बताई जा रही होगी? छुट्टियों के खत्म हो जाने के बाद या खत्म हो जाने से पहले, ये हमें डिसाइड करना है। प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर किस पे डिपेंड करेगा कि ये बात हम कब कह रहे हैं, उसकी छुट्टियां खत्म हो जाने के बाद कह रहे हैं या छुट्टियां खत्म होने से पहले कह रहे हैं। अगर हम ये बात उसकी छुट्टियां खत्म होने के पहले कह रहे हैं, ठीक है, तो छुट्टियां उसकी खत्म होंगी फ्यूचर में। तो कहने का मतलब ये फोर प्लेस पढ़ने वाला काम पूरा होगा जाके फ्यूचर में। लेकिन अगर हम ये बात कह रहे हैं उसकी छुट्टियां खत्म हो जाने के बाद में, ठीक है, तो अगर ये बात हम छुट्टियां खत्म हो जाने के बाद में कह रहे हैं तो उसकी छुट्टियां खत्म हो गई थी पास्ट में, तो इसका मतलब उसने ये फोर प्लेस पढ़ लिए होंगे पास्ट में। तो ये जो प्रेजेंट का टेंस हम लिखे बैठे हैं ना, ये तो गलत है, ये तो गलत है ही है, क्योंकि अगर उसकी छुट्टियां पास्ट में खत्म हो गई और अब आप फ्यूचर में बात कर रहे हो, तो जो उसने छुट्टियों से पहले काम किया था वो पास्ट परफेक्ट में चला जाएगा। अगर अभी उसकी छुट्टियां खत्म नहीं हुई, लेकिन जब तक खत्म होगी तब तक वो चार प्ले पूरे कर चुका होगा, तो आप पहले से बात बता रहे हो तो छुट्टियां खत्म होंगी फ्यूचर में, तो कहने का मतलब ये काम कंप्लीट होगा जाके फ्यूचर में, तो आपको फ्यूचर परफेक्ट लिखना पड़ेगा। तो जो प्रेजेंट परफेक्ट है ना, ये तो गलत है, ये तो कंफर्म है कि आपका ए पार्ट जो है उसमें लिखा गया टेंस गलत है। अब आप उसको सही कैसे करोगे, प्रेजेंट लिखोगे या फ्यूचर लिखोगे? तो that depend, देखो वो डिपेंड करता है, आप जो चाहे लिख दो, ठीक है। मैं फिलहाल में आसान है तो इसलिए हैड लिखे दे रहा हूँ, बाकी आप will have भी लिख दोगे तो वो भी सही होगा, गलत नहीं होगा। अगला देखो, we shall leave for the city if the sun rises. ये आज का मुझे लगता है थोड़ा सा हटके क्वेश्चन है, जल्दी से सारे बच्चे का आंसर बताएं। We shall leave for the city if the sun rises. एक क्वेश्चन मैं और लिख देता हूं, question one, they will go there if he agrees.
जैसे हमने ये सेंटेंस लिखा they will go there if he agrees. देखो एक कोई बच्चा इधर उधर <laughs> कमेंट कर रहा है, हालाँकि मुझे नहीं लगता उसको रिस्पॉन्स करना चाहिए। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, आप में से ज़्यादातर बच्चे जानते होंगे मेरा अपना खुद का भी ऑनलाइन ये जैसे बच्चा लिख रहा है ना ऐसा है, लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ मेरे जितने भी कंपटीशन के कोर्सेज हैं वो abhinaymaths ऐप पर आ रहे हैं, तो इधर उधर बेमतलब में मिसलीड मत करो। एक कमेंट उसको दिखवाना बच्चे को किसी से, ठीक से कहना, ऐसा कुछ नहीं है। जो आप SSC की तैयारी कर रहे हो या बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो या डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, उसके लिए इंग्लिश सीखना चाहते हो तो उसके लिए मेरे कोर्सेज यहीं अवेलेबल हैं, ठीक है। इधर उधर बेमतलब में कोई बच्चा अगर किसी को मिसलीड कर रहा है या इधर उधर की जानकारी दे रहा है तो बच्चे ऐसा नहीं है, आप खुद को अपडेट करो। या तो वो बच्चा कमेंट कर रहा है वो खुद अपडेटेड नहीं है, ठीक है, तो या तो वो खुद को अपडेट करे। सारी चीज़ें यही हैं इस समय, कॉम्पिटिशन की सारी यही है, ठीक है। देखो they will go there if he agrees, ये सेंटेंस सही है, इसमें कुछ गलत नहीं है, बस मैं ये समझाना चाहता हूँ कि हम इफ लिखकर करते क्या हैं। हम इफ लिखकर ये बताते हैं कि ये सिचुएशन जो है ना वो सर्टेन नहीं है, ये एक कंडीशन है कि अगर ऐसा हो जाए, they will go there, वो वहाँ जाएँगे, if he agrees, अगर वो एग्री हो जाए तो जाएँगे, नहीं एग्री हुआ तो नहीं जाएँगे। तो इफ ही का मतलब ये हो गया ही मे और मे नॉट, कि मतलब उसका एग्री होना जो है वो सर्टेन नहीं है, वो एग्री हो भी सकता है और वो एग्री नहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर वो एग्री हो गया तो फिर ये काम होगा, नहीं हुआ तो फिर कोई बात ही नहीं। तो हमने इफ लिख दिया। अब मान लो यहाँ पर हम इफ ना लिखकर थोड़े समय के लिए ऐसा मान लो हम इफ ना लिखकर यहाँ पे व्हेन लिख दें, ऐसे मान लो हमने व्हेन लिख दिया, ठीक, they will go there when he agrees. जल्दी से अगर हम यहाँ पर ये लिख दें they will go there when he agrees, तो when he agrees अब पता है किसे रेफर कर रहा है? देखो इफ जो होता है वो रेफर करता है कंडीशन को। इफ का मतलब ये एक कंडीशन है, अगर ये कंडीशन हो गई तो फिर वो काम भी हो जाएगा, नहीं हुई तो नहीं होगा। When refer करता है टाइम को, when is the conjunction of time. They will go there when he agrees, मतलब वो वहाँ जाएँगे लेकिन वो उसके एग्री होने का इंतजार कर रहे हैं। जब वो एग्री हो जाएगा एक बाद दिन बाद, दो दिन बाद, तीन दिन बाद, तभी जाएँगे। अगर मतलब जब वो एग्री होगा तब जाएँगे। तो यहाँ पर क्या है, हम उसके एग्री होने को ना कंडीशन ना मान के एक टाइम मान रहे हैं। मान लो किसी ने हमसे पूछा कि when will you go there, कब जाओगे वहाँ, तो हमने कहा when he agrees, जब तैयार हो जाए, अभी कह दे तो अभी, कल कह दे तो कल, परसों कह दे परसों। तो ये आपको समझना है कि कई बार ऐसा होता है कि आप देखोगे इफ और व्हेन एक दूसरे की जगह पर लिख दिया गया, हालाँकि डिफरेंस होता है कॉन्टेक्स्ट में, हमेशा होता है, बच्चे नहीं समझ पाते, ठीक। तो जब हम इफ लिखते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि इस काम के होने नहीं होने के दोनों ही चांसेस हैं और हम उन चांसेस को रेफर कर रहे हैं। लेकिन जब हम व्हेन लिखते हैं तो हम चांसेस को नहीं फिर टाइम को रेफर करते हैं कि हम कोई काम करेंगे कब करेंगे। यहाँ आ जाओ, ये देखो हमने लिखा इफ द सन राइजेज, अगर सनराइज हो जाए क्या ऐसा भी हो सकता है कि सनराइज ही ना हो? क्या ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, क्या ऐसा भी हो सकता है कि सनराइज ही ना हो? ये तो चलो एक कंडीशन है कि भाई किसी पर्सन को हमने एक प्रपोजल दिया, वो प्रपोजल उसे समझ में आया तो एग्री हो गया, नहीं समझ में आया तो एग्री नहीं हुआ। लेकिन क्या ऐसा भी हो सकता है कि सन का मूड हुआ तो वो अगले दिन राइज हुआ, नहीं हुआ तो चार दिन बाद फिर राइज हुआ? ऐसा तो होता नहीं है। तो सन का राइज होना कंडीशन नहीं है, वो एक एब्सोल्यूट एक्शन है, वो जरूरी होगा। तो यहाँ पे हटाओ ये, लिखो when, when the sun rises. तो सन का राइज होना कंडीशन नहीं, टाइम है। तो ये इफ और व्हेन का डिफरेंस याद रखना। अगला देखो क्वेश्चन, हमने लिखा two hours have passed since he had fallen asleep. दो घंटे हो गए हैं जब से वो सोया। ठीक, आंसर बताइए, बता भाई। हाँ हाँ बता। Two hours have passed since he had fallen asleep.
C part में सी पार्ट में
एक बच्चे का कमेंट मैं सोचा उसको रिस्पॉन्स कर ही देता हूँ। एक बच्चा कह रहा है कि सर्दियों के दिनों में, ठीक है, बारिश कुतर्की होते हैं मतलब, ठीक है, दिमाग इनका चलता बहुत है बट अलाइनमेंट गड़बड़ होता है, ठीक है। तो वो कह रहा है कि सर्दियों के दिनों में, बारिश के दिनों में कई बार सनराइज नहीं होता, ठीक है, या देर सवेर से होता है। बढ़िया, अब जब तुम इतना टेक्निकल हो रहे हो ना तो थोड़ा टेक्निकल मैं भी तुम्हें कर देता हूँ, ध्यान से सुनो। The sun neither rises nor sets. Sun ना कभी राइज होता है ना सेट होता है, समझे? सन अपनी जगह पे हमेशा बना रहता है। It is the earth that rotates on its axis. Sometimes it appears to us, then we call the sun has risen. Sometimes it doesn't appear to us, then we say the sun has set. Okay, तो ये ज्यादा टेक्निकल मत बनो। सन ना तो सेट होता है और ना ही राइज होता है, सन अपनी जगह पे ही रहता है, स्टैटिक है, समझे? वो कह रहा है, कह रहा है कि बारिश में तो ऐसा हो सकता है। रे बावले,
हाईली इमेजिनेशन हाईली इमेजिनेशन अवॉइड करनी चाहिए। मैं भी
आप नॉर्मल है। Two hours have passed since he had fallen asleep. चलो इंग्लिश तो मैं बाद में पढ़ाने लग गया भाई, मैं तो साइंस स्टूडेंट ही था। जब तक मैं पढ़ाई करे, जब तक मैं पढ़ा तब तक मैं साइंस पढ़ा, ठीक है, पढ़ाना शुरू इंग्लिश कर दी बाद में। तो ये तो मसले ही अलग है। और ये तुम लोगों को ना मेरी अप्रोच में भी दिखाई पड़ता होगा, जिस अप्रोच से मैं इंग्लिश को डील करता हूँ, जिस तरीके से मैं चीज़ों को समझता समझाता हूँ, वो लॉजिकल और मतलब अलग अप्रोच है, साइंटिफिक अप्रोच है। तो इंग्लिश तो मैंने बाद में पढ़ानी शुरू करी, पढ़ी तो मैंने इंग्लिश कभी भी नहीं, पढ़ा तो मैं हमेशा साइंस फिजिक्स, ठीक है। इंग्लिश तो मैं बाद में पढ़ाने लग गया।
अब देखो इस क्वेश्चन पे आते हैं। जैसे हमने लिखा two hours have passed since he had fallen asleep. वैसे तो मैं चाहूँ सीधे तुम्हें आंसर बता दूं, इसका आंसर ये है, तुम रटी भी लोगे, मतलब तुम्हें पहले से ही पता है, तुम तुरंत मान भी जाओगे, लेकिन मैं चाहता हूँ थोड़ा समझ लो। देखो होता क्या, ये जो हमने लिखा ना हैव पास्ड, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ठीक। और यहां पर हमने लिखा since he had fallen asleep. अब सारे बच्चे एक बात ध्यान रखेंगे कि जो सिंस होता है, वैसे तो ये एक कंजंक्शन भी होता है और एक टाइम की प्रेपोजिशन भी होता है। जब सिंस प्रेपोजिशन होता है तो हम इसके साथ में कोई ना कोई टाइम का पॉइंट लिख देते हैं जहां से कोई एक्शन स्टार्ट हुआ होता है, ये सबको पता होगा। यहां पर तुम देखोगे तो यहां पर हमने कोई टाइम का पॉइंट नहीं लिखा। सिंस के साथ जो लिखे गए टाइम के पॉइंट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, since Monday, since January, since 5 PM, since 3 AM, ऐसे होता है ना। लेकिन यहाँ पे ना हमने पूरा एक सेंटेंस लिख दिया, ही हैड फॉलन असलीप। तो ये जो पूरा सेंटेंस है ये एक्चुअली एक इवेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक घटना है, उसका सो जाना जो है एक घटना है। तो अब मान लो अगर हमें ये ना पता हो या हमें याद ना रहा हो ये कितने बजे सोया, ठीक है, या हम उस टाइम को नहीं उस एक्शन को ज्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहते हैं जब वो सोया था, तो हम उसको टाइम पॉइंट कंसीडर कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो लिखा गया टाइम पॉइंट है ना, ये जो लिखा गया इवेंट है, ये एक्चुअल में इस काम के स्टार्ट होने का टाइम पॉइंट है कि दो घंटे बीत गए, कब से शुरू, कहाँ से हुए दो घंटे। तो वो जो पॉइंट है ना वो हमने यहाँ पे, अगर हम चाहते तो टू पी एम लिख देते, थ्री पी एम लिख देते, लेकिन हमने वो ना लिख के यहाँ पे वो इवेंट लिख दिया जो उस समय हुआ था दो घंटे पहले, कि दो घंटे पहले वो सोया था, और जब वो सोया था उस मोमेंट से लेकर अब जब हम बात कर रहे हैं इस मोमेंट तक दो घंटे पूरे हो चुके हैं। तो उसका सो जाना जो है ना वो एक टाइम का पॉइंट है, ठीक, जो हमने सिंस के साथ लिखा। अब बच्चा सोचेगा ये सिंस को प्रेपोजिशन क्यों लिखा, सिंस के साथ तो यहाँ पे तो हमने पूरी क्लॉज लिख रखी है, हमें इसे कंजंक्शन कहना चाहिए। तो मैं आपको बता देता हूँ, सिंस कंजंक्शन भी होता है, लेकिन आप इसको प्रॉपर कंजंक्शन तब कंसीडर किया करो जब इसका यूज किया जाता है किसी काम के होने के जाने के रीजन को रेफर करने के लिए because के सब्सटीट्यूट पर, as a substitute to because. Otherwise जब हम सिंस का यूज किसी टाइम पॉइंट को रेफर करने के लिए करते हैं तो आप इसको प्रेपोजिशन ही माना करो। भले ही हमने यहाँ पे इसके बाद में पूरी क्लॉज लिख दी है, लेकिन ये पूरी क्लॉज खुद एक टाइम पॉइंट को ही रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। अब ज्यादातर बच्चे बात जानते होंगे कि जो सिंस के साथ लिखा गया टाइम का पॉइंट होता है वो पास्ट का होता है, हमेशा पास्ट का होता है। और नहीं तो मैं दूसरे तरीके से समझाता हूँ, बड़ा लॉजिकली समझाता हूँ, सबको समझ में आ जाएगा। ये जो हैव पास्ट हमने टेंस लिखा ना, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। एक बार मुझे कमेंट कर दें, मतलब हालांकि ध्यान नहीं दूंगा मैं कमेंट्स पे, लेकिन तुम लोग कर जरूर देना कमेंट। एक बार मुझे ये बता देना कि कितने बच्चे बात पहले से जानते थे कि जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है वो पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है।
कितने बच्चे ये बात पहले से जानते थे कि जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है वो पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है, मतलब पास्ट में शुरू हुई घटना, मतलब पास्ट में हुआ कोई काम जो प्रेजेंट में आके कंप्लीट हुआ हो, उसे हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में लिखते हैं। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का मतलब काम शुरू हुआ पास्ट में और आगे खत्म हुआ प्रेजेंट में। और कितनों को ये पता है कि सिंस के साथ लिखा गया जो टाइम का पॉइंट होता है वो स्टार्टिंग का टाइम होता है। छोटे छोटे पॉइंट्स इनको अपने आप जोड़ लोगे ना तो तुम्हें किसी टीचर का इंतजार नहीं करना पड़ेगा कि कोई टीचर आए यूट्यूब पे आके फिर हमें पढ़ाए तब हम जान पाएँगे ये बातें। ये तो अपना कॉमन सेंस यूज करो, अपने आप ही जान जाओगे। रूल छोड़ दो, बस रट्टा मारना छोड़ दो, दिमाग यूज करना शुरू कर दो, ये बातें अपने आप समझ में आती हैं, किताबों में नहीं लिखी होती, कोई नहीं बताता, ये अपने आप समझ में आ जाती हैं। तो ये हमें सबको पता है कि सिंस जो होता है जब हम इसका यूज करते हैं तो ये टाइम के उस पॉइंट को रेफर करता है जहाँ से कोई काम शुरू होता है, ठीक है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में लिखा गया एक्शन जो होता है वो पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है। उसमें क्या होता है, काम शुरू हुआ होता है पास्ट में और चलकर आ जाता है प्रेजेंट में, तो हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस लिखते हैं। तो सिंस के साथ अब देखो तुम्हें अगर लिखना तो क्या लिखोगे, अगर कोई प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में लिखा गया एक्शन है, ठीक है, तो इसका मतलब एक्शन कहाँ शुरू हुआ होगा, पास्ट में। सिंस के साथ में हम कौन से पॉइंट को लिखते हैं, जहाँ से एक्शन स्टार्ट हुआ। अब जब बता ही दिया कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में लिखा गया एक्शन पास्ट में स्टार्ट होता है, तो इसका मतलब सिंस के साथ जो भी तुम टाइम पॉइंट लिखोगे वो हमेशा पास्ट का ही होगा, ठीक है। अगर किसी एक्शन को लिख दोगे टाइम पॉइंट के रेफरेंस में तो एक्शन भी पास्ट का होगा। पास्ट का एक्शन जो होता है वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में लिखा जाता है, पास्ट परफेक्ट में नहीं लिखा जाता। फैला गया। पास्ट परफेक्ट में पास्ट ऑफ पास्ट लिखा जाता है, ध्यान रखना। पास्ट परफेक्ट टेंस में पास्ट ऑफ पास्ट लिखा जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो सिंस के साथ में कुल मिला के पहले से भी कुछ बच्चों को पता हो, नहीं तो ध्यान रखना, अगर हम सिंस का यूज कभी भी किसी टाइम पॉइंट को रेफर करने के लिए करें तो वो टाइम पॉइंट हमेशा पास्ट का होता है, ठीक है। और अगर हम कभी किसी एक्शन को यूज कर लें उस टाइम पॉइंट को रेफर करने के लिए तो वो एक्शन भी पास्ट का होता है, उसको पास्ट इंडेफिनिट टेंस में लिखा करो। Two hours have passed since he fell asleep, दो घंटे बीत गए जब से वो सोया, ठीक है, तो उसका सोना पास्ट का एक्शन है। अगले पे आ जाओ। During the last few years the company works hard to modernize its image. ये तो इजी क्वेश्चन आ गया। थैंक यू भैया। चलो एक काम करूँ मैं यहाँ पे तो मैं ऑप्शन दे देता हूँ। ये जो क्वेश्चन है ये है तो कॉमन एरर का, मैं तुम्हारे लिए ना इसे वो बना देता हूँ, क्या नाम, सेंटेंस इंप्रूवमेंट टाइप का बना देता हूँ। वर्कड हार्ड, ठीक है, और has worked hard. Which of these options is the answer, जल्दी से बताओ।
चलो वर्क्स, वर्कड हार्ड और हैज वर्कड हार्ड, इन दोनों में से ये गलत है कुल मिला के, जो बच्चे अपने आप भी समझ गए होंगे, ठीक है। क्यों गलत है मैं देखो बता देता हूँ। ये जो हमने लिखा ना during the last few years, तो जो during the last few years है ये टाइम है, ठीक। अब ये टाइम जो है वो हमने लिखा है और यहाँ पे टेंस लिख दिया present perfect, sorry present indefinite अभी लिखा हुआ है फिलहाल में वर्क्स। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस जो होता है वो किसी एक डेडिकेटेड टाइम को रेफर नहीं करता, वो जनरल टाइम को रेफर करता है, जो प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, रिपीटेड एक्शंस के लिए बेसिकली यूज किया जाता है। ये रिपीटेड एक्शन नहीं है, तो यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट तो गलत होने ही होना है। डेडिकेटेड टाइम दे रखा है तो कोई आपको डेडिकेटेड या डेफिनिट टेंस यूज करना पड़ेगा। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस जो होता है वो वास्तव में इंडेफिनिट होता है, डेफिनिट टाइम के लिए उसका यूज नहीं करना चाहिए। टाइम डेफिनिट है तो इनमें से कोई एक यूज करो, या तो वर्कड हार्ड या हैज वर्कड हार्ड, क्या लिखोगे? अब कुछ बच्चे जो सीधे साधे होते हैं वो यहाँ पे लास्ट देखेंगे कि उन्होंने देखा यहाँ तो लास्ट लिखा हुआ है, लास्ट का मतलब तो पास्ट, ठीक है, तो वो तुरंत ही ये वाला ऑप्शन टिक मार देंगे। वो कहेंगे भाई वर्कड हार्ड हमारा आंसर हो गया क्योंकि लास्ट हमने देखा और हमने लिख दिया, सोचा नहीं, समझा नहीं, दिमाग यूज नहीं किया, बस देखा और बता दिया। अब मैं थोड़ा कुछ और कहना चाहता हूँ। ऐसे देखो, अगर मैं आपसे एक बात कहूँ आई हैव, या छोड़ो मैं सेंटेंस नहीं लिखता नहीं तो तुम्हें हिंट मिल जाएगा आंसर का, मैं केवल इतना लिख देता हूं इन दी लास्ट थ्री इयर्स, पिछले तीन सालों में। तो अगर मैं ये कह रहा हूं इन दी लास्ट थ्री इयर्स, तो इन दी लास्ट थ्री इयर्स लिखकर मैं क्या कहना चाह रहा हूं, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022। ध्यान देना हमारा प्रेजेंट ईयर 2022 है, ठीक है। तो अगर हम आज 2020 में, सॉरी 2022 में, अगर हम आज 2022 में ये कहें कि इन द लास्ट थ्री इयर्स, पिछले तीन सालों में, तो पिछले तीन साल कहकर हम इस ड्यूरेशन को रेफर कर रहे हैं जो कि ए है, या इस ड्यूरेशन को रेफर कर रहे हैं जो कि बी है। बस ये बता दो, जल्दी से बता दो। हमारा प्रेजेंट ईयर 2022 है, ये ध्यान रखना, इस बात को दिमाग में रख के फिर आंसर करना जो भी करना हो। अगर कोई पर्सन 2022 में ये कहे कि पिछले तीन सालों में, तो पिछले तीन साल का मतलब क्या, 2020, 2021 और 2022, या 2019, 2020 और 2021। मतलब बस ये बता दो, ए बी बता दो। ए का मतलब है 2020 से 2022 और बी का मतलब है 2019 से 2021। जल्दी से कमेंट करो।
2020 से 2022, ए बी ए बी सब मिले जुले हैं, ऐसे ही है सब। वह पगलो, अगर हम ये 2022 में कह रहे हैं ना पिछले 3 सालों में, तो इसका मतलब हम किसी एक पॉइंट से बैक भी जाएँगे। देखो जब आप लास्ट या नेक्स्ट यूज करते हो ना, तो वहां पे हमेशा एक पॉइंट होता है जिससे आप अगर बैक जा रहे होते हो तो लास्ट यूज करते हो, और अगर फॉरवर्ड जा रहे हो तो, तो नेक्स्ट यूज करते हो। तो वो जो पॉइंट होता है रेफरेंस का जिससे हम बैक या लास्ट जा रहे हैं, आप उसको छोड़ नहीं सकते, वो इंक्लूडेड होता है उस मूवमेंट में। मान लो आप नेक्स्ट गए यहाँ से यहाँ, तो ये पॉइंट इंक्लूडेड है इस पूरे मूवमेंट में, इस पूरे ट्रांजिशन में ये पॉइंट है, ये आप हटा नहीं सकते। तो प्रेजेंट हमेशा इंक्लूडेड होगा। तो इन द लास्ट 3 इयर्स जब हम कहेंगे तो हमारा मतलब ये होगा, ये नहीं होगा, समझे? तो इन द लास्ट 3 इयर्स का मतलब ये नहीं कि 2019 से 2021, इन द लास्ट 3 इयर्स का मतलब 2020 से 2022। अब ध्यान से देखो, जब हम इन द लास्ट 3 इयर्स कह रहे हैं तो ये हो गया 2020 से लेके 2021 से लेके दो हज़ार, 2020 से लेके 2022 तक। अब इसमें जो 2 साल है ना, ये पास्ट के हैं, ये वाला जो साल है ये प्रेजेंट का है, ठीक है। तो इन द लास्ट 3 इयर्स जिस टाइम को रेफर कर रहा है वो टाइम क्या है, पास्ट प्लस प्रेजेंट, ठीक है। ये देखो अभी मैंने इससे पहले कहाँ लिखा था, ये लिखा था कि कितने बच्चों को बात पहले से बताती, तो ज़्यादा बच्चों ने ये कहा था कि हमें पता थी। अगर पता थी और उस क्वेश्चन का आंसर गलत कर लिया तो ऐसे पता होने का क्या फायदा, ठीक। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो होता है ना वो पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का जो टाइम होता है वो पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है। तो ये जो हमने लिख रखा है ना during the last few years, during the last few years का मतलब जो हमारा प्रेजेंट ईयर है उससे पीछे कुछ और साल भी, तो मतलब प्रेजेंट ईयर भी इंक्लूडेड है और उससे पहले के कुछ साल भी इंक्लूडेड है। तो during the last few years जो हमने टाइम लिखा है ये टाइम है पास्ट प्लस प्रेजेंट। अगर टाइम पास्ट प्लस प्रेजेंट हो तो टेंस प्रेजेंट परफेक्ट यूज करना चाहिए, पास्ट इंडेफिनिट नहीं, ठीक है। तो यहां पर आपको लिखना पड़ेगा हैज वर्कड, ये आंसर है। During the last few years the company has worked hard to modernize its image. ठीक है, समझ में आ गया? समझ में आ गया तो एक बार कमेंट करके यस कह देना, मतलब कमेंट कर देना यस। समझ में आ गया हो तो जल्दी से कमेंट कर दो और अगले क्वेश्चन पे आ जाओ बाकी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इंग्लिश इंग्लिश इंग्लिश, हद हो गई।
No important.
I have not received any letter from my parents in the last 2 months.
No important. D
अरे भाई इस सब में ही फिर हो गया होगा क्योंकि ये सारी कॉपी हुई ना। हद हो गई, हद हो गई, बढ़िया। अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट को इम्पोर्टेंट आज तो हद हो गई।
सारी स्लाइड पे लिखना पड़ जाएगा। I have not received any letter from my parents since the last two months. अब देखो, सबसे पहले समझ लेना एक चीज तो, ये जो हमने द लास्ट टू मंथ्स लिखा है ना, ये ड्यूरेशन, ये पॉइंट नहीं है। सारे बच्चों को पता होगा कि सिंस का यूज पॉइंट के साथ किया जाता है, लेकिन द लास्ट टू मंथ्स जो है वो ड्यूरेशन है। तो ड्यूरेशन होने का मतलब ये सिंस तो ऑप्शन ही गलत हो गया, आप नहीं यूज कर पाओगे। अब यहाँ पे लिखा फॉर लास्ट मंथ और for the last two months. Last month जो होता है ये पॉइंट होता है, लास्ट मंथ, लास्ट ईयर, ये सब पॉइंट होते हैं। मैं आपको कभी आर्टिकल में समझा दूंगा, ठीक है। तो ये पॉइंट है, अगर ये पॉइंट है तो फॉर इसके साथ नहीं आएगा। तो सबसे पहले बी और डी ऑप्शन समझ लीजिए। बी ऑप्शन में अगर फॉर की जगह सिंस लिखा होता, सिंस लास्ट मंथ, तो सही हो जाता, ठीक है। डी ऑप्शन में अगर सिंस की जगह फॉर लिखा होता तो सही हो जाता, मतलब यहां पर अगर सिंस की जगह फॉर होता तो सही हो जाता, यहाँ पे फॉर की जगह सिंस होता तो सही हो जाता। तो ऐसा फिलहाल में नहीं है, तो ये दोनों गलत हो गए। अब यहाँ पे लिखा for the last two months और यहाँ पे लिखा during the last two months, ये भी ड्यूरेशन है, ये भी ड्यूरेशन है। तो अब हमें इनमें से डिसाइड करना है कि कौन सा लिखें, ड्यूरिंग लिखें या फॉर लिखें, बस ये हमें डिसाइड करना है। तो बताओ कौन सा ऑप्शन आंसर है, ड्यूरिंग या फॉर? देखो ड्यूरिंग और फॉर, ये जो दोनों हम प्रेपोजिशन यूज करते हैं ना, इनके साथ में लिखी गई प्रेपोजिशनल फ्रेजेस टाइम को रेफर करती हैं, ठीक है। दोनों के साथ लिखी गई प्रेपोजिशनल फ्रेजेस जो होती हैं वो टाइम को रेफर करती हैं। बट डिफरेंस ये होता है ड्यूरिंग के साथ में लिखी गई जो प्रेपोजिशनल फ्रेजेस होती हैं ना, वो रेफर करती हैं टाइम पॉइंट को, मतलब वो रेफर करती हैं उस टाइम को जो कि पॉइंट हो, ठीक है। फॉर के साथ लिखी गई जो फ्रेजेस होती हैं वो रेफर करती हैं ड्यूरेशन को और वो how long का रिप्लाई होती हैं। अब ये बारीक बातें हैं, अगर आप पहले से थोड़ा बहुत जानते हो तो ठीक है। अब सीजीएल देना है 2022 दिसंबर में देना है, तो इतना तो आपको क्लियर होना ही चाहिए, इस लेवल तक तो होना चाहिए, ठीक है। नहीं हो तो बाद में देख लेंगे, बट अभी तो ये है कि ये मेन बात है, आपको समझनी है। पहले से पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो अभी समझो। ड्यूरिंग जो है ये भी प्रेपोजिशन ऑफ टाइम है, फॉर भी प्रेपोजिशन टाइम है। फॉर प्रेपोजिशन जो होती है इसका यूज हम तब करते हैं जब हमें how long को रिप्लाई करना हो। ड्यूरिंग का यूज हम तब करते हैं जब हमें व्हेन को रिप्लाई करना हो, ठीक है, ये समझ लो। अब टेंस देखो ये कौन सा लिखा हुआ है, have not received any letter, कि मैंने आज तक मतलब मैंने कोई लेटर रिसीव नहीं किया है, ठीक है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस लिखा हुआ है। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस अभी हम पीछे पढ़ के आए कि क्या होता है, पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है। तो अगर आप पास्ट प्लस प्रेजेंट को रेफर कर रहे हो तो ये पॉइंट है, या ड्यूरेशन है, बस ये बता दो। मतलब कॉमन सेंस है ये, एक बार ये बेसिक्स क्लियर हो जाते हैं ना तो इस तरीके की चीज़ आप अपने आप समझ सकते हो। इनके इनके लिए बैठ के इंतजार नहीं किया जाता कि कोई सर आएंगे और आके हमें पढ़ाएंगे तो हम जान पाएंगे। अपने आप समझ लो कि अगर हमने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस लिखा है और प्रेजेंट परफेक्ट हम डिस्कस कर चुके हैं कि पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है, तो जो पास्ट प्लस प्रेजेंट टाइम है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ड्यूरेशन या point? Of course duration, duration he represent कर रहा है। तो अगर ड्यूरेशन रिप्रेजेंट कर रहा है तो ड्यूरिंग वाला ऑप्शन गलत है, लो आंसर आपका। ठीक, जो बच्चे ट्रांसलेशन करके इंग्लिश सीखते हैं ना वो ऐसे जगह पे आके फंस जाते हैं। ट्रांसलेशन छोड़ना है, इंग्लिश सीखनी है ना तो हिंदी मीनिंग निकालना भूल जाओ। मैं ये नहीं कह रहा कि हिंदी मत बोलो, I love Hindi, मैं जहाँ ज़रूरत नहीं होती मैं बोलते ही नहीं इंग्लिश कभी, जहाँ मतलब लगता है कि नहीं ये तो बहुत ज़रूरी हो जा रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो नहीं तो I love Hindi. लेकिन ऐसा इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम हिंदी ही पढ़ने या पढ़ाने लग जाएंगे, पढ़नी तो हमें इंग्लिश ही है ना, सीखनी तो इंग्लिश ही है, ठीक। तो ट्रांसलेशन मत किया करो, ट्रांसलेशन जो होता है ना वो हमें कॉन्सेप्ट समझने नहीं देता कभी। ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं, एक बार आप इनको क्लियर हो जाएंगे ये अपने आप जुड़ जाते हैं। एक कॉन्सेप्ट से दूसरा समझ में आता है, दूसरे तीसरा समझ में आता है, चार कॉन्सेप्ट पता होते हैं तो उनसे पांचवा समझ लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। The vaccine when hit the Indian market is dogged by controversy. हमने कहा जब मार्केट में, इंडियन मार्केट में वैक्सीन आई तो फिर विवादों में पड़ गई। डॉग जो होती है ना वर्ब भी होती है, वैसे तो डॉग नाउन होता है कुत्ता, ठीक है, लेकिन हम इसको एज अ वर्ब भी यूज करते हैं। जब हम इसे एज अ वर्ब यूज करते हैं तो इसका मतलब होता है टू कॉज ट्रबल्स, परेशानी क्रिएट कर देना किसी के लिए, मुसीबत में डाल देना। मान लो कोई वैक्सीन आई मार्केट में और मार्केट में उसको लेके कुछ र्यूमर फैल गया, ठीक है, तो वो परेशानी में पड़ गई। आंसर देखो, he is ready. सारे बच्चे एक बार इस क्वेश्चन को देखें, उसको छोड़ दो पहले, इधर आ जाओ। He is ready when they arrived. अब यहां देखो, he is ready main clause, when they arrived subordinate clause, ठीक है। सबऑर्डिनेट क्लॉज का कंजंक्शन कौन है? व्हेन है। अब तुम में से कितने बच्चे ये बात जानते हैं कि when, while, before, after, until, as soon as, as long as, ये कंजंक्शंस ऑफ टाइम होते हैं, लगभग सभी जानते होंगे कि ये जो हमने कंजंक्शंस लिखे हैं ना, when, while, before, after, until, as soon as, as long as, ये सब कंजंक्शंस ऑफ टाइम है। इनका जब हम यूज किसी सबऑर्डिनेट क्लॉज को बनाने के लिए करते हैं ना, तो वो सबऑर्डिनेट क्लॉज टाइम को रेफर कर रही होती है। तो ये जो हमने लिखा ना when they arrived, ये पूरी सबऑर्डिनेट क्लॉज एक टाइम को रिप्रेजेंट कर रही है। जैसे ध्यान से देखोगे तो पता चल जाएगा ये टाइम पास्ट है, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट टेंस लिख रखा है इस क्लॉज में। तो इसका मतलब ये क्लॉज जो है जिस टाइम को रेफर कर रही है वो टाइम पास्ट है। अब हमें ये सोचना है कि ये जो टाइम है पास्ट, ये किस एक्शन का टाइम है। तो ये मेन क्लॉज में लिखे गए एक्शन का टाइम है। ये जो मेन क्लॉज में हमने वर्ब लिखी ना इज, ठीक है, ये इसी का टाइम है। मुझे लगता है बातें तुम्हें समझ में आनी चाहिए, आ, लेकिन फिर भी मैं एक बार दोबारा बता देता हूँ, कई बार बच्चे हमारे सीधे साधे होते हैं, नहीं समझ पाते। हम्म। देखो, he is ready when they arrived, तो when they arrived एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है, he is ready main clause है। सबऑर्डिनेट क्लॉज का कंजंक्शन व्हेन है। हमने पढ़ा कि when, while, before, after, until, as soon as, as long as, in conjunctions के साथ लिखी गई सबऑर्डिनेट क्लॉजेस जो होती हैं वो टाइम को रेफर करती हैं, मतलब वो टाइम को रिप्रेजेंट करती हैं, ठीक। यहाँ पर हम देखें तो इस क्लॉज में हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस लिख रखा है, तो इसका मतलब ये जो क्लॉज है ये जिस टाइम को रिप्रेजेंट कर रही है वो टाइम पास्ट है। तो टाइम तो पास्ट हो गया, लेकिन वो फिर पास्ट टाइम है किस एक्शन का, तो वो एक्शन मेन क्लॉज में लिखा हुआ है is ready, ठीक है, इस एक्शन का वो पास्ट टाइम है। तो जब ये तुम्हें पता चल गया ये जो क्लॉज है ये पास्ट का टाइम है और ये टाइम इस एक्शन का है, तो ये एक्शन पास्ट में होना चाहिए था। Time decides the tense. आज हमने सबसे पहला पॉइंट क्या क्लियर किया था, टाइम डिसाइड्स द टेंस। तो अगर हम कभी भी, एक बच्चा कह रहा है he was ready क्यों नहीं आएगा, तो पुल के आगे चला गया बेटा, ठीक है, आएगा वही आएगा, वही लिखेंगे, पहले समझा के लिखा जाता है ना आंसर, बेवकूफ, आंसर नहीं बताया जाता, आंसर समझाया जाता है। आंसर समझाने की चीज होती है, बताने की नहीं होती है, ठीक है। अब यहां आ जाओ, when hit the Indian market, ठीक, तो ये जो व्हेन है ये देखो कंजंक्शन है, और ये व्हेन कंजंक्शन किसका होता है, टाइम का। तो ये जो हमने लिखा when the Indian, when hit the Indian market, तो ये पूरा है आपका टाइम क्लॉज, ये है टाइम। अब ये जो हमें पता करना है कि कौन सा टाइम है, तो वो पता चल जाएगा वर्ब के फॉर्म से हिट लिखा है। अब ये हिट जो होता है ना, तुम में से ज़्यादातर बच्चे जानते होंगे कि हिट की फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों फॉर्म हिट होती हैं, हिट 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 होते हैं, ठीक है। तो हमें ये पता लगाना है कि सबऑर्डिनेट क्लॉज जो है वो जिस टाइम को रिप्रेजेंट करे वो टाइम क्या है। अब जैसे यहाँ पे अराइव्ड लिखा था तो सेकंड फॉर्म लिखी थी, तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस की वर्ब हमने इस क्लॉज में लिख रखी थी, तो हमें पता है पास्ट इंडेफिनिट टेंस का मतलब पास्ट होता है, तो हम जान गए कि ये सबऑर्डिनेट क्लॉज जिस टाइम को रेफर कर रही है वो पास्ट है। यहाँ पर ये जो हिट हमने लिखा है हमें पता करना है ये टेंस कौन सा है। तो थर्ड फॉर्म होगी नहीं, क्योंकि थर्ड फॉर्म बिना हेल्पिंग वर्ब के नहीं आती। फर्स्ट फॉर्म हो नहीं सकती, क्योंकि अगर फर्स्ट फॉर्म होता तो हिट्स लिखा होता, ठीक है। ये है सेकेंड फॉर्म, सेकेंड फॉर्म का मतलब पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो ये हमने जो पूरी व्हेन के साथ क्लॉज लिखी है, ये क्लॉज जिस टाइम को रेफर कर रही है वो टाइम है पास्ट।
और ये टाइम है किस एक्शन का? ये टाइम है इस एक्शन का, जो मेन क्लॉज में लिखा गया एक्शन है। अगर ये टाइम पास्ट है और इस एक्शन का टाइम है तो ये एक्शन भी पास्ट में लिखना चाहिए, पास्ट इंडेफिनिट टेंस, तो वॉज आ जाएगा। अब देखो ध्यान से देखना कितना आसान है। यहाँ पर मुझे लगता है ज़्यादातर बच्चे बात अपने आप समझ गए थे, भले मैंने ना समझाई हो कि इसकी जगह वॉज आएगा। वो भले उन्हें ना पता हो कि वॉज क्यों लिख दिया, लेकिन ये पता था कि वॉज आएगा। अब सेम क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन मतलब एक ही कॉन्सेप्ट है, लेकिन यहाँ पे बच्चा जाके पता नहीं क्यों घूम जाता है। तो ये अपना ध्यान रख लो ना कि व्हेन के साथ लिखे गए क्लॉजेज होती हैं वो सबऑर्डिनेट क्लॉजेज होती हैं जो मेन क्लॉज में लिखे गए एक्शन का टाइम रिप्रेजेंट करती हैं। तो जब हम जान गए कि सबऑर्डिनेट क्लॉज में हमने पास्ट इंडेफिनिट टेंस लिख रखा है तो इसका मतलब टाइम पास्ट हो गया, जिस एक्शन का ये टाइम है वो एक्शन भी पास्ट का हो जाएगा, तो उसको पास्ट इंडेफिनिट टेंस में लिखो। तो जैसे यहाँ पास्ट इंडेफिनिट लिखा वैसे यहाँ लिख दो, बस खत्म। चलो नेक्स्ट पे जाओ।
ये भी इसमें थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है।
किसमें?
प्रेजेंट परफेक्ट में और पास्ट में।
पास्ट इंडेफिनिट में।
हाँ पास्ट में हाँ
हाँ है दो चार अच्छे क्वेश्चन है आगे इसमें।
मतलब इसमें भी अभी पुट कर सकते थे
हाँ
प्रेजेंट परफेक्ट इस वाले क्वेश्चन
इसमें नहीं, इसमें कर सकते थे। I wish I was the principal of my school. अब कोई पर्सन कह रहा है कि काश मैं अपने स्कूल का प्रिंसिपल होता। यहाँ देखो सारे बच्चे एक बार आंसर बताएँगे जो मैं पूछ रहा हूँ। मान लो यहाँ पे I wish नहीं लिखा, थोड़े समय के लिए मान लो कि I wish लिखा नहीं है, और ये इंपॉर्टेंट ऐसा गलती से लिख गया, सारी स्लाइड्स पे आ गया, ये इंप्रूवमेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, <laughs> इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो बहुत है। चलो बताओ भैया, अगर मान लो I wish ना लिखा तो क्या करोगे? अरे अगर I wish जो है वो ना लिखा हो तो क्या करोगे? I was the principal of my school, I had been the principal of my school, I am the principal of my school, इन चारों में से कौन सा ऑप्शन आंसर होगा? अगर I wish ना लिखा हो, मैं तब की बात कर रहा हूँ बच्चों, अगर I wish ना लिखा हो तब पता हम क्या करेंगे? अगर I wish नहीं लिखा होगा तो या तो, तो या तो ये सही होगा या फिर वो जो लिखा है वही सही होगा। मान लो कोई पर्सन था अपने टाइम में, प्रिंसिपल था अपने स्कूल में, मतलब प्रिंसिपल का मतलब वो असिस्टेंट टीचर नहीं था, चपरासी नहीं था, प्रिंसिपल था, ठीक है, तो ये बता सकता है I was the principal. अगर अभी भी है तो एम भी लिख सकता है। तो अगर वहाँ पे I wish ना लिखा हो तो इन दोनों में से कोई सा भी लिख सकता है, लेकिन यहाँ पे I wish लिखा हुआ है। अब जब I wish लिख दोगे तो इसका मतलब ये सिचुएशन इमेजिनरी है, ये प्रिंसिपल है नहीं लेकिन इमेजिन कर रहा है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या लिखें, तो देखो I wish you वेंट या हैड गॉन there. अभी जो मैं बताने जा रहा हूं मुझे नहीं पता तुम में से कितने बच्चे बात जानते हैं, लेकिन अगर नहीं पहले से जानते हो किसी कारण से तो आप जरा ध्यान देना। ये तो सबको पता है कि अगर हम I wish लिख देते हैं तो जिस स्टेटमेंट के साथ हम I wish लिख देते हैं वो स्टेटमेंट फैक्ट नहीं होता, ठीक है, वो स्टेटमेंट एक इमेजिनेशन हो जाता है कि स्पीकर ऐसा इमेजिन कर रहा है, इसका मतलब वो ट्रू नहीं है। तो उसमें हम वर्ब की सेकेंड फॉर्म लिखते हैं। ये जो वर्ब की सेकेंड फॉर्म हम लिखते हैं ना, ये प्रेजेंट का इमेजिनेशन होती है, और यहाँ पे अंडरस्टूड मीनिंग हो जाता है ये but I am not, I wish you went there but you don't. ये या तो प्रेजेंट का या फ्यूचर का इमेजिनेशन हो जाती है। I wish you went there, मैं चाहता हूँ तुम वहाँ जाओ, बट you don't या बट you won't, लेकिन तुम वहाँ जाते ही नहीं हो या तुम वहाँ जाओगे नहीं, मतलब ये इमेजिनेशन है प्रेजेंट का या फ्यूचर का। लेकिन अगर मान लो हम कभी पास्ट की सिचुएशन को इमेजिन करें कि I wish you had gone there, काश तुम वहाँ गए होते, ठीक है, तो हम लिख देते हैं had plus third form, understood meaning हो जाता है बट you didn't, लेकिन तुम गए नहीं, ठीक। तो जो बच्चे ये ध्यान करे बैठे हैं कि I wish के साथ में वर्ब की सेकेंड फॉर्म आती है, वो ये सीख लें कि हैड प्लस थर्ड फॉर्म भी आ सकती है। वो डिपेंड करता है कि आप प्रेजेंट या फ्यूचर को इमेजिन कर रहे हो या पास्ट को इमेजिन कर रहे हो। अगर आप प्रेजेंट या फ्यूचर की कोई सिचुएशन इमेजिन कर रहे हो तो वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखिए, अगर आप पास्ट में हो चुकी किसी घटना को इमेजिन कर रहे हो तो हैड प्लस थर्ड फॉर्म लिखिए। तो कुल मिला के एक चीज़ हो गई, ये जो हमने वॉज लिखा है गलत है, ठीक, इमेजिनेशन के लिए वर यूज होता है, वॉज यूज होता नहीं है, तो वो तो जो है गलत है ही है, एम भी गलत है ही है। अब या तो हम हैड बीन लिखें या वर लिखें, क्या लिखें पता है क्या? अगर वर नहीं दे रखा होता तो हम हैड बीन लिख देते, हैड बीन नहीं दे रखा होता तो हम वर लिख देते। अब ऐसी सिचुएशन जो आपको चॉइस करने को आए तो मैं आपको बताता हूँ, हमेशा डिफॉल्ट रिपोर्टिंग टाइम प्रेजेंट माना करो, ठीक है, और जब तक पास्ट का मेंशन ना हो तब तक उसको प्रेजेंट का ही इमेजिनेशन भी मान लिया करो, ठीक है। तो उस केस में हम प्रेफर करेंगे वर को, लेकिन हम ना इसको कैंसिल नहीं कर रहे हैं, बस हम इसको ऑप्ट नहीं करेंगे। तो अच्छा, एक SSC में एक और भी चीज़ है, SSC में आपने नोटिस किया होगा, एक मतलब हमने तो ध्यान ही दिया, SSC के एग्जाम्स में एक और भी पैटर्न काम करता है, हालांकि उसका कोई लॉजिक नहीं है, बट पता नहीं ये लोग कभी हो सकता है बाद में सही भी कर दें। कोई एक हमसे क्वेश्चन पूछा गया सेंटेंस इंप्रूवमेंट का, ठीक है, और वो जो क्वेश्चन है सेंटेंस इंप्रूवमेंट का वो सही लिखा हुआ है, ठीक है, अगर मतलब उसमें कोई हम करेक्शन ना भी करें तो वो सही है। फिर उसके हमें चार ऑप्शन दिए गए, चार के एक्चुअल में तीन ऑप्शन दिए गए, चौथा ऑप्शन तो नो इंप्रूवमेंट ही होता है। तो तीन ऑप्शन दिए गए, उन तीन ऑप्शन में से कोई एक ऐसा ऑप्शन भी है जो आंसर हो सकता है।
आते हैं ऐसे क्वेश्चन कई बार पेपर में। तो SSC के एग्जाम्स में तुम लोगों ने देखा होगा कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि हमें एक सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन दिया गया, वो जो सेंटेंस इंप्रूवमेंट के लिए हमें सेंटेंस दिया गया वो सही है, उसमें कोई अगर हम इंप्रूवमेंट ना करें वो तब भी सही है। लेकिन जो हमें चार ऑप्शन दिए गए या सॉरी तीन ऑप्शन दिए गए, उन तीन ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन भी ऐसा है कि जिसको अगर हम यूज कर दें तो भी सही रहेगा। तो अब हम क्या ठीक करें, नो इंप्रूवमेंट या वो जो ऑप्शन सही कर रहा है उसे, तो जो ऑप्शन सही कर रहा है उसे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो यही बात आप यहाँ पे ध्यान रख लो कि जो पहले दे दिया गया ना उसको सही मान लो, वर दे दिया गया और ये सही हो सकता है तो इसी को सही मान लो, अगले पे जाओ मत, खत्म हो गया। चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट हमने लिखा Lucy has already cut the cake when we reach the party hall. जल्दी से, जैसे हमने लिखा Lucy has already cut the cake when we reach the party hall. अब यहाँ देखो, यहाँ सारे बच्चे ध्यान से देखना, अगर ये सेंटेंस केवल इतना हो तो ये सही है, Lucy has already cut the cake. मान लो कोई लोग आए कि भाई चलो लूसी को बुलाओ केक कटवाते हैं, ठीक है, टाइम हो गया केक काटने का, तो किसी ने कहा भाई केक तो कट गया पहले ही, तुम लेट आए हो, ठीक है, तो वो ये कह देगा Lucy has already cut the cake. अगर ये काम हो चुका है प्रेजेंट में ये बात बतानी है किसी को तो ये सही है, लेकिन यहाँ पे ध्यान से देखो टाइम लिखा हुआ है when we reach the party, जब हम पहुँचे पार्टी हॉल में तब। तो अभी हमने पढ़ा था ना व्हेन के साथ लिखी गई क्लॉजेज जो होती हैं वो सबॉर्डिनेट क्लॉजेज टाइम को रेफर करती हैं, और ये टाइम देखो पास्ट है, रीच जो हमने लिखा है ये पास्ट टेंस की वर्ब है, तो इसका मतलब when clause में जो हमने टाइम लिखा है वो, या when clause जिस टाइम को रिप्रेजेंट कर रही है वो टाइम पास्ट है। अगर ये टाइम पास्ट है तो जिस टेंस का ये टाइम है वो टेंस भी पास्ट हो जाएगा, पास्ट हो जाएगा तो उसको पास्ट परफेक्ट में लिखो हैड। अब मैं यहाँ पे एक चीज जानना चाहता हूँ तुम लोगों से, जैसे हमने यहाँ पर हैज की जगह हैड लिख के सही कर लिया, क्या अगर हम हैज को हटा देते और केवल कट लिखा रहने देते और हम उस कट को वर्ब की सेकेंड फॉर्म मानते पास्ट इंडेफिनिट टेंस, तो सही होता है या नहीं? अगर मान लो, ठीक है, हम हैज को केवल रिमूव कर देते, ठीक है, हैड नहीं लिखते उसकी जगह कट लिखा रहने देते, कट पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, तो क्या सही मानते हैं? नहीं, नहीं मानते, ऑलरेडी की वजह से। ऑलरेडी का मतलब बाय now या बाय then. ऑलरेडी का यूज हम तब करते हैं जब हमें किसी टाइम से पहले हो गए काम को रेफर करना हो, ठीक है। तो जब भी ऑलरेडी लिखा होता है तो वहां पे परफेक्ट टेंसेस को ही लिखा करो, तो इसीलिए हमने ये जो हैज है ना इसकी जगह पे हैड लिखा, नहीं तो अगर हम हैज हटा के कट लिख देते तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस बन जाता, लेकिन ऑलरेडी की वजह से वो पास्ट ऑफ पास्ट होना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी ये शो करता है कि ये काम किसी दूसरे काम के मुकाबले पहले हो गया। तो पास्ट में अगर एक कोई काम किसी दूसरे काम से पहले हो गया तो उसको पास्ट परफेक्ट में लिखना पड़ता है। अब देखो पास्ट में ये लोग पार्टी हॉल में पहुंचे तो ये पास्ट में पहुंचे, लेकिन क-, केक, केक उससे पहले कट गया, ऑलरेडी से यही पता चल रहा है ना कि वो काम इनके आने से पहले हो गया, तो ये पहुंचे पास्ट में, लेकिन केक कट गया उससे भी पास्ट में, तो वो केक का कटना पास्ट ऑफ पास्ट हो गया, पास्ट ऑफ पास्ट हो गया तो उसे पास्ट परफेक्ट टेंस में लिखना है, ठीक है, तो वो हमारा ऑप्शन हो गया।
तो यहाँ पे कहाँ दे रखा है हमने, हैड ऑलरेडी कट, ये रहा। नेक्स्ट देखो, this custom has come down, has down लिख दिया केवल, ओह, इसको बच्चे ना क्वेश्चन को पहले मैं थोड़ा सा सही कर देता हूँ। यहाँ पे कम भी लिखा है, हैज कम डाउन। चलो अब आंसर बताओ, this custom has come down since time immemorial, this custom has come down since time immemorial. मैं चाहता हूँ इसका आंसर तुम लोग भी थोड़ा सा सोच के बताओ एक बार, एक्सप्लेन तो मुझे ही करना है I know, but एक बार तुम लोग क्या कर सकते हो इसमें। देखो ये कम लिखा हुआ है, मतलब मान लेना कम लिखा हुआ है, this custom has come down since time immemorial
since के बाद कई जगह टाइम मेमोरियल सही दिया है, कई जगह।
दिया होगा लेकिन सही होता नहीं है। देखो जो बच्चे टेंस में मिस्टेक ढूंढ रहे हैं ना वो जरा इधर आ जाएं। जैसे हमें पता है कि हम फॉर और सिंस का यूज करते हैं, ठीक है, फॉर और सिंस का यूज करते हैं टाइम के पॉइंट और ड्यूरेशन के लिए, ड्यूरेशन के लिए और पॉइंट के लिए। पॉइंट और ड्यूरेशन का मतलब क्या है, इसे आप ऐसे समझें। मान लो ये एक टाइम लाइन है, ठीक है, टाइम तो अनंत है, we consider time, जो हमारा मतलब अपना कॉन्सेप्ट है टाइम का, जिस तरीके से हम टाइम को, मतलब टाइम के एक्चुअल में किसी को नहीं पता, टाइम कोई फिजिकल चीज़ तो है नहीं। जैसे यहाँ पे चेयर है, कंप्यूटर है, दीवार है, मैं हूँ, तुम हो, पेन है, कपड़े हैं, ये सब फिजिकली एग्जिस्ट करता है, ठीक है। टाइम ऐसी कोई चीज़ तो है नहीं, वो एक हमारा कॉन्सेप्ट है, मतलब एक हमने मान रखा है कि ये जो घटनाएं हैं इनको रिलेट करने के लिए हमने उसको माना है। तो अगर वो है तो वो अनंत है, जब से सारी चीज़ें हैं और जब तक रहेंगी तब तक वो रहेगा, ठीक है। लेकिन जब हम अपने फिजिकल वर्ल्ड में आम बोलचाल की भाषा में जब टाइम का, अ, मतलब टाइम वर्ड का यूज़ करते हैं तो वहाँ पे टाइम से मतलब क्या होता है? टाइम से मतलब ये होता है कि जो एक अनंत लाइन है जिसको हम समय कहते हैं, ये जो प्रवाह है पूरा, ठीक है, घटनाओं का, इसी को टाइम कहा जा रहा है। इस पे कुछ इवेंट, कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है, और कुछ उन पॉइंट्स के बीच की ड्यूरेशन है, जैसे ये ए है, ये बी है, ये दोनों पॉइंट हो गए और बी, फिर इन दोनों ए और बी पॉइंट्स के बीच में जो ड्यूरेशन है, जो इंटरवल है, जो गैप है, ठीक है, ए बी। तो हमारे लिए टाइम का मतलब ये है, टाइम का मतलब या तो पॉइंट्स या पॉइंट्स के बीच का जो गैप है, ड्यूरेशन वो। अगर हम कभी इस ड्यूरेशन को रेफर करेंगे तो हम प्रेपोजिशन लिखेंगे फॉर, अगर कभी हम इन पॉइंट्स को रेफर करेंगे तो हम प्रेपोजिशन लिखेंगे सिंस।
तो सिंस लिखकर हम ये बताते हैं कि there is some point कि ये दिन, ये महीना, ये आवर, ये मिनट, सिंस के थ्रू और फॉर के थ्रू ड्यूरेशन। अब यहाँ पे देखो, ये जो टाइम इमेमोरियल हमने लिखा है, टाइम एक्सप्रेशन, टाइम इमेमोरियल, ये क्या है? ये पॉइंट है, ड्यूरेशन है। Can we locate it on timeline? क्या हम, जैसे मान लो जनवरी 2021 की हम बात करें तो जनवरी 2021 इस टाइमलाइन पे कहीं ना कहीं पे होगा पॉइंट, हम उसे पॉइंट कर सकते हैं कि हाँ भाई ये ज-, दो, जनवरी 2021 है यहाँ से, ठीक है। यहाँ हम लिख दें सुबह 5 बजे से, तो सुबह 5 बजे को हम टाइमलाइन पे पॉइंट कर सकते हैं, पिन पॉइंट कर सकते हैं कि हाँ भाई ये है सुबह 5 बजे वाला टाइम, यहाँ से लेकर अब तक। क्या हम टाइम इमेमोरियल को टाइमलाइन पर पिन पॉइंट कर सकते हैं? आंसर है नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि टाइम इमेमोरियल का मतलब है the time that is beyond our memory, आपकी मतलब मेमोरी से परे का टाइम। जब मेमोरी से परे का ही है तो आप उसको मंथ्स में, आवर्स में, मिनट्स में पिन पॉइंट नहीं कर सकते, ठीक है। So it is not a definite point, ये कोई डेफिनेट पॉइंट भी नहीं है, पहली चीज़। ड्यूरेशन तो है ही नहीं, क्योंकि ड्यूरेशन वाले जो टाइम एक्सप्रेशन होते हैं वो how long का रिप्लाई होते हैं, ये तो सारे बच्चों को पता ही होगा ना। मैं देखो यहाँ लिख भी देता हूँ, ड्यूरेशन का मतलब रिप्लाई ऑफ how long, ठीक है, पॉइंट का मतलब रिप्लाई ऑफ when. तो जो टाइम एक्सप्रेशंस पॉइंट को रिप्रेजेंट करते हैं वो व्हेन का रिप्लाई होते हैं, और जो ड्यूरेशन को रिप्रेजेंट करते हैं वो how long का रिप्लाई होते हैं। टाइम इमेमोरियल इनमें से एक का भी नहीं है, ना वो कोई डेडिकेटेड ड्यूरेशन है, ना वो कोई डेडिकेटेड पॉइंट्स है। तो इसके साथ में ना सिंस या फॉर कुछ मत लिखा करो, इसके साथ लिखा करो फ्रॉम। अच्छी बात यह है कि कुछ बच्चों का आंसर भी यही था, कुछ बच्चों ने कमेंट किया तो उनका यही आंसर था, मतलब बच्चे तैयारी कर रहे हैं, पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, ये अच्छी बात है। नेक्स्ट आ जाए तो आंसर हो गया फ्रॉम टाइम इमेमोरियल। अच्छा, फिर कई बच्चों का मसला ये रहता है कि उन्होंने देखा अरे न्यूज़पेपर में तो फ्रॉम लिखा था टाइम इमेमोरियल के साथ में, ठीक है, कोई उन्होंने मूवी देखी, कोई उन्होंने सीरियल देखा, कोई उन्होंने कहानियों की किताब पढ़ी, उसमें फ्रॉम लिखा हुआ था। तो मैं आपको बता देता हूँ कि लैंग्वेज को आप दो तरीके से कैटेगराइज कर सकते हो। जो लैंग्वेज यूजर्स हैं आप इनको ना दो बेसिक तरीके से कैटेगराइज कर सकते हो, एक फंक्शनल लैंग्वेज यूजर्स और एक फॉर्मल लैंग्वेज यूजर्स। एक लोग किस तरीके से भाषा बोल रहे हैं, पढ़ रहे हैं, अखबारों में क्या आ रहा है, न्यूज़ में क्या बोला जा रहा है, वो फंक्शनल लैंग्वेज यूजर्स हैं, ठीक है। लेकिन एक है फॉर्मल लैंग्वेज यूजर्स, जो स्कूल्स में पढ़ाए जाते हैं, कॉलेजेस में पढ़ाए जाते हैं, लैंग्वेज जब आप सीखते हो तो वहाँ पे आपको पढ़ाए जाते हैं स्टैंडर्ड इंग्लिश जिसे हम कहते हैं, ठीक है। आपके जो क्वेश्चन पेपर्स में क्वेश्चंस होते हैं उनको करेक्ट करने के लिए आपको स्टैंडर्ड यूजेस ऑफ लैंग्वेज जो होते हैं वो जानने होते हैं और उनको अप्लाई करना होता है। मूवी में कोई क्या बोलता है ये देखकर पेपर में सही नहीं किया जाता, समझे। न्यूज़पेपर में किसी ने क्या लिखा है तो ये देखकर क्वेश्चन पेपर में आंसर नहीं चेंज किए जाते, क्योंकि वो लैंग्वेज जो है वो नॉ मतलब उसमें उसके लिए हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि वो स्टैंडर्ड लैंग्वेज फॉर्म ही होनी चाहिए।
तो न्यूज़पेपर की लैंग्वेज, मूवीज़ की लैंग्वेज, सीरियल्स की लैंग्वेज, वो फंक्शनल लैंग्वेज यूजेज है, ठीक है। कुछ बच्चे उनको बड़ा सीरियसली ले जाते हैं कि हमने तो नेट पे पढ़ा था, वहाँ लिखा था। अरे भैया, नेट पे हमारे तुम्हारे जैसे लोग बैठे हुए हैं ना, वही तो लिख रहे हैं, वही तो नेट पे दिख रहा है। नेट अपने आप तो कोई ईश्वर तो है नहीं, नेट तो खुद तो कोई चीज़ है नहीं कि जो अपने आप सही सही चीज़ें दिखाता है वहाँ पे। नेट पे तो किसी ने भी दुनिया में बैठा किसी भी लेवल के आदमी ने कुछ भी लिख दिया वो आपको मिल जाता है। किसी ने भी अपना ब्लॉग बना रखा, वेबसाइट बना रखी है, चैनल बना रखा, ठीक है। तो वो लोग कितना समझदार हैं, किस लेवल के हैं, तो डिपेंड करता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Next question, they were having a birthday party at home next week. They were having a birthday party at the home next week. Answer करो इसे। सीधा साधा बच्चा होता है ना, वो सोचता है नेट पे लिखा, गूगल पे लिखा तो सच ही होगा। उसे नहीं पता गूगल पे तुम्हारे जैसे पीछे बैठे लोग हैं, वही लिख देते हैं। अरे आंसर किया हुआ तुम लोगों ने? चलो यहां देखो लिखा they were having a birthday party at home next week. अगर मान लो, मान लो ये सेंटेंस केवल इतना हो, बताओ सही है करोगे या गलत करोगे? मतलब इतना हो, छोड़ो, मैं एक काम करता हूँ, मान लो इस सेंटेंस में ये लिखा ही नहीं नेक्स्ट वीक, ऐसे मान लो। अब बताओ कौन सा ऑप्शन टिक करोगे, ए बी सी डी। अगर इसमें एट होम के बाद में जो हमने नेक्स्ट वीक लिखा वो ना लिखा हो, हम हटा दें उसे नेक्स्ट वीक को, नहीं है नेक्स्ट वीक, अब क्या करोगे? सही हो जाएगा फिर तो। अगर मान लो हम नेक्स्ट वीक ना लिखें तो सही मान लो, we were having a birthday party at home, हम घर पे बर्थडे पार्टी मना रहे थे। किसी ने पूछा भाई तुम्हारे घर से कल बड़ा शोर आ रहा था, क्या कर रहे थे तुम लोग? तो उसने कह दिया we were having a birthday party, हमारे घर पे बर्थडे पार्टी चल रही थी, डांस म्यूजिक, ठीक है, तो सही हो जाएगा। वी आर कर दो, we are having a birthday party at home, हम तो अपने घर में, मान लो पड़ोसी आ गया, उसने पूछा भाई बड़ा आपके घर से शोरगुल हो रहा है, क्या कर रहे हो तुम लोग? हमने कहा भाई पार्टी मना रहे हैं, आ जाओ तुम भी, ठीक। तो आप आर हैविंग लिख दो, वर हैविंग लिख दो, पास्ट इंडेफिनिट लिख दो, पास्ट कॉन्टिन्यूस लिख दो, फ्यूचर लिख दो, जो चाहे लिख दो, नेक्स्ट वीक ना लिखा हो तो। लेकिन अभी क्या है, यहाँ तो नेक्स्ट वीक लिखा हुआ है। अब दिमाग यूज करना पड़ेगा कि नेक्स्ट वीक जो टाइम है ये फ्यूचर है, लेकिन जो हमने टेंस लिखा वो पास्ट है, तो, तो गलत हो गया, तो इसको सही करना है। अब सही करने के लिए इसको फ्यूचर ही बनाना पड़ेगा, क्योंकि टाइम डिसाइड द टेंस। अगर टाइम फ्यूचर का है, पास्ट का है, तो टेंस फिर, सॉरी, टाइम फ्यूचर का है तो टेंस आपका फ्यूचर ही होना चाहिए। तो ये जो हमने वर हैविंग लिख रखा है तो फ्यूचर है नहीं, तो ये गलत है। सही करो, कैसे करोगे? विल बी हैविंग लिख दो, विल हैव लिख दो, और नहीं तो मैं एक तरीका बताता हूँ।
सही है गलत? अगर हम वर की जगह आर लिख दें, we are having a party at our home next week, तो सही है गलत? जल्दी से कमेंट करके बताना। सही। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंसेस जो होते हैं और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंसेस जो होते हैं उनका यूज हम फ्यूचर एक्शंस के लिए भी करते हैं, सबको पता होगा। अगर फ्यूचर का कोई शेड्यूल्ड एक्शन है, कोई ऐसा शेड्यूल्ड एक्शन है, इवेंट है जो फ्यूचर में होना है, पहले से वो शेड्यूल हो चुका है, प्लान हो चुका है, तो हम उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस दोनों में से किसी भी टेंस में लिख सकते हैं। ठीक। अगर वो इवेंट जो शेड्यूल किया गया है वो रेगुलरली उसी शेड्यूल को फॉलो करता है, मतलब वो बार-बार उस शेड्यूल को फॉलो करेगा, तो हम उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिख देते हैं। लेकिन अगर वो केवल वन टाइम के लिए शेड्यूल किया गया है, दोबारा या तो होगा नहीं या होगा तो नया शेड्यूल बनेगा, तो हम उसको प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में लिख देते हैं। बर्थडे पार्टी घर पे मनाना किस तरीके का शेड्यूल होगा, वन टाइम शेड्यूल या फ्रीक्वेंट शेड्यूल? One time. भाई इस बार घर पे मना रहे हो, अगली बार ना मनाए, हो सकता है अगली बार कहीं होटल में या कहीं रेस्टोरेंट में, कहीं कहीं और मनाए, ठीक है। तो ये वन टाइम शेड्यूल्ड एक्शन है, फ्यूचर में होगा। हालाँकि आप इसको प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में लिख दो, they are having, we are having a birthday party या they are having a birthday party at home, सही है, ठीक है। तो ये कुल मिला के सही है। नेक्स्ट पे आ जाओ। He and his friends have been watch the Oscar nominated film thrice. जल्दी से बेटा बताओ इस क्वेश्चन का आंसर। देखो यहाँ पे देखना, he and his friends have been watch the Oscar nominated film thrice. तो यहाँ पर ये जो हमने have been watch लिखा ना, ये टेंस है। आप पता नहीं तुम लोग पहचान पाए या नहीं पहचान पाए, लेकिन ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। बस दिक्कत ये है कि पैसिव वॉइस में है ना, ये जो हमने लिखा है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, पैसिव वॉइस में। आसान तरीके से बता दूँ या टेढ़े तरीके से बता दूँ? मुझे समझाने के ना कई तरीके आते हैं एक ही बात को समझाने कहने के। I can explain it in a easy way, in an easy way और माई वे। कौन सा तरीका चाहते हो, किस तरीके से समझा दूँ, वैसे समझा देता हूँ।
रिजल्ट है सर इम्परफेक्ट।
इनसे भी पूछ लेता हूँ, पढ़ना तो इन्हें है, सीखना तो इन्हें है। चलो बताओ, मैं ऑप्शन दे रहा हूँ, इजी वे और माई वे। मैं अपने तरीके से समझाऊं इस क्वेश्चन को या आसान तरीके से समझाऊं?
आसान टेढ़ा।
टेढ़ा इजी your way
नहीं, टेढ़ा तो मैं खैर नहीं कहूँगा, नेगेटिव वर्ड है। तुम लोग कुछ बच्चे जो पहले से जानते समझते हैं मेरी अप्रोच को, वो तो खैर ठीक है। सीधा साधा बच्चा भोला वाला होता है ना, वो सीखने से पहले डिमोटिवेट हो जाता है। मैं नहीं चाहता बेचारा डिमोटिवेट हो जाए, उसकी हिम्मत बनी रहे, तो इसीलिए मैंने टेढ़ा ना लिख के माई लिख दिया, माई वे
कोई कह रहा हाईवे
हाईवे पे। <laughs> देखो कैसे भी समझ लो, आंसर तो वही आना है, मतलब तरीके दोनों के समझने में से कुछ भी हो सकते हैं। यहाँ देखिए, मैं पहले आसान वाले तरीके से समझा देता हूँ। आसान तरीका क्या कहता है, ये जो हमने हैव बीन वॉच्ड मूवी लिखी है, ये जो हैव बीन वॉच्ड हमने वर्ब लिखी है, ठीक है, ये वर्ब है हमारी पैसिव वॉइस में। सबसे पहले अगर कोई बच्चा हमारा सीधा साधा ये रह गया जो जान ना पाया हो कि पैसिव क्यों कहा जा रहा है इसे, तो मैं बता देता हूँ। कोई भी वर्ब की थर्ड फॉर्म से पहले अगर बी की फॉर्म लिखी है तो वो वर्ब पैसिव ही होती है, ठीक है बच्चे। किसी भी वर्ब की थर्ड फॉर्म से पहले अगर बी की फॉर्म लिखी हो तो वर्ब पैसिव होती है। अब जैसे वॉच से पहले हमने बीन लिख रखा है, हालाँकि हैव भी लिख रखा है लेकिन बीन भी लिख रखा है। अगर बीन नहीं लिख रखा होता तो ये प्रेजे-, अ, ये होता है एक्टिव। बीन जो है वो बी की फॉर्म है, थर्ड फॉर्म से पहले अगर हमने बी की फॉर्म लिख रखी है तो पैसिव है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का पैसिव वर्ब है, ठीक है। अब पैसिव वर्ब्स हम तब यूज करते हैं जब हमारा सब्जेक्ट नहीं कोई और डूअर हो, लेकिन अगर सब्जेक्टिव डूअर हो तो वर्ब एक्टिव लिखते हैं, ठीक। तो यहाँ पे ध्यान से देखो सब्जेक्ट कौन है, ही एंड हिज फ्रेंड्स। तो जो ही और हिज फ्रेंड्स हैं, इन्होंने मूवी देखी होगी या इनको किसी ने देखा होगा। अगर इन्होंने मूवी देखी है तो वर्ब एक्टिव होनी चाहिए, अगर सब्जेक्ट डूअर है तो। अगर इनको किसी ने देखा है तो वर्ब पैसिव होनी चाहिए, जो कि ऑलरेडी है। जब सेंटेंस पढ़ोगे तो पता चलेगा इन्होंने किसी को देखा है, मूवी को इन्होंने देखा है, इनको किसी ने नहीं देखा, ठीक है। तो सब्जेक्ट जो है वो डूअर है, तो ये वर्ब हमारी एक्टिव होनी चाहिए थी। एक्टिव होनी चाहिए थी तो हमने बीन हटा दिया, ठीक है, और वर्ब एक्टिव हो गई, क्योंकि बीन लिखने की वजह से तो पैसिव बन रही थी, तो बीन हटा दो, एक्टिव हो गई। ये तो हो गया इजी वे, ये मतलब इस बात को समझने का आसान तरीका था, ठीक है। अब मैं अपने तरीके से समझा देता हूँ, ठीक। जिनको, जिनको समझ में आ जाए ठीक है, जिनको नहीं समझ में आए वो ज़्यादा रिस्क ना ले, मतलब अपने सर पे जोखिम, अ, मतलब ज़्यादा सर पे बोझ मत लेना, क्योंकि बात तो तुम्हें समझ में आई गई है। अब मेरा तरीका देखो, सारे बच्चे बताएँगे, समझ में ना आए वो एक अलग बात है, लेकिन बताना सबका। जब हम कभी किसी वर्ब को एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं, मान लो कोई वर्ब है एक्टिव वॉइस में लिखी है, तो जब हम उसको एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं तो हमें क्या करना होता है, एक्टिव वर्ब का जो सब्जेक्ट होता है उसको ऑब्जेक्ट बनाना होता है, या जो एक्टिव वर्ब का ऑब्जेक्ट है उसको पैसिव वर्ब का सब्जेक्ट बनाना होता है। मतलब इन दोनों में से हमें कौन सा काम करना होता है, पहला, दूसरा या दोनों? ठीक है, जल्दी से बताओ। जब हम किसी वर्ब को एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं तो हमें क्या करना होता है? जो पहला काम है सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाना, ये करना पड़ता है, या जो दूसरा काम है ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना वो करना पड़ता है, या दोनों ही काम करने पड़ते हैं, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना पड़ता है। जल्दी से बताओ, जल्दी से कमेंट करके। हरिओम। बच्चे पसंद करते हैं क्या अपने इंग्लिश? इनको इंग्लिश पढ़ना पसंद है क्या?
दोनों तरीके।
वो तो लल्लू तो है ही खैर। इंग्लिश में ना बच्चों की शुरुआत में इनके साथ खेल हो जाता है। शुरुआत में जो, शुरुआत में जो टीचर्स मिलते हैं ना वो ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं होते हैं, बच्चा सीरियस नहीं होता और उसको पता नहीं होता। इस डर को अगर अभी दूर कर लो तो कर लो, नहीं तो फिर आगे डर डोमिनेट कर लेगा तुम्हें। अब जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ कि तुम में से ज़्यादातर बच्चे जो हैं उनका कहना है कि दोनों काम करते हैं। हालाँकि इट इज़ नॉट सरप्राइजिंग, ये जो तुम्हारा आंसर है कि दोनों चेंज करने होते हैं सरप्राइजिंग नहीं है, क्योंकि तुमसे मुझे उम्मीद अभी इतनी ही है। बट आगे मैं चाहता हूँ कि चीज़ें सुधार होंगी, मतलब अभी तो मैं तुमसे ज़्यादा उम्मीद नहीं करता। अरे बेवकूफ़ों, केवल ये काम होता है किसी भी वर्ब को एक्टिव से पैसिव बनाने पे जो उसका ऑब्जेक्ट होता है वही सब्जेक्ट बनता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं बनता। ठीक है, ये काम करना होता है, ये नहीं करना होता है। यहां देखो, he ate the mango, the mango was eaten by him. अकल नहीं यूज करते ना बच्चे। देखो, ही सब्जेक्ट है एक्टिव में, एट वर्ब है, मैंगो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, तो ये तो हो गया एक्टिव स्ट्रक्चर। अब यहां जाओ, वॉज ईटन वर्ब है पैसिव में, मैंगो इसका सब्जेक्ट है, जो एक्टिव में ऑब्जेक्ट था वो अब सब्जेक्ट है। हिम जो है ये ऑब्जेक्ट तो है लेकिन ये वर्ब का नहीं, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, और इसको लिखना यहाँ पे मैंडेटरी नहीं होता। पैसिव में जो डूअर होता है वो मैंडेटरी नहीं होता, उसको आप हटा भी दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, द मैंगो वाज ईटन सही हो जाएगा। तो हमने जो ऑब्जेक्ट था उसको तो सब्जेक्ट बना दिया, लेकिन सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट नहीं बनाया। जब हम किसी एक अपने दिमाग से बात सोचो, मान लो तुम एक्टिव से पैसिव बनाते समय सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट चेंज कर दोगे तब तो फिर मीनिंग ही अनर्थ हो जाएगा।
हमने कहा राम ने आम खाया और पैसिव बना के लिख दें आम ने राम खाया, तो ये बकवास नहीं हो गई, ठीक है। तो इतनी तो अकल अपने आप ही यूज कर लिया करो कि अगर हम सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को चेंज कर देंगे तब तो फिर बेतुका मीनिंग बन जाएगा, ठीक है। और इतना तो सारे बच्चों को भी पता होता है कि जब हम एक्टिव पैसिव चेंज करते हैं तो हमें टेंस और मीनिंग नहीं चेंज करना होता है। मान लो कोई भी वर्ब है, अगर हम उसका वॉइस चेंज कर रहे हैं, नरेशन में चेंज करने होते हैं, हालाँकि हमेशा वहाँ भी नहीं चेंज करने होते हैं, लेकिन नरेशन में टेंस चेंज हो जाता है, वॉइस में टेंस और मीनिंग नहीं चेंज होते। अब तुम सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट कर दोगे, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट कर दोगे, तो तुम्हें लगता है कि जो पहले मीनिंग था वही बचा रह जाएगा, ठीक है। तो केवल ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं बनता जब हम किसी वर्ब को एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं, ठीक। तो इससे आप ये निष्कर्ष निकाल सकते हो कि जब कोई वर्ब पैसिव वॉइस में लिखी होगी तो उसका तो ऑब्जेक्ट नहीं होगा। अब जैसे ये वर्ब एक्टिव वॉइस में लिखी है, ये वर्ब एक्टिव वॉइस में, ठीक है, तो इसके साथ में मैंगो ऑब्जेक्ट लिखा है क्योंकि ये ट्रांसिटिव वर्ब है, ठीक। यहाँ पर जो हमने वर्ब लिखी है पैसिव वॉइस में, तो इसके साथ में आप ऑब्जेक्ट नहीं लिख सकते, ठीक। तो जो पैसिव वर्ब्स होती है ना उनके साथ ऑब्जेक्ट नहीं होता, क्योंकि एक्टिव फॉर्म में जो उनका ऑब्जेक्ट होता है वो पैसिव में जाके उसका सब्जेक्ट बन जाता है, लेकिन जो एक्टिव में सब्जेक्ट होता है वो पैसिव में आके ऑब्जेक्ट नहीं बनता। यहाँ पर ध्यान से देखो, इस वर्ब के साथ एक ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, द ऑस्कर नॉमिनेटेड फिल्म। अभी जो हमने लिख रखा है ना द ऑस्कर नॉमिनेटेड फिल्म, ये ध्यान से देखो, ये इसी वर्ब का ऑब्जेक्ट है जो इससे पहले हमने लिख रखी है हैव बीन वॉच्ड, और हैव बीन वॉच्ड जो वर्ब हमने लिख रखी है वो पैसिव है। तो अगर ये बातें हम पहले से जानते समझते हैं कि भाई पैसिव वर्ब के साथ में तो ऑब्जेक्ट होता नहीं है, क्योंकि जो एक्टिव में ऑब्जेक्ट होता है वो पैसिव में सब्जेक्ट बन जाता है, लेकिन जो एक्टिव वाला सब्जेक्ट होता है वो पैसिव में ऑब्जेक्ट नहीं बनता। तो कहने का मतलब अगर कोई वर्ब पैसिव वॉइस में लिखी है तो उसका तो ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए, और अगर ऑब्जेक्ट है तो फिर वो पैसिव वॉइस में नहीं होनी चाहिए। हालाँकि ये भी अभी थोड़ी अधूरी बात है, लेकिन अब मैं ज़्यादा इसका मतलब आ, बाल की खाल नहीं निकालूँगा, वो जब तुम लोग वर्ब वर्ब पढ़ोगे और जब पढ़ाया जाएगा तब क्लियर हो जाएगा, बट अभी इतना तुम्हारे लिए काफ़ी है, ठीक है। तो ये अगर तुम ध्यान से देखते कि वर्ब है पैसिव वॉइस में और ऑब्जेक्ट लिख रखा है, तो ऐसे समझ जाओ कि गलत लिखा है कि भाई अगर वर्ब पैसिव है तो ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए, और अगर ऑब्जेक्ट है तो वर्ब पैसिव नहीं होनी चाहिए, तो मतलब चेंज तो करना ही पड़ेगा। अब ऑब्जेक्ट को तो तुम हटा नहीं दोगे, ठीक है, तो वर्ब को पैसिव से एक्टिव बना लो, तो ये आंसर हो गया। ये हमारा तरीका इंग्लिश सीखने का। नेक्स्ट पेज, he served as the president of the Lions Club since 15 years. इस पर मैं टाइम खराब नहीं करूंगा, ठीक है, इजी क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं सीधे। किसी को नहीं समझ में आया तो कमेंट कर दे, तो मैं जान जाऊंगा। देखो इतने यहाँ पे हमारे पास लल्लू बच्चे भी हैं, और समझ में आ गया तो अगले पे आ जाओ। Unless the aid arrives within the next few weeks, thousands are starving.
बच्चों पढ़ो इसे, देखो क्या मसला है। Unless the aid arrives within the next few weeks thousands are starving. अब हम कह रहे हैं कि अनलेस का मतलब था इफ नॉट, अगर हम कह रहे हैं कि अगले कुछ हफ्तों में मदद नहीं आई, एड का मतलब सहायता, मदद, ठीक है, तो फिर थाउजेंड्स आर स्टार्विंग। अभी जो हमने आर स्टार्विंग लिखा है ना, ये ध्यान से देखो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, ठीक है। और ये जो हमने सबॉर्डिनेट क्लॉज लिखी है, इसमें हमने टाइम लिखा था नेक्स्ट फ्यू वीक्स। ये जो हमने टाइम लिखा है ये है फ्यूचर। नेक्स्ट फ्यू वीक्स का मतलब होता है फ्यूचर, ठीक। ये जो नेक्स्ट फ्यू वीक्स हमने टाइम लिखा है, ये जिस क्लॉज में लिखा गया वो अनलेस के साथ में लिखे गए क्लॉज है। अनलेस के साथ में लिखे गए क्लॉज जो होती है वो कंडीशन होती है, तुम्हें पता होना चाहिए क्योंकि इस चैनल पे मेरा जो सबसे पहला वीडियो था वो था ही कंडीशनल का, ठीक है। और कंडीशनल्स में हमने ये पढ़ा था कि जो इफ और अनलेस कंजंक्शन के साथ में हम क्लॉजेज लिखते हैं वो क्लॉजेज कंडीशन होती हैं, ठीक है। मेन क्लॉज जो होती है वो उस कंडीशन के होने पर जो रिजल्ट आ सकता है वो होती है, मतलब मेन क्लॉज में रिजल्ट होता है, इफ क्लॉज में कंडीशन होती है। Unless the aid arrives within the next few weeks, ये एक कंडीशन है और उसका क्या रिजल्ट आ सकता है वो यहाँ लिखा हुआ है, थाउजेंड्स आर स्टार्विंग, ये रिजल्ट है। पहले कंडीशन होती है, पहले रिजल्ट, मतलब क्या होता है, कंडीशन के बाद में रिजल्ट आता है या रिजल्ट के बाद में कंडीशन आती है। जल्दी से बताओ, जल्दी से सारे बच्चे ये कमेंट करके बताएँ कि पहले रिजल्ट आ जाता है बाद में कंडीशन बनती है, या पहले कंडीशन बनती है बाद में उसका रिजल्ट आता है। Which is the logical sequence, इनमें से लॉजिकल सीक्वेंस क्या है जल्दी से बताओ। ए लॉजिकल सीक्वेंस है या बी लॉजिकल सीक्वेंस है? कंडीशन टू रिजल्ट या result to condition? Condition to result, पहले कंडीशन बनती है बाद में उसका रिजल्ट आता है। तो कहने का मतलब ये जो हमने कंडीशन वाली क्लॉज लिखी है ना, ये हमारी फ्यूचर है। कैसे हमें पता चला इसमें, इसमें लिखा हुआ द नेक्स्ट फ्यू वीक्स, तो द नेक्स्ट फ्यू वीक्स से हम जान सकते हैं कि चूंकि ये सबॉर्डिनेट क्लॉज है ना, इसलिए हमने फ्यूचर टेंस नहीं लिख रखा, लेकिन टाइम से हम जान गए कि ये टाइम एक्शन है फ्यूचर का ही। तो अगर ये जो सबॉर्डिनेट क्लॉज हमने लिख रखी है कंडीशन को रिप्रेजेंट कर रही है, और अगर ये फ्यूचर में है तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो तो पक्का ही फ्यूचर में होगा, क्योंकि रिजल्ट तो हमेशा बाद में ही आता है, रिजल्ट पहले तो आता नहीं है, रिजल्ट हमेशा कंडीशन के बाद आता है। तो अगर कंडीशन फ्यूचर में होगी तो रिजल्ट भी फ्यूचर में आएगा, अगर रिजल्ट फ्यूचर में आएगा तो आर स्टार्विंग जो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है ये क्यों लिखा है, तो गलत है, ठीक है। अब विल भी कर दो, विल बी स्टार्विंग कर दो, विल हैव स्टार्ट कर दो, विल स्टार्व कर दो, मतलब कुछ भी कर दो लेकिन फ्यूचर कर दो, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पे जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें सारे बच्चे। When at last we got to the theatre the much publicised programme by the Bollywood stars was begun.
आंसर होता है सारे बच्चे को जल्दी से। When at last we got to the theatre, the much publicized program by the Bollywood stars was begun. हे राम, देखिए ज़्यादा दिमाग नहीं यूज करना, ठीक है। सीधे यहाँ पे क्या, क्या कीजिए, हमने लिखा was begun, the program was begun. हालाँकि बिगिन वर्ब जो होती है वो ट्रांसिटिव एंड ट्रांसिटिव दोनों होती है, तो हम उसका पैसिव भी बना सकते हैं, ऐसी कोई बात है नहीं, उसको पैसिव में भी लिखा जा सकता है। तो एक्टिव पैसिव के हिसाब से तो गलत होने नहीं जा रहा। सबसे पहले आ जाते हैं when at last we got to the theatre, ये when conjunction लिखा हुआ है। अभी हम इतनी देर से चिल्ला चिल्ला के पढ़ रहे हैं कि when while until के साथ में लिखी गई जो क्लॉज होती है सबॉर्डिनेट, वो टाइम को रिप्रेजेंट करती है, तो ये एक टाइम है। अब इस हमने क्लॉज में जो लिख रखा है टेंस, वो है पास्ट इंडेफिनिट, तो इसका मतलब ये जो क्लॉज है जिस टाइम को रेफर कर रही है वो टाइम पास्ट है। फिर ये टाइम किस एक्शन का है, वो एक्शन हमें यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। ये जो टेंस है ये टेंस वही एक्शन है जिस एक्शन का ये टाइम लिखा हुआ है। अब ये टाइम पास्ट है, तो अगर ये टाइम पास्ट है तो इसका मतलब ये जो हमने इस बिगन लिख रखा है प्रेजेंट, ये तो गलत हो गया, और ये जो हमने हैड बिगन लिख रखा है ये भी गलत, नहीं नहीं इसको भी गलत नहीं करते, ठीक है, क्योंकि ये तो पास्ट ही है। तो हैड बिगन, बिगन और वो वॉज बिगन हमारे पास बच गया। अब हमारे पास तीन ऑप्शंस बच गए, तीन में से दो ऑप्शन जो है वो पास्ट इंडेफिनिट में है, एक ऑप्शन है बिगन और एक है वॉज बिगन, ये दोनों पास्ट इंडेफिनिट है, बस ये एक्टिव है और वो पैसिव है। अब मैं एक चीज़ समझा देता हूँ, अगर ये दोनों ऑप्शन पास्ट इंडेफिनिट में है और हम ये पढ़ चुके हैं, दोनों सही हो सकते हैं, क्योंकि बिगिन वर्ब जो होती है ना वो ट्रांसिटिव एंड ट्रांसिटिव दोनों होती है, ठीक है। बिगिन का मतलब बिगिन होना भी होता है और बिगिन का मतलब बिगिन करना भी होता है। इंग्लिश में काफ़ी ऐसी वर्ब्स होती हैं जो, आ, ट्रांसिटिव एंड ट्रांसिटिव दोनों होती हैं। बिगिन है, स्टार्ट है, स्टार्ट का मतलब स्टार्ट होना भी है, स्टार्ट करना भी है। ओपन है, ओपन का मतलब खोलना भी है और खुलना भी है। क्लोज है, क्लोज का मतलब बंद करना भी है और बंद होना भी है। बर्न है, बर्न का मतलब क्या होता है, जलना भी और जलाना भी। ब्रेक का मतलब तोड़ना भी और टूटना भी। ग्रो का मतलब ग्रो होना भी और ग्रो करना भी, ठीक है। फ्लाई का मतलब फ्लाई होना भी और फ्लाई करना भी, मतलब उड़ना भी और उड़ाना भी, ठीक है। So there are a number of verbs in English which convey both the meanings, the meaning of happening, the meaning of doing. They are transitive, they are intransitive, ठीक। So begin is one of those verbs. Begin ऐसी वर्ब्स में से एक वर्ब है। इसका मतलब बिगिन का मतलब बिगिन होना भी और बिगिन करना भी है, तो हम एक्टिव पैसिव दोनों में से किसी फॉर्म में यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब जब ये तुम्हें पता है कि वॉज बिगिन भी सही हो सकता है और बिगिन भी सही हो सकता है, तो थोड़ा सा कॉमन सेंस अप्लाई करो और मान लो कि अगर दोनों सही हो सकते हैं तो इसका मतलब एक भी नहीं सही होगा।
क्योंकि अगर ये दोनों ही सही हो सकते हैं तो ऑप्शन तो कोई एक ही आंसर होगा, मतलब कोई आंसर तो कोई एक ही ऑप्शन होगा। अब जब हमें पता है कि ये दोनों ही ऑप्शन सेम मीनिंग कन्वे कर रहे हैं और मतलब ये दोनों ही लॉजिकल होंगे, तो फिर ये दोनों ही आंसर नहीं हो सकते, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर इसको सही मानोगे तो वो भी सही मानना पड़ेगा, उसे सही मानोगे तो इसे भी सही मानना पड़ेगा। तो इसका मतलब ऐसा तो क्वेश्चन हमसे नहीं पूछा जाता ना जिसमें मल्टीपल ऑप्शन आंसर हो, तो ये गलत हो गया, हैड बिगन आंसर हो गया। खैर चलो ये अलग बात हो गई, लेकिन तुम्हें समझ में नहीं आया होगा, ठीक है, ये समझ में नहीं आया होगा कि वो बिगेन और मतलब सेटिस्फाई नहीं हो गए। अब मैं समझाता हूँ एक्चुअल में कॉन्सेप्ट क्या है, हैड बिगन हमें क्यों लिखना पड़ रहा है। एक क्वेश्चन देखो, हमने लिखा Mohan got afraid when the lion roared, ठीक है। दूसरा, मोहन, मोहन की जगह कुछ और लिख देते हैं, it began to rain when Mohan fell asleep, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा चेंज करना चाह रहा हूँ, एक, एक काम करें बच्चे, हालाँकि वो एग्जाम्पल सही था लेकिन मैं चाहता हूँ मेरे एग्जाम्पल मिलते जुलते से हों। The dog barked when Mohan teased it. अब ये जरा देखना, हमने कहा कि डॉग जो है वो भौंका, कुत्ता भौंका जब मोहन ने उसको परेशान किया। इट बिगेन टू रेन, बारिश शुरू हो गई जब मोहन सो गया। अब यहाँ पर हमें ये समझना है, ये तो सबको पता होगा कि ये सीक्वेंस में हुए काम है, ठीक है, कि भाई मोहन ने टीज किया होगा कुत्ते को इसलिए कुत्ता भौंका। तो ये दोनों काम पास्ट में हुए क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट में लिखे हैं। ये काम बाद में हुआ है, ठीक है, ये काम पहले हुआ है क्योंकि पहले इसने टीज किया होगा डॉग को तो बाद में डॉग ने भौंका होगा, ठीक है। उसी तरीके से यही बात हम यहाँ पर भी मान लेंगे कि मोहन फेल असलीप, मोहन सो गया, ठीक है, बाद में बारिश शुरू हो गई। अब वैसे तो यहाँ पर तो ये कंफर्म है कि यहाँ पे पहले मोहन ने टीज किया होगा, बाद में डॉग ने बार्क किया होगा, ये तो कंफर्म है कॉमन सेंस के हिसाब से। यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि बारिश पहले शुरू हो गई और मोहन बाद में सोया हो, मतलब ऐसा भी हो सकता है। तो मैं आपको बता दूँ कि ऐसी सिचुएशन में जब दोनों हो सकती हों कि ये भी पहले हो सकता है, ये भी पहले हो सकता है, तो जो वेन के साथ लिखा होता है ना उसको पहले का माना करो, मतलब उसको माना करो, ठीक है।
अगर कॉन्टेक्स्ट से क्लियर हो जाए कि वो पहले का नहीं है तो एक अलग बात है, नहीं तो जो व्हेन के साथ लिखा गया एक्शन होता है ना उसको पहले हुआ माना करो। अब देखो ये एक्शन दोनों पास्ट में हुए, ये दोनों एक्शन भी पास्ट में हुए, एक पहले हुआ एक बाद में हुआ। तो हमने ये पढ़ रखा है, सब सारे बच्चों ने पढ़ रखा होता है कि जब पास्ट में कोई दो एक्शन होते हैं तो उनमें से जो एक्शन पहले हुआ होता है वो पास्ट परफेक्ट में, जो बाद में हुआ तो वो पास्ट इंडेफिनिट में लिखा जाता है। यहाँ ध्यान से देखो दोनों ही पास्ट इंडेफिनिट में लिखे हुए हैं, ठीक है। तो ये गलत है, जो पहले हो गया पास्ट में वो पास्ट ऑफ पास्ट है, उसको पास्ट परफेक्ट में लिखो, जो बाद में हुआ वो पास्ट इंडेफिनिट है। तो ये जो हमने मोहन और फेल लिखा नहीं, गलत है। अगर मोहन पहले सो गया, बारिश बाद में शुरू हुई, तो इसको आप लिखो हैड फॉलन, ठीक। It began to rain when Mohan had fallen asleep, मतलब मोहन सो चुका था उसके बाद बारिश शुरू हुई, ठीक है। तो इस हिसाब से हम इसको लिख दें the dog barked when Mohan had teased it, लेकिन ऐसा नहीं लिखना, ये सही है। हाँ, तो अब हमें समझना ये हो क्या गया बच्चा, इसीलिए तो हमारा डर जाता है इंग्लिश से, ठीक है। इसीलिए हमारा बच्चा जो होता है वो इंग्लिश से इसीलिए डर जाता है, वो सोचता है भाई क्या सीखेंगे, एक चीज़ बताई और यहाँ पे हमने वो काम करके सीख गए हम, ठीक है, लेकिन यहाँ पे वो काम नहीं कर रहा। सीख जाओगे, टाइम लगेगा। प्रोसेस ज़रूरी चीज़ होती है। शुरुआत से जब तैयारी करते हो ना तब बच्चे को ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि जिस तरीके से हम सीख रहे हैं वो तरीका सही हो, टाइम लगेगा रिजल्ट आने में, तुरंत आपको रिजल्ट एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। देखो मैं बता देता हूँ दोनों में डिफरेंस क्या है। अगर हम व्हेन के साथ में पास्ट में हुए कोई दो ऐसे इवेंट्स लिखें जिनमें से एक पहले हुआ और एक बाद में हुआ, तो कई बार जो पहले हुआ एक्शन होता है हम उसे पास्ट परफेक्ट में लिखते हैं और कई बार नहीं भी लिखते हैं। वो डिपेंड करता है इस बात पे कि वो जो दोनों एक्शन हैं वो डिपेंडेंट हैं या इंटरडिपेंडेंट है। अगर एक एक्शन की वजह से दूसरा एक्शन हो रहा है तो वो दोनों इंटरडिपेंडेंट हैं और दोनों को सेम टेंस पास्ट इंडेफिनिट में लिखना है। अगर वो दोनों सेपरेट एक्शन है, एक की वजह से दूसरा नहीं हो रहा है, तो फिर जो पहले हुआ है वो पास्ट परफेक्ट में लिखना है। ये जो बातें मैंने तुम्हें बताई हैं ओरली, ये थ्योरेटिकल है। अब इनको प्रैक्टिकल समझते हैं इन एग्जाम्पल्स की मदद से। इसने डॉग को टीज किया तो डॉग ने बार्क किया, अगर ये टीज नहीं करता तो डॉग बार्क भी नहीं करता। तो ये दोनों इंटरडिपेंडेंट एक्शन है, एक की वजह से दूसरा हुआ। यहाँ आ जाते हैं, मोहन सो गया इसीलिए बारिश शुरू हो गई, मोहन नहीं सोता तो बारिश नहीं होती, क्या ये माना जा सकता है? हमें पता है ऐसा नहीं माना जा सकता। बारिश किसी सोने, किसी के सोने किसी जगने का इंतजार नहीं करती। बारिश एक नेचुरल फिनोमिनन है, वो होना है अपने तरीके से होना है, ठीक। तो ये दोनों एक्शन जो है ना वो इंटरडिपेंडेंट है कि मोहन के टीज करने की वजह से डॉग ने बार्क किया है, लेकिन यहाँ पे मोहन के सो जाने की वजह से बारिश नहीं शुरू हो गई, ठीक। तो ये दोनों सेपरेट एक्शन है। अगर ये दोनों सेपरेट हैं तो जो पहले हो गया पास्ट परफेक्ट में, जो बाद में हो पास्ट इंडेफिनिट में, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अब आ जाओ यहाँ पर अपने क्वेश्चन पे। ये रहा हमारा क्वेश्चन। इसमें हमें हैड बिगन और बिगन में से एक को चूज करना है। बिगन गलत हो जाएगा तो वॉज बिगन अपने आप गलत हो जाएगा, वो तीन मत ऑप्शन देखो, ठीक है, क्योंकि ये सही होगा तो वो सही होगा, ये गलत होगा तो वो गलत होगा। तो हम इन्हीं दोनों को देख लेते हैं। ये पास्ट इंडेफिनिट है, ये पास्ट परफेक्ट है।
When at last we got to the theatre, the much publicized program by the Bollywood stars was begun या बिगन। अब इसका मतलब हमें यह मानना पड़ेगा जब हम थिएटर पहुंच गए तब लोगों ने जाके स्टार्ट किया, मतलब हम कोई सेलिब्रिटी टाइप लोग हैं कि हम जब वहाँ पे पहुँच गए तब जाके वो प्रोग्राम शुरू किया गया। या हम ये मान लें कि हम पहुँचे बाद में लेकिन वो स्टार्ट हो चुका था, मतलब हमारा और जो उसका प्रोग्राम का स्टार्ट होना है वो सेपरेट एक्शन है। तो ध्यान देना है, सेपरेट ही होते हैं, ये सेपरेट ही हैं। आप सिनेमा हॉल में मूवी देखने जाते हैं, ठीक है, या कभी किसी थिएटर में कोई प्ले देखने जाते हैं, तो वहाँ पे प्ले का या मूवी का स्टार्ट होने का एक टाइम होता है, ठीक है। फिर चाहे कोई आए या ना आए उसका इंतज़ार नहीं किया जाता, वो उस समय शुरू कर दी जाती है, समझे। तो जो लोग मूवी या थिएटर जाते हैं देखने के लिए, ठीक है, उनका जाना और वहाँ पे प्रोग्राम का स्टार्ट होना, ये दोनों सेपरेट एक्शन होते हैं। ऐसा नहीं होता कि वहाँ पे इंतजार किया जाता है कि वो आ जाए तब शुरू करेंगे, ठीक है, और ना कोई स्टार्ट होने का इंतजार करता है कि स्टार्ट हो जाए तब जाऊँगा, ठीक है। तो वो दोनों सेपरेट एक्शन ही होते हैं। अगर सेपरेट होते हैं तो जो पहले हो गया वो पास्ट परफेक्ट में लिखो, तो हैड बिगन लिखना पड़ेगा, बस ये आंसर है। तो ठीक है, तो हैड बिगन हमने लिखा, ये हमारा आंसर है। नेक्स्ट पे आ जाए, अगला देखो, by noon the fog has cleared completely. By noon the fog has cleared completely. By noon the fog has cleared completely. इनका लगता है टेंस की एक और भी क्लास रखनी पड़ेगी। देखो यहाँ पे सारे बच्चे ध्यान से देखना, by noon the fog has cleared completely. अगर इसमें बाय नून ना लिखा हो, ठीक है, तो ये सही है। अगर मान लो हम इसमें बाय नून लिखे ना तो ये सही है, the fog has cleared completely, कि भाई फॉग जो है वो पूरा क्लियर हो गया, ठीक। लेकिन यहाँ पे बाय नून लिखा हुआ है, तो बाय नून का मतलब अभी क्लियर हुआ नहीं है, ये बाय नून किसी टाइम को रेफर कर रहा है, तब जाके ये काम होगा। तो बाय नून जो है ना, ये क्या है, टाइम है, और ये इस एक्शन का टाइम है। अब सारे बच्चे ध्यान रखना, जो मैंने शुरू में आपको तीन बेसिक्स बताए थे, मैंने कहा तो वो मतलब बेसिक्स ऑफ द बेसिक्स हैं, वो तो बेसिक्स के बेसिक्स हैं, उनके बगैर तो कुछ नहीं हो पाएगा। एक बेसिक यह था कि टाइम डिसाइड्स द टेंस, ठीक है। दूसरा बेसिक यह था कि present past future are the relative terms not absolute, they are relative to the time of reporting and the default reporting time is present, ठीक। तीसरा क्या था, इसे याद रहेगा किसी को? पास्ट, तीसरा पॉइंट क्या था, क्या बताया था मैंने?
प्रेजेंट परफेक्ट होता है पास्ट।
ए नहीं, कुछ और था। हेलो, मेरे दिमाग से मेरे चक्कर आ गया।
एक मिनट, ऐसे तो हम लोग टाइम खराब कर लेंगे, दिमाग पे ज़्यादा जोर नहीं डालूंगा। तीसरा है ही नहीं मुझे लगता है। Time and tense are not always consistent. Time और टेंस हमेशा कंसिस्टेंट नहीं होते, ठीक है। हालांकि मैं इस बात को यहाँ पर रिलेट नहीं करना चाह रहा, इसीलिए बात ध्यान नहीं आ रही थी, मैं यहाँ पर रिलेट किसी और चीज़ को करना चाह रहा था। इस कॉन-, इस क्वेश्चन को समझने के लिए ना जो कॉन्सेप्ट आपको रिलेट करना पड़ेगा इससे, वो ये है कि अगर टाइम ऑफ रिपोर्टिंग और टाइम ऑफ एक्शन सेम हो तो हम टाइम ऑफ एक्शन को अंडरस्टूड मान लेते हैं, सेंटेंस में लिखते बोलते नहीं है, ठीक है। ये एक जो मैंने बीच में पॉइंट बताया था ना, उसको रिलेट करना है इस क्वेश्चन से एक्चुअली। अब यहाँ देखो, अगर बाय नून नहीं लिखा हो तो हम ये मान लेंगे कि जिस समय हम बात कर रहे हैं उस समय ये काम हो चुका है। लेकिन अगर हमने बाय नून टाइम लिख रखा है तो ये जो बाय नून है ना, ये टाइम ऑफ रिपोर्टिंग नहीं है। ये बात, ये जो बाय नून है, ये जिस टाइम को रेफर कर रहा है वो या तो रिपोर्टिंग से पहले का है या रिपोर्टिंग से बाद का है, पहले का नहीं है, मतलब उस समय का नहीं है। हो सकता है एक आधे बच्चों को बात ना समझ में आई हो, ठीक है, तो मैं उसको भी समझाने का तकनीक जानता हूं। यहां देखो, मैंने एक सेंटेंस लिखा, you are, you were, you will be shy in childhood. You are, you were, you will be shy in youth. Youth का मतलब यंग एज, ठीक है। C, you are, you were, you will be shy in old age. यहां से समझना सारे बच्चे, वो असल में वो बेसिक बहुत जरूरी है। वो जिसका क्लियर हो गया ना वो बहुत कंफ्यूजन और डाउट से बच जाता है, और जिसका वो क्लियर नहीं हुआ ना वो बहुत बार उलझता रहता है, पढ़ता है और उलझता है, पढ़ता है उलझता है। यहाँ देखो, ये हमने क्या किया, एक वर्ब के ना तीन अलग अलग टेंसेस लिख दिए और हमें ये डिसाइड करना है कि उस वर्ब का कौन सा टेंस हमें यूज करना चाहिए। अच्छा, रेफरेंस के लिए हमने यहाँ पे टाइम लिख रखा है, आप उस टाइम की मदद से डिसाइड कर सकते हो कौन सा टेंस यूज करना चाहिए। अब देखो, वर्ब है बी, ये इस वर्ब का प्रेजेंट टेंस है आर, वर जो है वो पास्ट टेंस है उसी वर्ब का, will be जो है उसी वर्ब का फ्यूचर टेंस है। हमें ये डिसाइड करना है कि इन तीनों सेंटेंसेस में इस वर्ब का हमें कौन सा टेंस यूज करना है। ठीक, लगाओ दिमाग थोड़ा सा।
अब जो भी आप टेंस यूज करोगे वो टेंस डिपेंड किस पे करेगा, टाइम पर। टाइम कहाँ लिखा, ये लिखा, ये इन चाइल्डहुड लिखा। तो हमें ये पता है कि इन चाइल्ड, हमें ये पता करना है इन चाइल्डहुड क्या है। चाइल्डहुड जो टाइम है ये प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। अगर चाइल्डहुड प्रेजेंट है तो आर सही है, अगर पास्ट है तो वर सही है, अगर फ्यूचर है तो विल भी सही है, ठीक है। उसी तरीके से डिसाइड करना कि इन यूथ क्या है, प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। इन ओल्ड एज क्या है, प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर, ये डिसाइड करना है। तो देखो मैं आपको बताता हूँ, कोई भी जो पर्सन होता है, कोई भी हो, उसकी लाइफ होती क्या है, दो पॉइंट्स के बीच की ड्यूरेशन होती है। एक पॉइंट होता है बर्थ और एक पॉइंट होता है डेथ, ठीक है। बर्थ और डेथ के बीच जो ड्यूरेशन है, इन दोनों पॉइंट्स, ये दोनों पॉइंट हैं, जीना और मरना जो है वो पॉइंट है, और उन पॉइंट्स के बीच की जो पूरी ड्यूरेशन है उसके जिंदा होने की, वो लाइफ है। फिर ये जो लाइफ है ये पूरी वैसे तो एक कंप्लीट ड्यूरेशन है, लेकिन इसकी ना सब ड्यूरेशंस भी होती हैं, age wise, childhood, young age, ठीक है, और ओल्ड एज, और ये इसी सीक्वेंस में होती हैं, पहले बचपन, फिर जवानी, फिर बुढ़ापा, यही होता है सीक्वेंस, सीक्वेंस बदल नहीं सकता। तो मान लेते हैं ये चाइल्डहुड जो है ये स्टेज हो गई एक्स, यूथ स्टेज जो हो गई ये स्टेज हो गई वाई, ओल्ड एज जो हो गई ये स्टेज हो गई जी, ठीक है। कुछ बच्चे इसे जेड बोलते हैं, हालाँकि जेड भी सही प्रोनाउंसिएशन होता है, बट अमेरिकन में ये जी, ठीक है, जैसे जी टीवी होता है ना वैसे। तो ये एक्स हो गया, वाई हो गया, जी हो गया, तो ये तीनों स्टेजेस हो गए जो इसी सीक्वेंस में होती हैं। अब यहाँ जाओ, हम जिस पर्सन से बात कह रहे हैं you are were will be shy in childhood, क्या ये चाइल्ड होगा, क्या ये चाइल्डहुड स्टेज में होगा? ये हमें सोचना है, दिमाग अपना यूज करके सोचना है। तो आंसर है नहीं होगा, क्योंकि अगर ये होता तो हम ये क्यों कहते हैं? मान लो किसी बच्चे से अगर हम कहें कि तुम शाई हो, तो हम उससे ये थोड़ी कहेंगे you are shy in childhood, वो तो चाइल्डहुड में है तो वहां पे अंडरस्टूड ही है। तो अगर हम यहाँ पे इन चाइल्डहुड लिख रहे हैं तो जिसका मतलब जिससे हम ये बात कह रहे हैं वो चाइल्डहुड स्टेट में नहीं होगा। अगर वो चाइल्डहुड स्टेट में नहीं होगा तो कौन सी स्टेट में होगा? वो या तो वाई स्टेट में होगा, वो या तो वाई स्टेट में होगा या जी स्टेट में होगा, ठीक है। मतलब या तो वो यंग होगा या बूढ़ा होगा। अब अगर वो यंग है, ठीक है, तो चाइल्डहुड उसके लिए पास्ट है, अगर वो बूढ़ा है तो भी चाइल्डहुड उसके लिए पास्ट है। तो ये आंसर है, ये गलत है, ठीक। अब यहाँ पे लिखा है इन यूथ, तो इसका मतलब जिससे हम बात कर रहे हैं वो यंग एज में तो नहीं होगा, क्योंकि अगर वो यंग एज में होता तो हमें उसे इन यूथ लिखना ही नहीं पड़ता। तो इसका मतलब या तो वो भी बच्चा है चाइल्डहुड में या फिर वो ओल्ड एज में है। अगर या तो वो वाई स्टेज में है, सॉरी वाई में नहीं है, या तो वो एक्स स्टेज में है या फिर जी स्टेज में। अगर वो एक्स स्टेज में अभी बच्चा है तो यूथ उसके लिए फ्यूचर हो गया, अगर वो बूढ़ा है ओल्ड एज में तो यूथ उसके लिए पास्ट हो गया। तो ये ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। अब यहाँ जाते हैं, यहाँ लिखा इन ओल्ड एज। अब अगर हम किसी से कह रहे हैं you are were will be shy in old age, तो इसका मतलब वो ओल्ड एज में तो होगा नहीं, क्योंकि अगर वो ओल्ड एज में होता तो हमें लिखना ही नहीं पड़ता इन ओल्ड एज। तो इसका मतलब वो या तो एक्स स्टेज में है या फिर वाई स्टेज में।
अगर वो एक्स स्टेज में है तो भी जी उसके लिए फ्यूचर है, वाई स्टेज में तो भी उसके लिए फ्यूचर है, तो ये सही हो गया, ये गलत हो गया। अब जल्दी से बताओ किसे ये बात समझ में आई, ये आंसर्स किसको समझ में आ गई, जल्दी से एक बार मुझे कमेंट करके बता दें। सारे बच्चे जल्दी से कमेंट करके बता दें ये जो बातें मैंने समझाई हैं किस किस को समझ में आ गई, किस किस को क्लियर हो गई। Comment fast. चलो क्लियर हो गई, बढ़िया, आ जाओ यहाँ आ जाओ। यहाँ हमने लिखा by noon the fog has cleared completely. ये जो बाय नून हमने टाइम लिखा है ना, ये टाइम प्रेजेंट तो होगा नहीं, या तो ये पास्ट होगा या फ्यूचर होगा। मतलब ये बात या तो हम दोपहर से पहले कह रहे हैं कि दोपहर तक ये काम हो जाएगा, या हम दोपहर के बाद में कह रहे हैं कि दोपहर से पहले ये काम हो गया होगा। मतलब जिस समय हम बात कर रहे हैं ये वो टाइम नहीं होगा। तो अगर ये हम बात कर रहे हैं दोपहर होने से पहले कि दोपहर जब होगी तब फॉग हट जाएगा, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा future perfect tense, the fog will have cleared completely. अगर ये बात आप कह रहे हो दोपहर हो जाने के बाद में कि दोपहर से पहले ही सारा फॉग क्लियर हो गया था, तो आपको यहाँ पे लिखना चाहिए पास्ट परफेक्ट टेंस। तो या तो आप पास्ट परफेक्ट लिखो या फ्यूचर परफेक्ट लिखो, बाकी कोई भी टेंस लिखोगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमने प्रेजेंट परफेक्ट लिख रखा है ये गलत है, ये पास्ट इंडेफिनिट गलत है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट गलत है, ये आंसर, ठीक है। चलो अब आज के लिए रखते हैं बस इतना ही, ठीक है। और बाकी यही है, अपना मेहनत करते रहो, अच्छे रहो। और मतलब देखिए मेन चीज़ ये होती है कि प्रोसेस पे बच्चों का ध्यान होना चाहिए। मैंने जनरली देखा कि हमारे जो कैंडिडेट्स होते हैं उनके साथ जो सबसे बड़ी समस्या होती है, ठीक है, शायरी मजाक चुटकुला चुटकुला वो सब छोड़ो, सब बेकार की बात है इधर उधर की, ठीक है, और मेरा उन पर ज़्यादा ध्यान नहीं है। मेन चीज़ है प्रोसेस, कि जो हम सीख रहे हैं, ठीक है, पढ़ाई के साथ में थोड़ा बहुत मुझे पता है। देखो सारे एक जैसे नहीं होते, सबका टेम्परामेंट ऐसा नहीं होता, ठीक है। मैं बहुत सीरियस हूँ, ठीक है, आ, मेरी आदत ऐसी कि मैं अगर पढ़ाना शुरू करूँ, मैं पाँच घंटे की क्लास लूँ तो हो सकता है मैं पाँच घंटे की क्लास के बीच में एक बार भी ना कोई जोक की बात करूँ, ना कोई मजाक की बात करूँ, पढ़ाई लिखाई की टू द पॉइंट बात करता रहूँ, ठीक है। तो मेरा वो टेम्परामेंट है, मेरी वो आदत है, मैं मैनेज कर लेता हूँ खुद को, मतलब मैनेज कर नहीं लेता, मैं हूँ ही ऐसा एक्चुअली, ठीक है। तो मैं छः घंटे सात घंटे आठ घंटे की भी क्लास है तो हो सकता है मैं पूरी क्लास में पढ़ाई लिखाई के अलावा इधर उधर की एक भी बात ना करूँ, ना कोई मूवीज़ की बात करूँ, ना कोई स्पोर्ट्स की बात करूँ, ना कोई सिनेमा की बात करूँ, ना कोई राजनीति की बात करूँ। राजनीति की तो मैं कभी नहीं करता, ठीक है। तो हो सकता है मैं कोई दर्शन की बात, कोई फिलोसफी की बात कुछ ना करूँ, ठीक, लेकिन मुझे पता है सारे सबका ऐसा नहीं होता, ना सारे टीचर्स का ऐसा होता, ना सारे बच्चों का ऐसा होता, ठीक है। तो बच्चों को लगता है कि हाँ भाई अब चलो हमने दो तीन बातें समझ ली, अब थोड़ा सा दिमाग को रिलैक्स मिले, इधर उधर की भी बात कर लें, ठीक है। तो वो इधर उधर की बातें होती रहती हैं, वो सब अलग चीज़ है, मतलब उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। ज़्यादा फर्क इस बात से पड़ता है कि प्रोसेस सही हो। आपने जितना भी पढ़ा, चाहे पाँच घंटे में एक घंटे पढ़ा, चाहे पाँच घंटे में चार घंटे पढ़ा, और चाहे पाँच घंटे में पाँचों घंटे पढ़ते रहे। मेरा जैसा टीचर मिल गया तो पता चला पहली, पहली मिनट से लेकर लास्ट मिनट तक पढ़ाई चलती रही, ठीक है।
तो मान लो आपने पाँच घंटे पढ़ाई की, ठीक है, पाँच घंटे में आपने पाँच घंटे बस पढ़ाई ही की, या आपने पाँच घंटे में मान लो तीन घंटे पढ़ाई की, दो घंटे इधर उधर की बातें हो गई, ठीक है, या पाँच घंटे में ढाई घंटे पढ़ाई हो गई, ढाई घंटे इधर उधर की बातें हो गई, चार घंटे पढ़ाई हो गई, एक घंटे इधर उधर की बातें हो गई, या वाइस वर्सा, एक घंटा पढ़ाई हुई, चार घंटे पता चले बातें हो गई, गप्पाजी हो गई, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क इससे पड़ता है कि वो जितनी देर भी पढ़ाई हुई पाँच घंटे में, चाहे एक घंटे, चाहे आधा घंटे, चाहे दो घंटे, चाहे तीन घंटे, उसकी प्रोसेस क्या थी। प्रोसेस सही थी तो काम हो जाएगा, प्रोसेस सही होनी चाहिए। ये जो तरीका है सीखने और सिखाने का जिसको हम फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, यही है वो प्रोसेस जिससे इंग्लिश सीखी जाती है। इसके अलावा और कौन सी प्रोसेस होती है, कितनी प्रोसेस होती है, आपको पता है कि ये किताब ले लो, पचास बार रट्टा मार लो, तीन बार लगा लो, चार बार लगा लो, बेवकूफ़ों वाली बातें, ठीक है, या ये क्वेश्चन रट मारो और वो क्वेश्चन रट मारो, ये रूल रट्टा मार लो, वो मार लो, इसमें बच्चे बहुत अपना टाइम ख़राब करते हैं। वो चीज़ें उन्हें अच्छी तो लगती हैं, लेकिन वो लोगों की बातों में पड़ जाते हैं और अपना बहुत कीमती टाइम बर्बाद कर लेते हैं। वो अगर किसी ढंग के टीचर के गाइडेंस में चार छः महीने मेहनत कर लेते हैं तो हो सकता है उनका सब्जेक्ट क्लियर हो जाता है, हो ही जाता है, अच्छे टीचर के पास में आप तैयारी करोगे तो हो जाता है। लेकिन वो किसी के रूल रट्टा एक्सेप्शन के चक्कर में ऐसे पड़े कि तैयारी तो उन्होंने दो साल करी, लेकिन दो साल में घूम फिर के पहुंचे कहीं नहीं। हमारे गांव में एक कहावत कही जाती है, मतलब काफ़ी जगह हो सकता है कही जाती होगी कि ढाक के तीन पात, घूम घाम के रिजल्ट वही आता है। चाहे छः महीने का कोर्स ज्वाइन करके उन्होंने पढ़ाई करी, चाहे ऑनलाइन ऑफलाइन पढ़ाई करी, वो ख़त्म वहीं पे करते हैं बेचारे। जितनी उन्हें इंग्लिश पहले आ रही होती है, कोर्स खत्म हो जाने के बाद में उतनी ही आती रहती है, कन्फ्यूजन और बढ़ जाते हैं, वो एक्स्ट्रा हो जाते हैं, ठीक। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रोसेस सही नहीं होती, मतलब सही अप्रोच फॉलो नहीं की जा रही होती सीखने सिखाने की। अप्रोच सही होगी, प्रोसेस सही होगी तो रिजल्ट आते ही आता है। तो हमारा फोकस रिजल्ट पे कम, प्रोसेस पे ज़्यादा होना चाहिए। मतलब मेरा अपना ऐसा मानना है, मैंने यही इतने दिन पढ़ा के और पढ़ के मैंने ज़िंदगी में यही सीखा है कि प्रोसेस जो है वो रिजल्ट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो लोग सही प्रोसेस में काम करते हैं ना, उनको रिजल्ट मिल ही जाता है, और जिनकी प्रोसेस ही गड़बड़ होती है ना, उनके साथ समस्या होती है सबसे भयंकर। तो खैर, आप सबको बहुत धन्यवाद।